Hello, good evening, welcome to Unacademy. Hopefully मेरी आवाज आप लोगों तक क्लियर होगी। आज हम लोग Imtiyaz Ahmed सर की पुस्तक के प्राचीन बिहार का जो इतिहास वाला खंड है उसको थ्योरेटिकली जो थ्योरी वाली जो बुक है उनकी, Imtiyaz Ahmed सर की जो बिहार एक परिचय आती है, इस बुक की जो थ्योरी वाली पोर्शन है, ऑब्जेक्टिव तो मैंने ऑलरेडी करा दी थी, इस थ्योरी इस बुक के जो थ्योरी वाली पोर्शन है उसका हम लोग प्राचीन बिहार का इतिहास वाला जो खंड है उसको कंप्लीट करने का प्रयास करेंगे। इस पुस्तक में जो है काफी अच्छे ढंग से पूरे बिहार के इतिहास को, स्पेशली इतिहास को तो काफी अच्छे ढंग से कवर किया गया है, तो इसको हम लोग कवर करेंगे। इस बुक इस इस लेक्चर को आप देखिए और इस लेक्चर के साथ साथ जो मैंने ऑब्जेक्टिव वाला session करवाया हुआ है उसको अगर आप दोनों को मिलाकर पढ़ेंगे तो शायद तैयारी जो है वो काफी बेहतर आपकी बन जाएगी। तो उम्मीद यही है कि आप इस प्रकार से अगर तैयारी करते हैं तो उसका लाभ आपको अत्यधिक मिलेगा। तो इस session की शुरुआत आज से की गई है जिसमें थ्योरी पोर्शन पर बात की जाएगी। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस थ्योरी पोर्शन को। तो देखिए, प्राचीन बिहार, शायद आपको ये पुस्तक पूरे अच्छे ढंग से नहीं दिख रही होगी, लेकिन ये पेज नंबर आपका कितना है बिहार एक परिचय में, ये पेज नंबर है पेज नंबर सात, सेवन, किसी में आगे होगा किसी में पीछे भी हो सकता है। तो बिहार एक परिचय में जो सबसे पहले जो टॉपिक हम लोग कवर करेंगे वो है प्राचीन बिहार, जो पेज नंबर सात में है Imtiyaz Ahmed सर की पुस्तक में। इसमें कौन सी बात है इसको हम लोग कवर करने का प्रयास करेंगे। चलिए, तो देखिए, इसमें इस प्राचीन बिहार वाले जो पोर्शन में Imtiyaz Ahmed सर ने सबसे पहले ये बात कहने का प्रयास किया है कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व, जिसको आप 600 बीसी कहते हैं, उत्तर भारत में विशाल संगठित राज्यों का अभ्युदय हुआ। ये बिल्कुल सही बात है कि उत्तर भारत में विशाल और संगठित राज्यों का अभ्युदय हुआ, जिस जिसमें आपको महाजनपद मिलते हैं, 16 महाजनपद मिलते हैं। और इन 16 महाजनपदों में आपको पता है कि तीन महाजनपद ऐसे हैं जो बिहार के हैं। तो यहां पर देखिएगा तो बुद्ध रचनाओं में इनका मानना है कि बुद्ध रचनाओं में लगभग 16 महाजनपद की बात की गई है बुद्ध रचनाओं में, और 10 गणराज्यों की बात की गई है। 16 महाजनपद और 10 गणराज्य की बात की गई है। ये बात आपको याद रखनी है कि महाजनपद कितनी बात की गई है बुद्ध ग्रंथों में, 16।
बौद्ध रचनाओं में। हालांकि आप देखेंगे तो जैन जो साहित्य है उसमें भी 16 महाजनपदों में से 3 महाजनपद बिहार के हैं। जैन साहित्य जो है उसमें भी ये बात कही गई है। लेकिन फिलहाल Imtiyaz Ahmed सर कहते हैं कि 16 महाजनपदों की बात कही गई है बौद्ध रचनाओं में, और इसमें से जो 3 रचनाएं हैं, तीन जो हैं महाजनपद, अंग है एक, एक मगध का एरिया है और एक लिच्छवी गणराज्य है। ये तीनों कहाँ हैं? तो ये तीनों बिहार में स्थित हैं। अगर मैं आपको मैप के माध्यम से दिखाने का प्रयास करूं तो आपको मैं दिखाऊंगा कि जो अंग, लिच्छवी और जो मगध गणराज्य की वह बात बता रहे हैं, इसमें देखिए तो यहां पर शायद आपको दिख रहा होगा, ये जो महाजनपदों का मैप है इसमें आपको दिखेगा कि देखिए ये वाला जो पोर्शन है ये अंग का है, ये जो है ये वज्जी का है और ये जो है ये मगध का है। तो तीनों इलाके की बात Imtiyaz Ahmed सर कहते हैं कि ये तीनों इलाके जो हैं, ये तीनों जो महाजनपद हैं वो बिहार क्षेत्र में थे प्राचीन काल में, जब 16 महाजनपदों की बात आई थी। और इनकी जानकारी हमें कहां से मिलती है? इनकी जानकारी हमें अंगुत्तर निकाय से मिलती है। और यह अंगुत्तर निकाय किस प्रकार का ग्रंथ है? तो यह अंगुत्तर निकाय बौद्ध ग्रंथ है। तो बौद्ध ग्रंथ के बारे में, बौद्ध ग्रंथ के माध्यम से हमें इसकी जानकारी मिलती है। अब उसके बाद आप देखिएगा तो गंगा नदी में, गंगा नदी के उत्तर में लिच्छवियों का राज्य था। ऑब्वियसली जो गंगा नदी है चूंकि बिहार के मध्य से फ्लो करती है लगभग, तो उसके उत्तर में जो वैशाली का आपका इलाका है वहां पर लिच्छवियों का राज्य था, जो विभिन्न गणराज्यों का महासंघ था। लिच्छवी जो महाजनपद है उसमें कुल 8 जो है वो कुल थे, जिसमें 4 कुल प्रमुख थे। तो उसी की बात यहां पर कह रहे हैं कि जो विभिन्न गणराज्यों का एक महासंघ था। इसकी सीमाएं कहां से हैं? तो वर्तमान में देखिएगा तो वर्तमान में वैशाली और मुजफ्फरपुर जिलों तक फैली हुई थी। तो वर्तमान की जो वैशाली है, वर्तमान का जो मुजफ्फरपुर इलाका है, वहां तक इसकी सीमाएं फैली हुई थी, ऐसा Imtiyaz Ahmed सर अपनी पुस्तक में बताते हैं बिहार के इतिहास के संदर्भ में। तो देखिएगा, तो देखिए मैप में भी आपको दिखेगा, यहां पर दिखेगा, देखिए कि जो ये इलाका है ये वैशाली का इलाका है और ये जो इलाका है ये मुजफ्फरपुर का इलाका है। और इसी इलाके में देखिएगा, इसी इलाका का जो यह जो इलाका है यह सीमा है किसकी भाई? लिच्छवी गणराज्य की। और इसकी राजधानी कहाँ थी? तो इसकी राजधानी वैशाली थी। ये मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया कि इसकी राजधानी वैशाली थी।
अंग का जो इलाका है, जिसको अंग राज्य कहा जाता है, वह अंग का इलाज इलाका कौन सा है? अंग का इलाका वर्तमान मुंगेर और भागलपुर जिलों तक फैला हुआ है। हालांकि इसमें बांका का भी इलाका आता है। ये वाला जो इलाका है बांका, मुंगेर और भागलपुर, ये तीनों इलाके जो हैं आप देखेंगे तो अंग में आते हैं। तो मैंने ऑलरेडी आपको यहां पर समराइज करने का प्रयास मैं ये कर रहा हूं कि सोलह महाजनपद में से तीन महाजनपद, तीन महाजनपदों में हमने लिच्छवी के बारे में बात कर ली कि इसकी सीमा वैशाली मुजफ्फरपुर तक है। उसके बाद हम लोग अंग पर आए हैं। अंग पे मैं बात कर रहा हूं कि अंग जो है, अंग का इलाका भागलपुर, मुंगेर जिलों तक फैला हुआ है। इवन बांका में भी अंग का इलाका माना जाता है। और इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी चंपा है, जो वर्तमान चंपा नगर है। और यह कहां पर है? यह भागलपुर के अधीन है। इसकी राजधानी जो है वह भागलपुर के समीप है। अब उसके बाद हम आएंगे तो कौन सी बात आएगी? मगध की। तो हम लोगों ने एक यहां पर देख लिया, एक देख लिया हमने लिच्छवी गणराज्य के बारे में, एक हमने अंग को के बारे में समझने का प्रयास किया। अब जो है हम लोग किसके बारे में समझने का प्रयास करेंगे? अब हम लोग मगध के बारे में समझने का प्रयास करेंगे। तो मगध क्षेत्र में कौन से आते हैं भाई? तो देखिए मगध क्षेत्र में जो पटना का इलाका है, गया का इलाका है और नालंदा का इलाका है, ये जो है ये मगध क्षेत्र में आते हैं। लगभग बीच से जो है वो गंगा रिवर भी क्रॉस करती है बिहार में, ठीक है। मगध की जो राजधानी थी, मगध की जो राजधानी थी वो क्या थी? मगध की जो राजधानी थी वो क्या थी? तो आप देखेंगे तो मगध की राजधानी है, एक मिनट, चलिए, तो मगध की राजधानी कौन सी है? मगध की राजधानी है गिरिव्रज। गिरिव्रज अथवा राजगृह, जिसको वर्तमान राजगीर कहा जाता है, वह मगध की राजधानी थी। आने वाले शताब्दी में आप देखेंगे धीरे धीरे मगध में जिन राजवंशों का शासन हुआ, उन राजवंशों के माध्यम से आप देखेंगे तो मगध साम्राज्य काफी विस्तार विस्तार वाला साम्राज्य बन गया। इसने कई जो साम्राज्य हैं, कई महाजनपदों को इसने पराजित कर अपने साम्राज्य में मिला लिया, या फिर विवाह की नीति, युद्ध की नीति इत्यादि के माध्यम से इसने अपनी मगध जो राजाएं हैं, मगध जो राजा थे, उन्होंने अपने साम्राज्य का विस्तार किया। तो ये कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है और Imtiyaz Ahmed सर ये सब बातों के बारे में ही बात करते हैं। अब देखिएगा तो उनका जो अगला हेडिंग है वो है मगध साम्राज्य का उत्कर्ष। आप लोग जो है वो बुक रखकर भी इसको पढ़ने का प्रयास करते हैं सकते हैं। सामने में बुक खोल लीजिए और इसको फिर उसके बाद समझिए। मगध साम्राज्य का उत्कर्ष। अब देखिए मगध का इलाका कौन सा होता है, तो देखिएगा, तो देखिए ऑलरेडी बताया कि ये जो पटना का इलाका है, गया का इलाका है और नालंदा का इलाका है, यह मगध का इलाका है। और मगध राज्य के जो चर्चा है वो आरंभिक चर्चा कहाँ मिलती है? महाभारत और पुराणों में। और महाभारत और पुराणों में यह बताया गया है कि भाई यहाँ पर जो जो सबसे पहला राजवंश था वो बृहद्रथ था। यहाँ पर सबसे पहला राजवंश बृहद्रथ था और इस बृहद्रथ राजवंश के संस्थापक बृहद्रथ स्वयं थे। लेकिन बाद में जो इस वंश का सबसे प्रतापी राजा बना वो कौन बना है? जरासंध बना है। ठीक है, महाभारत में जो मगध राज्य का उल्लेख है उसमें गंगा के उत्तर की ओर विदेह राज्य और दक्षिण की ओर मगध राज्य, इसकी जो चर्चा है वो महाभारतों में है। अर्थात जो गंगा नदी के उत्तर में है, जैसे ये वाला जो इलाका है आपका मधुबनी, सीतामढ़ी, ये सब जो दरभंगा वाला इलाका है, ये विदेह राज्य जो मिथिला के थे, यहाँ पर विदेह राज्य, और उसके दक्षिण में जो इलाका है नालंदा, पटना, गया वाला, वो मगध का राज्य है। तो ये दोनों के बारे में आपको जानकारी मिलती है। कहां से मिलती है भाई? महाभारत से मिलती है। मगध के शासक जरासंध का भी उल्लेख है, जो मगध के सबसे प्रताप, मगध के बृहद्रथ वंश के एक प्रतापी शासक हुए। और आप देखेंगे जिसे किसने पराजित किया? भीम ने द्वंद्व युद्ध में पराजित किया। आपको बस यहां पर याद रखना है कि जो वार हुआ वो जरासंध और भीम के बीच हुआ, और इस वार में आप देखेंगे तो भीम जो है वो जरासंध को पराजित कर देता है। ठीक है, अब देखेंगे इसके आगे कुछ कि बताते हैं इसमें Imtiyaz Ahmed सर कि भाई ये जो घटना है, ये जो ये जो लड़ाइयाँ हुई हैं, यह कौरव और पांडवों के बीच का जो युद्ध था, जो महायुद्ध था, उसके पहले की घटना है। ठीक है, उसके पहले की यह घटना है। क्लियर है? उसके बाद देखेंगे तो इस घटना की सही तिथि क्रम का निर्धारण कठिन है। इस घटना के सही तिथि क्रम का निर्धारण काफी कठिन है। ये भी बोलते हैं कि भाई घटना का कोई डेट और टाइम जो है वो क्लियर नहीं है। अब देखिएगा तो इसमें इन्होंने बात कही है, एक मिनट, इसमें इन्होंने बात कही है कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में अर्थात 600 बीसी में आप देखेंगे तो 600 बीसी के पश्चात मगध की जो राजनीतिक स्थिति थी वह सुदृढ़ होने लगी। और इसका जो इस, इस सुदृढ़ता का कारण क्या था? इस सुदृढ़ता का कारण था बिंबिसार और अजातशत्रु। इन दोनों ने मगध की राजनीतिक स्थिति को काफी मजबूत करने का प्रयास किया। ये दोनों हर्यक वंश के राजा थे और इसके बाद आप लोग इन सब बातों को देखेंगे भी जो इन्होंने लिखा भी है कि ये किस वंश के थे, तो हर्यक वंश के शासक थे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि ये महात्मा बुद्ध के समकालीन थे, महात्मा बुद्ध के ये समकालीन थे, मीन्स दोनों का जो टाइम पीरियड है वो लगभग समान था।
महावंश जो बौद्ध ग्रंथ है उसके अनुसार बिंबिसार ने पंद्रह वर्ष की आयु में ही सिंहासन प्राप्त कर लिया था और आधी शताब्दी से अधिक समय तक इसने क्या किया है, शासन किया है। लगभग पचास साल से ऊपर, लगभग आप देखेंगे तो बावन साल जो है वो लगभग इसने शासन किया है। उसी के अधीन मगध साम्राज्य का क्या हुआ, विस्तार आरंभ हुआ और मगध साम्राज्य जो है वो काफी फैलने लगा, एक्सपेंशन हुआ मगध एम्पायर का। वह एक महत्वाकांक्षी शासक था। ऑब्वियसली जब उसके समय जब ये एक्सपेंशन हो रहा है तो वो एक महत्वाकांक्षी ही शासक होगा। योग्य शासक था, साम्राज्यवादी नीतियों को फॉलो करता था, दिमाग वाला शासक था। उसने अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए क्या किया, वैवाहिक संबंधों की नीति अपनाई है, जिसमें आप देखेंगे तो जो कौशल है, कौशल की जो वो जो राजकुमारी थी कौशला देवी, कौशला देवी से भी उसने विवाह कर लिया। अब जब आप मैप में कौशल को देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि कौशल जो है वो एक महाजनपद है और कौशल को उसने अपने साम्राज्य में, चूंकि जब उनकी राजकुमारी से जब विवाह कर लिया तो ऑब्वियसली बात है कि आपको दिखेगा, एक मिनट इसको मैं हटा दूं फिर आपको दिखाता हूं कौशल के बारे में। तो आपको दिखेगा जो कौशल महाजनपद है, चूंकि उनकी बेटी से, राजकुमारी से उन्होंने शादी कर ली, तो ऑब्वियसली चलिए अगले स्लाइड में दिखा दूंगा, यहां पर पता नहीं क्या है। तो देखिएगा तो कौशल को भी अपने साम्राज्य में उसने शामिल कर लिया। तो कौशल जो है उसको शामिल करने के बाद वो वहीं तक नहीं रुकता है, इसके बाद भी वह जाता है और इसके बाद वो कहाँ पहुंच जाता है, कौशल की जो राजकुमारी है कौशला देवी, उससे भी वह विवाह करता है और काशी, काशी को वो दहेज के रूप में प्राप्त करने का प्रयास करता है। तो कौशल की राजकुमारी कौशला देवी से विवाह करता है और काशी को दहेज के रूप में प्राप्त करने का प्रयास करता है। तो देखिए मैं यहां पर आपको दिखा रहा हूं एक बड़े मैप में, ये देखिए यहां पर क्या है, यहां पर है कौशल, यहां पर है काशी और ये है मगध। तो देखिए कौशल से विवाह किया, कौशल की राजकुमारी कौशला देवी से, और काशी को दहेज के रूप में इसने प्राप्त कर लिया। किसने भाई? बिंबिसार ने। उसके बाद देखिएगा तो यहां तक ही नहीं रुकता है, अब उसकी दूसरी पत्नी कौन है? चेलन्ना है। चेलन्ना कहाँ की है भाई? वैशाली के लिच्छवी शासक के परिवार की राजकुमारी थी। तो वैशाली के लिच्छवी शासकों की राजकुमारी से भी इसने विवाह किया और वहां भी अपनी राजनीतिक स्थिति को मजबूत करने का प्रयास किया। उसकी तीसरी पत्नी कहाँ की है? उसकी तीसरी पत्नी पंजाब की मद्र राजकुमारी थी। ऑब्वियसली सोचिए तीन शादियां किया उन्होंने और तीनों में राजकुमारी अलग अलग जगहों की राजकुमारी से शादी की।
जिससे क्या हुआ, जिससे संबंध जो है वो मधुर बन गए, राजनीतिक स्थिति जो है वो सुदृढ़ हो गई। तो इसके हिसाब से उसने करने का क्या प्रयास किया, तो अपनी जो उत्तरी और पश्चिमी उनकी जो सीमा थी उसको सुदृढ़ करने का प्रयास किया। तो ये जो उत्तर वाली जो सीमा है और इधर देखिए ये जो पश्चिम वाली सीमा है, ये बीच में चूंकि मगध है तो उत्तर वाली जो सीमा और साथ ही साथ पश्चिम वाली जो सीमा है, इस दोनों को उसने मजबूत करने का प्रयास किया है। <clears throat> तो यहां पर ये बातें हैं। उसके बाद देखिएगा तो ऐसा ही नहीं था कि केवल वैवाहिक संबंध ही स्थापित किया, उसने अंग जो इलाका है, मैंने आपको अंग का इलाका ऑलरेडी बता दिया कि अंग का जो इलाका है वहां पर चढ़ाई करके वहां के शासक ब्रह्मदत्त का वध कर दिया। तो ये देखिए ये वाला जो इलाका है अंग वाला, जो मिडिल में है, ये रेड से दिख रहा होगा, ये जो अंग वाला इलाका है यहां पर क्या किया, यहां पर उसने चढ़ाई की और यहां के राजा ब्रह्मदत्त को उसने हरा दिया। तो यहां पर ब्रह्मदत्त को उसने पराजित कर दिया। इसके बाद आप देखेंगे तो उसका युद्ध अवंती के शासक चंद प्रद्योत महासेन के साथ भी हुआ। अवंती जो एमपी में है, उज्जैन के आसपास, तो अवंती के शासक चंद प्रद्योत महासेन के साथ भी जो है आप देखेंगे तो उसका युद्ध हुआ, लेकिन वह युद्ध कैसा रहा, वह युद्ध किसी निर्णय तक नहीं पहुंच पाया, वह युद्ध किसी निर्णय तक नहीं पहुंच पाया। चलिए, यह युद्ध क्या रहा, कैसा रहा, निर्णायक, अनिर्णायक रहा। तो यहां पर अवंती के जो शासक है, देखिए ये वाला जो इलाका है ये अवंती का है, यहाँ के शासक चंड प्रद्योत के साथ भी उन्होंने युद्ध करने का प्रयास किया, लेकिन यह युद्ध कैसा रहा, अनिर्णायक रहा, बिना किसी निर्णय के ही यह युद्ध होता रहा। इसके बाद देखेंगे तो आपको पता चलेगा, नेक्स्ट में क्या देखेंगे, चलिए। और फाइनली क्या होता है, फाइनली जब अनिर्णायक कोई चीज होगा तब दो पक्षों में मामला बन नहीं पाता है। निजी जीवन में भी देखिएगा कि भाई कोई सोना है कोई बाबू है, अगर एक दूसरे से प्रेम प्रसंग में जुड़ गए और वह मामला अगर बन नहीं पाता है तो फिर क्या होता है कि ठीक है भाई हम तुम्हारे दोस्त बनकर ही रहेंगे। तो उसी प्रकार से दोनों ने क्या कर ली, मित्रता कर ली, मैत्री कर ली। और प्रद्योत के उपचार के लिए आप देखेंगे तो बिंबिसार ने अपना जो राजवैद्य था जीवक, उसको कहाँ भेजा, उनके इलाज के लिए भेज दिया। इस प्रकार से आप भी मान लो दोस्ती कर लेंगे लेकिन मन में फीलिंग तो रहेगी, तो क्या करेंगे, जितना हो सके उसकी मदद करेंगे कि तबीयत खराब हो तो डॉक्टर के पास लेकर जाना। तो उसी प्रकार से दोनों ने मैत्री कर ली संबंधों को मजबूत करने के लिए। बिंबिसार ने यहाँ पर उसका ख्याल रखने का भी कोशिश किया, तो उसने अपने चिकित्सक जीवक को उज्जैन भेजा, ठीक है।
अब देखिएगा तो एक विवरण के अनुसार, एक कहानियों के अनुसार बिंबिसार का संबंध एक तो आपने देख लिया कि किस किस क्षेत्रों तक चला गया है। बिंबिसार का संबंध यहां पर मैं आपको अच्छे से दिखाता हूं। देखिए मगध हो गया, ये काशी दहेज में पा लिया, कौशल की राजकुमारी से विवाह कर लिया। अंग जो है वहां के राजा आपके जो ब्रह्मदत्त है उनको पराजित कर लिया। वज्जी जो वैशाली लिच्छवी गणराज्य है वहां पर भी आप देखेंगे तो लिच्छवी गणराज्य की जो राजकुमारी थी उससे भी विवाह कर लिया। उसके बाद यहां पर अवंती के राजा के साथ उसका निर्णय अनिर्णायक रहा। तो देखिए उत्तर भी सीमा, पश्चिम की सीमा, इसको काफी मजबूत किया। और यहां पर जो गांधार वाला जो इलाका है, इस इलाके पर भी आप देखेंगे तो गांधार वाले इलाके में भी उसने क्या करने का प्रयास किया है, तो गांधार वाले इलाके में भी उसने अपने संबंधों को मजबूत करने का प्रयास किया है। यहां पर उसने कैसा बनाया, डिप्लोमेटिक रिलेशन बनाया, जो अभी हम लोग इंडिया जो बनाती है रसिया के साथ, यूके के साथ, जो राजनयिक संबंध होते हैं उसको जो है कूटनीतिक संबंध जिसको कहते हैं, उसको बनाने का प्रयास बिंबिसार ने किया है। तो देखिए कितना दिमाग वाला है, एक बार विवाह की नीति को भी अपनाता है, एक बार युद्ध की नीति को भी अपनाता है, अंग के साथ, अवंती के साथ भी करने का प्रयास करता है और कूटनीतिक संबंधों को भी मजबूत करने का प्रयास करता है। तो तीन प्रकार से वह अपने क्षेत्रों का विस्तार करता है और साथ ही साथ बिंबिसार अपने प्रतिष्ठा में भी वृद्धि करता है। तो ये बात आपको ध्यान में देनी है और यहां तक आपका मामला बन जाएगा। मुझे नहीं लगता कि कोई दिक्कत, कोई परेशानी मेरे इतने बताने के बाद आप लोगों को होगी। लेकिन अब देखिएगा तो बिंबिसार का जो जीवन है, ठीक है, कैसा गुजरा, अंतिम क्षण, अंतिम क्षण में ऐसा माना जाता है, बौद्ध ग्रंथ ऐसा मानते हैं, अंतिम क्षण में उसकी जो उसकी जो हत्या है उसके पुत्र अजात शत्रु के द्वारा ही कर दी गई। अजात शत्रु को बौद्ध ग्रंथ मानते हैं कि वह अपने पिता का हत्यारा है, जिसके कारण उसे पितृहंता कहा जाता है, पितृहंता कहा जाता है। यह अजात शत्रु के बारे में कहा जाता है। हालांकि जैन जो अनुश्रुतियां हैं, जैन जो साहित्य हैं, वह इस बात का समर्थन नहीं करते हैं। वह मानते हैं कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ था। फाइनली आप देखेंगे तो अजात शत्रु शासक बनता है। एक बार आपने देख लिया कि वहां पर 544 ईसा पूर्व से चार सौ बानवे ईसा पूर्व तक कौन रहता है, वो होते हैं आपके बिंबिसार, हर्यक वंश के संस्थापक। उसके बाद अजात शत्रु आते हैं जो चार सौ बानवे से 460 ईसा पूर्व में अपने पिता की साम्राज्यवादी नीतियों को आगे बढ़ाने का प्रयास करते हैं। पिता जिस प्रकार से नीतियों को अपना रहे थे, युद्ध की नीतियां, कूटनैतिक नीति, कूटनीतिक नीतियां, विवाह की नीतियां, ठीक उसी प्रकार से अजातशत्रु भी आप देखेंगे तो इस प्रकार की नीतियों को ही अपनाता है, अपने पिता के कदमों पर ही चलता है। आप देखिएगा तो जैसा आपको पता है कि बिंबिसार ने अपनी जो प्रथम विवाह की थी उसके पिता ने, अजातशत्रु के पिता ने, वो किसके साथ की थी? तो वो की थी कौशल की राजकुमारी कौशला देवी के साथ, और उसे काशी दहेज में प्राप्त हुआ था। तो उसके कारण क्या हुआ कि जब बिंबिसार की मृत्यु हुई तो उस दुख में आकर कौशला देवी की भी मृत्यु हो गई। और यह बात प्रसेनजीत, जो कौशला देवी का भाई था, अगर रिश्ते में देखा जाए तो बिंबिसार का साला हो गया, वो उसको पसंद नहीं आई। और जो साले साहब हैं, जो बिंबिसार के साले साहब हैं प्रसेनजीत, उन्होंने अपने भांजे के साथ लड़ाई जो है वो प्रारंभ कर दी। और सबसे पहला क्या किया, जो दहेज में आइटम दिया था वो छीन लिया। और दहेज में क्या मिला था, दहेज में काशी जो मिला था आपको बिंबिसार को, वो प्राप्त करने की कोशिश की और उस पर पुनः अधिकार कर लिया, उस पर पुनः अधिकार कर लिया। फाइनली देखेंगे तो अजातशत्रु ने फाइनली प्रसेनजीत को पराजित कर संधि पर बाध्य किया। तो ये जो है बीच में युद्ध होता रहता है, तो कुछ स्टार्टिंग में तो समस्या आई थी अजातशत्रु के पास, लेकिन बाद में आप देखेंगे तो युद्ध में अजातशत्रु जो है वो किसको प्राप्त कर लेता है, अजातशत्रु फाइनली प्रसेनजीत को पराजित कर देता है और काशी पर अपना अधिकार करने का प्रयास करता है और काशी को पुनः अधिकार भी कर लेता है। और साथ ही साथ कौशल की राजकुमारी वजीरा का विवाह, जो कौशल की राजकुमारी थी उस वजीरा का विवाह, उस वजीरा, उसका नाम था वजीरा, प्रसेनजीत की बेटी थी, प्रसेनजीत की बेटी या कौशल कहें तो कौशल की राजकुमारी वजीरा का विवाह भी अजातशत्रु के साथ होता है। तो क्या हुआ यहां पर देखेंगे तो यहां पर फिर सुलह हो गई। यहां पर कैसे सुलह हुई, हुआ था युद्ध, चूंकि चूंकि दुख था तो युद्ध तो हुआ, लेकिन फाइनली फिर प्रसेनजीत के साथ भी संबंध अच्छे हो जाते हैं, कहने का मतलब है कौशल के साथ भी संबंध अच्छे हो जाते हैं और काशी फिर से मिल ही जाता है। तो जो बिंबिसार के पास था वो फिर से अजातशत्रु के पास आ ही गया। दूसरा युद्ध वज्जी गणराज्य के साथ हुआ, उसका किसके साथ हुआ, वज्जी गणराज्य के साथ। तो एक युद्ध, जैसे मैंने आपको बताया कि एक युद्ध भाई किसके साथ हुआ था, एक युद्ध तो कौशल के साथ हुआ था, ये मगध है रेड कलर वाला, यहां पर आप देखेंगे तो ब्लू कलर वाला कौशल है, इसके साथ युद्ध हुआ दोनों का, और क्या प्राप्त हुआ, जो पिंक कलर वाला है काशी, ठीक है। अब दूसरा युद्ध किसके साथ होना है, जो मैं आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूं, किस कलर से दिखाऊं, ग्रीन कलर से, वज्जी।
वज्जी के साथ। मैंने बताया वज्जी संघ जिसके, जिसमें जो प्रमुख गणराज्य है वो जो लिच्छवी हैं। <clears throat> और इसके लिए क्या हुआ? इसके लिए गंगा, गंडक और सोन नदियों के संगम पर एक सैनिक छावनी का निर्माण हुआ। गंडक को पहले क्या कहा जाता था? सदानीरा नदी। एक सैनिक छावनी का निर्माण हुआ ताकि क्या हो, आसानी क्या हो, ताकि वहां से वैशाली पर अटैक करना, वज्जी संघ पर अटैक करना संभव हो पाए, ताकि वहां से क्या होगा, वैशाली पर जो अटैक करना हो वो संभव हो पाए। इसको थोड़ा मैप से देखिएगा, बड़ा आसानी से समझ में आएगा। इसको जब मैप से देखेंगे तो बड़ा आसानी से समझ में आएगा कि बोलना क्या चाहता है। ठीक है, अब देखिए यहां पर आप देखेंगे तो इस पर अटैक करना है, इस जगह पर, कौन सा जगह पर? वैशाली पर। ठीक है, ये वाला इलाका पर अटैक करना है। अब ये वाला इलाका पर अटैक करने के लिए गंगा, सोन, सोन और जो गंडक रिवर है, इस यहां पर इसके पास क्या क्या निर्माण किया गया? एक सैनिक छावनी का निर्माण किया गया ताकि इस पर, इस इलाके पर अटैक करना काफी आसान हो जाए। अगर सैनिक छावनी बनी ही नहीं रहेगी तो बड़ी समस्या है, क्योंकि वज्जी भी जो है वो ऐसा तो नहीं था कि काफी वीक था, काफी कमजोर था, ऐसा भी नहीं था। ठीक है, और इसी के बाद देखेंगे तो यह क्षेत्र क्या कहलाता है? यह क्षेत्र पाटलिग्राम कहलाता है, पाटलिपुत्र जिसको कहते हैं या पाटलिग्राम कहलाता है। और जो बाद में किस नाम से विख्यात हो जाता है? पाटलिपुत्र के नाम से विख्यात हो जाता है। और बाद में देखेंगे तो इसी का प्रयोग इसके बाद अजातशत्रु के बाद उदयन, जो मगध की प्रारंभिक राजधानी गिरिव्रज है, उसको हटाकर इसी का प्रयोग आप देखेंगे तो वो इसको स्थानांतरित करके उदयन एक ऐसा काम करता है जो बीपीएससी बार-बार सवाल पूछ सकता है कि वो अपनी राजधानी मगध के, मगध की जो राजधानी है वो राजगीर से हटाकर पाटलिपुत्र तक या पाटलिग्राम स्थानांतरित कर देता है। यह उसके समय की एक विशेष उपलब्धि है उसके काम की। ठीक है, उसके बाद देखेंगे इस युद्ध में क्या किया गया। इस युद्ध में आपको पता होना चाहिए कि इस युद्ध में माना गया कि इस युद्ध में अजातशत्रु ने छल का भी प्रयोग किया। क्या किया उसने? अजातशत्रु ने वत्सकार की मदद से, वत्सकार की मदद से जो उसका मंत्री है वज्जी संघ के सदस्यों में ही फूट पैदा कर दी, जिसके बाद उसके, उसको युद्ध करना वहां से आसान हो गया। और उसके बाद उनकी जब शक्ति कमजोर हो गई तो वैशाली पर आक्रमण करके उसे जीत लिया। तो इसी, इसी हिसाब से देखेंगे तो गंगा नदी के दोनों ओर क्या हुआ, दोनों ओर मगध का आधिपत्य बन गया, मगध का आधिपत्य बन गया गंगा नदी के दूसरे साइड। इधर तो वैशाली पर कर ही लिया था, इधर काशी को दहेज पे प्राप्त कर लिया, इधर इसका जो संबंध है वो कौशल के साथ बना ही हुआ था।
समस्या कहां पर आती है? समस्या आती है अवंती के शासक के साथ, क्योंकि बिंबिसार के टाइम पे भी युद्ध तो अनिर्णायक ही रहा था। तो अवंती अभी भी जो है वो मगध का प्रबल शत्रु बना हुआ था। तो बेसिकली समस्या कहां है? समस्या है भाई यहां पर अवंती में, ठीक है। अवंती, इसको दूसरे कलर से कर दीजिए भाई, अवंती किस कलर से कर दिया जाए? ब्लैक कलर से, ठीक है, ब्लैक कलर से करते हैं। ये है अवंती का इलाका, ठीक है। समस्या एक्चुअली यहीं पर थी, लेकिन फिर आप देखेंगे तो अजातशत्रु के शासन के लास्ट टाइम में अवंती के राजा मगध पर आक्रमण की संभावना थी कि अवंती के राजा मगध पर आक्रमण कर देंगे, और इसीलिए अजातशत्रु ने, चूंकि उस समय उनकी राजधानी राजगृह थी, तो राजगीर के चारों ओर किलाबंदी करवाई, मतलब बड़े बड़े दीवार खड़ा करवाए ताकि जो है अटैक करना इतना आसान न रहे। सैनिकों को लगाया, बड़े बड़े दीवार खड़े कर दिए ताकि सैनिकों पर, सैनिकों के द्वारा अटैक करना जो है वो आसान न रहे। और आज भी इन दीवारों के अवशेष आज भी देखे जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन फाइनली देखिएगा तो जो अवंती का जो आक्रमण है, अवंती का जो आक्रमण था वो फाइनली टल गया और नहीं हो पाया। और अजातशत्रु किसी कारणवश जो यह जो यह आक्रमण नहीं हो पाया, ये बात है। और उसके बाद अजातशत्रु की मृत्यु तक मगध के विस्तार का पहला चरण पूरा हो चुका था। और यह जितने भी राज्य थे, जितने भी महाजनपद थे, उसमें एक स्ट्रांग शक्ति के रूप में उभर रहा था, लगातार उभरता चला जा रहा था। अब देखिएगा तो अजातशत्रु के शासनकाल में कौन सी महत्वपूर्ण घटना घटी। हम लोगों ने स्टार्टिंग में ही पढ़ा था कि अजातशत्रु और बिंबिसार के समय में जो बुद्ध बिंबिसार और अजातशत्रु दोनों बुद्ध के समकालीन थे, ये हम लोगों ने स्टार्टिंग में ही देखा था, ठीक है। तो यह हम लोगों ने स्टार्टिंग में ही देखा कि अजातशत्रु के मृत्यु तक मगध के विस्तार का पहला चरण पूरा हो चुका था और मगध की स्थिति जितनी भी समकालीन राज्यों में सर्वोपरि हो गई थी। उसके बाद हमने जो देखा कि भाई इनके काल में सबसे प्रमुख चीजें क्या-क्या घटी है, इनके काल में जो सबसे प्रमुख चीजें घटी वो क्या थी। इनके काल में बुद्ध जो संगति हुई, बौद्ध के महापरिनिर्वाण तो हुआ ही इनके काल में 483 बीसीई में, लेकिन जो बौद्ध संगति हुई तो प्रथम बौद्ध संगति जो बुद्ध के महापरिनिर्वाण यानी देह त्याग के बाद हुई, वह भी इन्हीं के शासनकाल में हुई थी। और इसमें क्या हुआ, इसका रिजल्ट आपको पता होगा कि जब बौद्ध की प्रथम संगति हुई थी तो इसमें रिजल्ट जो आया था वो ये आया था कि भाई सुत्त पिटक और विनय पिटक का संकलन हुआ था। सुत्त पिटक क्या था? सुत्त पिटक बुद्ध के दस हजार से भी ज्यादा उपदेशों का एक संग्रह था।
और विनय पिटक क्या है? विनय पिटक में जो बौद्ध भिक्षु होते थे उनकी जो नियम है, उनका जो अनुशासन किस प्रकार से होना चाहिए, उससे संबंधित है विनय पिटक। तो प्रथम जो बौद्ध संगति का आयोजन अजातशत्रु के शासनकाल में हुआ, उसमें आप देखेंगे तो अजातशत्रु के शासनकाल में फर्स्ट बौद्धिस्ट काउंसिल हुई, राजगीर में हुई, और साथ ही साथ आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि बुद्ध के उपदेशों का संकलन किया गया। कहने का मतलब है सुत्त पिटक अस्तित्व में आ गया। आप जो सुनते होंगे बौद्ध ग्रंथ जो अंगुत्तर निकाय, मज्झिम निकाय, तिघ निकाय, ये सब एक्चुअली है क्या? ये सब जो है वो बुद्ध के उपदे, जो ये जो सुत्त पिटक है उनका ही सेक्शंस है, सुत्त पिटक का ही। तो जैसा आपने अभी पढ़ा पहले कि बुद्ध के जो ये बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में 16 महाजनपदों में से 3 महाजनपद का वर्णन है जो कि बिहार में है। तो ये जो अंगुत्तर निकाय है इसका संबंध सुत्त पिटक से ही है। क्लियर है? अब देखिएगा तो यही लिखा हुआ है, सुत्त मतलब उक्तियां और विनय मतलब संघ के नियम। अजातशत्रु का उत्तराधिकारी कौन बनता है? मैंने आपको पहले ही बताया कि अजातशत्रु का जो उत्तराधिकारी है वह कौन बन जाता है? उदयन बनता है। और अपने जीवन का सबसे बढ़िया काम क्या करता है कि राजगीर जो है उसके हिसाब से राजगीर राजधानी बढ़िया नहीं थी, हालांकि किलाबंदी करवाया गया था उसके पापा के द्वारा ही, लेकिन वह मानता है कि राजगीर जो है बढ़िया नहीं है राजधानी के रूप में। जो वैशाली पर आक्रमण करने के समय जो गंगा, गंडक और सोन के आसपास जो छावनी करवाई गई थी जिसको पाटलिग्राम कहा गया था, वहीं पर इसने क्या किया, पाटलिपुत्र को राजधानी बनाया। क्योंकि क्या था यहां पर, यह प्रमुख नदियों के संगम पर था, तो नदियों के संगम पर होने के कारण क्या होगा, यातायात सुविधा बढ़िया होगी, संचार अच्छा होगा और उस समय जो है व्यापार भी अच्छा होगी। तो ये उसको लगा कि राजगीर जो है अच्छा नहीं है, हम करते क्या है, हम परिवहन, संचार और यातायात को सोचते हैं, व्यापार को सोचते हैं, और उसके बाद राजधानी जो है वो राजगीर से पाटलिपुत्र बना देते हैं। तो इसके साथ ही आप देखेंगे तो पाटलिपुत्र का उत्कर्ष प्रारंभ हो गया। तो बहुत दिनों तक पाटलिपुत्र जो है वो राजधानी बना रहता है। इसके बाद जो राज्य की राजधानी, जो राज्य के उत्तराधिकारी थे उदयन के बाद, वह काफी दुर्बल थे, काफी अयोग्य थे और माना जाता है महावंश, जो बौद्ध ग्रंथ महावंश है उसके हिसाब से, बौद्ध साहित्य के हिसाब से कि ये सभी जो है ना सो पितृहंता ही थे। एक जो है दूसरा, जब दूसरा आ रहा है फर्स्ट को छोड़कर जब सेकंड आ रहा है तो अपने पिता को मार रहा है, सेकंड के बाद जब थर्ड आ रहा है तो पिता को मार रहा है, ऐसा मानता है। तो इसीलिए आप देखेंगे तो जो सबसे अंतिम शासक है नागदशक, जो काफी भोग विलासी वाला शासक है, उससे जनता काफी असंतुष्ट है और जिससे जनता ही असंतुष्ट हो जाए ना, उसका शासन में बना रहना काफी मुश्किल हो जाता है।
तो इसी के कारण आप देखेंगे तो नाग दशक की जो सत्ता की समाप्ति है वो कर दी जाती है और किसके द्वारा की जाती है? नाग दशक की जो सत्ता की समाप्ति है वो शिशुनाग के द्वारा की जाती है। तो शिशुनाग जो है, शिशुनाग वंश का फिर उत्कर्ष प्रारंभ हो जाता है। होपफुली इतना दूर समझ में आया, क्लियर है। अब देखिएगा तो शिशुनाग वंश अब वास्तविकता में देखने को आपको मिलेगा। जब शिशुनाग शासक बनता है तो वह जो अपनी प्रारंभिक राजधानी बनाता है वह कहां स्थापित करता है? वैशाली में। वैशाली में स्थापित किया और इसने भी प्रयास किया, जिस प्रकार हर्यक वंशीय शासक अजातशत्रु बिंबिसार ने प्रयास किया था कि साम्राज्य का विस्तार किया जाए, ठीक उसी प्रकार आप देखेंगे तो शिशुनाग भी ने भी यह प्रयास किया कि जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके हम लोग क्या करते हैं, जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके हम लोग साम्राज्य का विस्तार करते हैं। और सबसे जो महत्वपूर्ण बात है, आप देखिए कि अजातशत्रु के शासनकाल में आक्रमण टल गया। आपने देखा कि बिंबिसार के साथ जो युद्ध हुआ वो अनिर्णायक रहा। किसके साथ ये युद्ध हुआ था? किसके साथ? ये था अवंती के साथ। ये वाला जो अवंती है यहां पर, ठीक है, इसके साथ युद्ध अनिर्णायक रहा था। लेकिन शिशुनाग की जो सबसे बड़ी सफलता यही थी, यहां पर देखिए मगध है, शिशुनाग की जो सबसे बड़ी सफलता थी वो क्या थी? अवंती पर विजय प्राप्त करना। तो अवंती पर विजय प्राप्त करना उसकी एक प्रमुख सफलताओं में से एक आप मान सकते हैं। तो जो दोनों के दोनों राज्यों के बीच, मगध और अवंती के बीच लगभग एक शताब्दी पुरानी जो कंपटीशन थी, प्रतिद्वंदता थी, वह इस अभियान के बाद समाप्त हो गई। ठीक है, और ऐसा माना जाता है पुराणों के अनुसार कि जो अवंती के राजा थे प्रद्योत, प्रद्योत वंश की सेना जो है वो नष्ट हो गई और अवंती का क्षेत्र किसमें मिल गया? मगध में शामिल हो गया। ठीक है, इसके बाद देखिएगा तो शिशुनाग ने वत्स और कौशल के राज्यों पर भी विजय प्राप्त की। वत्स और कौशल के राज्यों पर भी विजय प्राप्त की। ये सब बिहार में नहीं है, लेकिन यहां पर भी इसने विजय प्राप्त कर अपने साम्राज्य का विस्तार किया। यहां पर देखिए ये वत्स है और ये कौशल है, तो इस पर भी इसने विजय प्राप्त की और अपने साम्राज्य का विस्तार करने का प्रयास किया। शायद अब दिखता होगा आप लोगों को।
<clears throat> जी, उसके बाद देखेंगे तो उसका उत्तराधिकारी कौन बनता है भाई? उसका उत्तराधिकारी बनता है, क्या नाम है उसका उत्तराधिकारी का नाम है काला शोक, काला शोक, ठीक है, काला शोक। तो काला शोक के अधीन क्या हुआ? काला शोक के बारे में जिसको कहा जाता है कि उसके अधीन जो सबसे महत्वपूर्ण काम हुआ था वो ये हुआ था कि इसके टाइम पे सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल का आयोजन हुआ था। कहां पर हुआ था? इसके टाइम पे वो जो है वो हुआ था वैशाली में। कालाशोक के शासनकाल में जो सबसे इंपॉर्टेंट काम हुआ वो ये हुआ कि सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल ठीक 100 साल के बाद सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल 383 बीसी में कहां पर घटित हुआ? ये हुआ वैशाली में। इसमें बौद्ध जो आउटकम था इस संगति का क्या था? जो बौद्ध धर्म है वो दो भागों में बट गया, एक स्थाविर और दूसरा महासंघिक। स्थाविर वो थे जो किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं चाहते थे और महासंघिक वो थे जो परिवर्तन चाहते थे। यही आप देखेंगे तो फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल आते आते यही जो है वो महायान एक हीनयान बन जाएगा और एक महायान बन जाएगा। तो ये इसमें हुआ था। ये हम लोग जब बिहार में धर्म सुधार पढ़ेंगे तब हम लोग इसके बारे में जानेंगे। उसके बाद देखेंगे तो कालाशोक के बाद कौन आता है भाई? हत्या करके कौन पहुंचता है? महापद्मनंद सत्ता पर काबिज होता है। और महापद्मनंद ने कब तक जो है जो शासन किया है? 344 ईसा पूर्व तक इसने, तो इसका जो समय काल है वो 344 ईसा पूर्व है महापद्मनंद का, जो नंद वंश का शासक है। क्लियर है? चलिए, महापद्मनंद के बारे में कहा जाता है कि यह निम्न जाति का था, नाई था, ऐसा माना जाता है कि नाई जाति का था, निम्न जाति का था। तो अलग अलग ग्रंथ इसमें अलग अलग बात कहते हैं। एक महान विजेता और शासक था, ऐसा माना जाता है कि इसने कलिंग पर विजय प्राप्त की थी। तो कलिंग पर विजय प्राप्त करने वाला ये सबसे पहला शासक इसको मान सकते हैं आप, जिसने कलिंग को अपने साम्राज्य में मिला लिया। यहां पर इसमें कंफ्यूजन ये होता है लोगों को कि भाई बहुत लोग सोचते हैं कि कलिंग जो है वो उसका संबंध अशोक से ही है केवल, लेकिन नहीं, सबसे पहले जो मिलाने का काम किया था वो महापद नंद ने ही किया था और यहां से वो जिन लेकर चला गया था। यहां पर देखेंगे तो सर्वाधिक विस्तार जो है, सीमाओं का सर्वाधिक विस्तार माना जाता है कि इसने ही किया। इसको क्या क्या उपाधि है देखिएगा, एक राट की उपाधि है, उग्रसेन भी इसे कहा जाता है, एक राट की उपाधि मिलती है, महापद्म तो मिलता ही मिलता है, और इसने कलिंग पर विजय प्राप्त की, कौशल में जो विद्रोह था उसका दमन कर दिया। कलिंग कहाँ है? उड़ीसा में। कौशल पर जो विद्रोह था उसका दमन कर दिया और उत्तरी कर्नाटक तक इसने क्या किया? अपने साम्राज्य का विस्तार किया। तो आप देखेंगे तो उस समय इसने अपने साम्राज्य का विस्तार यहां तक हालांकि कर लिया, मतलब उत्तरी कर्नाटक इलाकों तक वह चला गया, इस साइड भी वो पहुंच गया था उस समय। इस वंश का अंतिम शासक कौन है? तो इस वंश का अंतिम शासक था आपका धनानंद। इस वंश का अंतिम शासक धनानंद है। और आप देखेंगे तो धनानंद के काल में ही सिकंदर का भारत पर आक्रमण हुआ और नंद साम्राज्य उस समय शक्तिशाली अवस्था में थी। ये बात आपसे पूछा जा सकता है कि जब सिकंदर पर भारत का आक्रमण हो रहा था तो उस समय किस वंश का शासन था? तो आप कहेंगे नंद वंश का। ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि उस समय शासक कौन था, तो आप कहेंगे धनानंद। ठीक है, अब देखेंगे तो ऐसा माना जाता है कि नंद वंशों की नंद वंश के बारे में थोड़ा सा कमजोर सोचा था सिकंदर की, थोड़ा कमजोर है, लेकिन जब उसको पता चला कि इनकी सेना काफी विशाल है तो क्या किया, सिकंदर के सैनिक व्यास नदी का तट पार करने से इनकार कर दिए। और आपको पता होना चाहिए कि व्यास नदी का जैसे ही तट खत्म था उसके बाद ही नंदों का जो प्रभाव क्षेत्र था वो प्रारंभ था। तो व्यास नदी के तट को पार करना सिकंदर के सैनिकों ने उचित नहीं समझा, तो यह अभियान पूरे तरीके से क्या हुआ, अधूरा ही रह गया। इसको विफल अभियान आप मान सकते हैं। सिकंदर का पोरस के साथ भी युद्ध हुआ था, उत्तर पश्चिमी जो पंजाब का इलाका है, पाकिस्तान और भारत वाला, तो वहां पर भी मान के चलिए कि अंतिम अंतिम तक सफलता तो मिल गई थी, लेकिन वह सफलता भी कोई उल्लेखनीय सफलता नहीं थी सिकंदर की। ठीक है, इसके बाद देखेंगे तो धनानंद एक बड़ा लालची किस्म का इंसान है और ये अत्यंत मतलब कह सकते हैं आप क्रूर टाइप का, मोस्ट एक्सट्रीम टाइप के लेवल का ये लालची किस्म का इंसान है। यहां पर आप देखेंगे तो एक मिनट, यहां पर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि बड़ा लालची किस्म का इंसान है और इसने एक अत्याचारी शासक है, प्रजा में काफी अलोकप्रिय है। और इसमें देखिएगा यहां पर एक थोड़ी सी घटना घटती है जो यहां पर बुक में इस बात का जिक्र नहीं है कि उसने आप जो चाणक्य थे, जो चंद्रगुप्त मौर्य जो बाद में शासक बनता है, उसके जो प्रधानमंत्री चाणक्य थे, उनका भी जो है इसने तिरस्कार कर दिया था और उस तिरस्कार का बदला लेना चाहते थे चाणक्य। चाणक्य हालांकि चंद्रगुप्त मौर्य के साथ सिकंदर के पास भी जाते हैं, लेकिन उससे उसका कोई फायदा नहीं होता है। लेकिन फाइनली चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य की मदद से क्या किया, धनानंद को पराजित करवा दिया। क्योंकि धनानंद के अगेंस्ट में आपको पता है इतना लालची जो कोई अगर शासक होगा तो जनता भी उसके अगेंस्ट में ही चली गई थी। और फाइनली आप देखेंगे इधर क्या है, इधर उसने चंद्रगुप्त मौर्य ने क्या किया, पाटलिपुत्र पर अधिकार कर लिया और मौर्य वंश की सत्ता स्थापित कर ली। तो मौर्य वंश जो है वो स्थापित हो गया। आप देखिएगा तो मगध जो शासक है, मगध शासक, ऐसा नहीं था कि मगध शासक में ही योग्यता थी, केवल और केवल उनके अंदर ही योग्यता थी जिसके कारण उन लोगों ने साम्राज्य का विस्तार किया। ये पूरे तरीके से आप इसको सच नहीं मान सकते। इसके पीछे बहुत सारे कारण हैं जो उत्तरदायी भी थे। जैसे लोहे की अनेक खाने थी। अब भाई मगध में जब लोहे की अनेक खाने रहेंगी तो ऑब्वियसली बात है कि अस्त्र शस्त्र जो हथियार का निर्माण है वो यहाँ पर संभव हो पाएगा। अनेक जो हथियार हैं जैसे महाशिला कंटक और रथ मूसल, इस हथियारों का प्रयोग अजातशत्रु के द्वारा किया गया था। तो महाशिला कंटक और रथ मूसल नामक हथियार का प्रयोग अजातशत्रु ने किया था। बिंबिसार ने स्थायी सेना भी रखी थी जिन्हें श्रेणीय कहा जाता था। हाथी का भी प्रयोग किया था। साथ ही मगध का, मगध राज्य का जो मध्य भाग है वो गांगेय घाटी का क्षेत्र था और जिसके कारण यह अत्यधिक उर्वर और समृद्ध था गंगा की घाटी होने के कारण। और कृषि की जो संपन्नता थी वह काफी अच्छी थी, जिसके कारण क्या हुआ था, आर्थिक संसाधनों की प्राप्ति भी काफी आसान थी। अब पैसा ही नहीं रहेगा तो साम्राज्य का विस्तार कहां से करिएगा, साम्राज्य का विस्तार काफी मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, जैसे देखिएगा कि पाकिस्तान झूठ का उछलता रहता है, पैसा है नहीं, लेकिन उछलने में कोई कमी नहीं किया जाता है। तो क्यों है ऐसा? क्योंकि आर्थिक संसाधनों का वहां पर अभाव है। ये वहां के लोग भी मानते हैं इवन पाकिस्तान के। तो इस क्षेत्र में व्यापार भी समृद्ध अवस्था में था और आर्थिक संसाधन भी उपलब्ध थे। मगध के क्षेत्र में हाथी भी था। मैंने आपको बताया कि हाथी का प्रयोग किसने किया, हाथी का प्रयोग किया था बिंबिसार ने युद्ध में पहली बार। ठीक है, और इसके कारण ही विरोधी शासकों को पराजित करना, उनके दुर्गों पर, उनके नगरों पर अधिकार करना काफी आसान हो गया था। इधर देखिएगा, राजगीर पांच पहाड़ियों से घिरा हुआ था, जिसके प्रवेश मार्ग पर मजबूत किलेबंदी थी। अजातशत्रु के समय भी किलाबंदी किया गया था, तो मजबूत किलाबंदी होने के कारण यह सुरक्षित था। लेकिन पाट जो दो राजधानियां थी, एक राजगीर थी और दूसरी थी पाटलिपुत्र, और पाटलिपुत्र चार नदियों से सुरक्षित था। तो इधर से पाटलिपुत्र भी सुरक्षित है, उधर से राजगीर भी सुरक्षित है। हालांकि उदयन को ऐसा लगा कि भाई यहाँ पर व्यापार करना इस पाटलिपुत्र से, संचार यातायात ये सुलभ रहेगा। ठीक है, और ये सब कारण है कि राजगीर भी राजधानी रहा, पाटलिपुत्र भी राजधानी रहा, जो खाने थी अनेक जो लोहे की खाने थी, साथ ही साथ जो राजा थे वो भी शक्तिशाली थे, वो भी थोड़े से दृढ़ प्रतिज्ञ थे। राजा भी जो है वो काफी, आप मान सकते हैं कि राजा भी महत्वाकांक्षी थे। तो ये सब कारणों ने मिलकर आप देखेंगे तो मगध को एक साम्राज्य विस्तार, जो साम्राज्य का विस्तार है वह मगध का संभव हो पाया। मीन्स मगध के राजाओं ने साम्राज्य विस्तार कर लिया। यही सब एक महत्वपूर्ण कारण रहा है। आप लोगों को session कैसा लग रहा है? कुछ समझ में आ रहा है? तो मौर्य मौर्य वंश कल स्टार्ट करते हैं, इसी समय पर आइएगा, साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक हम लोग आ, कल प्राचीन इतिहास खत्म कर देंगे। कल हम लोग प्राचीन इतिहास खत्म कर देंगे। कल हम लोग क्या पढ़ लेंगे? देखिए आज हम लोगों ने कितने दूर तक पढ़ लिया है। आज हम लोगों ने पेज नंबर सात पढ़ लिया, पेज नंबर आठ पढ़ लिया, पेज नंबर नौ पढ़ लिया और दस भी थोड़ा सा पढ़ लिया। तो कल हम लोगों को पढ़ना रहेगा दस नंबर, ग्यारह नंबर, बारह नंबर और तेरह नंबर, तेरह चौदह तक। तो हम लोगों का काम हो जाएगा। चार पांच पेज हम लोगों को कल पढ़ना है। आज भी हम लोगों ने तीन चार पेज पढ़ लिया। पहला दिन था, थोड़ा समझाना भी पड़ता है, थोड़ा मैप का भी प्रयोग करना पड़ा। दूसरा दिन से जब हम लोग पढ़ेंगे तो काफी अच्छा रहेगा, काफी हम लोग को आसानी से समझ में भी आएंगी चीजें, बढ़िया भी लगेगा, ठीक है। और दो दिनों के बाद जो आपका प्राचीन बिहार का इतिहास है, वो जो शायद आज तक शायद आपको पता है कि खत्म ही नहीं हो पा रहा था, Imtiyaz Ahmed सर की पुस्तक आप लोग पढ़ ही नहीं पा रहे थे, वो प्राचीन बिहार का जो इतिहास है वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद जब आप एमसीक्यू बनाइएगा तो कुछ नहीं छूटेगा। और कल थोड़ी सी बाद में लास्ट में दस बीस एमसीक्यू भी देख लेंगे, कोई भी एमसीक्यू नहीं छूटेगा। तो लास्ट में एमसीक्यू भी देख लेंगे तो थोड़ा सा पढ़ने का मजा ही कुछ और मिल जाएगा, पता भी चल जाएगा, कॉन्फिडेंस भी आ जाएगा। तो इस प्रकार से अगर करते हैं ना तो काफी आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। जी आज फर्स्ट क्लास था जी, कुछ टर्म्स इंग्लिश में भी एक्सप्लेन कर देंगे ऑब्वियसली। चलिए ये मेरे से गलती है, कल से कुछ टर्म्स को इंग्लिश में भी एक्सप्लेन कर देंगे। जो भी आप टर्म्स कहेंगे उसको अंग्रेजी में कर देंगे, और मुझे जो भी लगेगा ना उसको मैं इंग्लिश में एक्सप्लेन कर दूंगा। जो भी मुझे लगेगा टफ है, सामान्य बोलचाल की भाषा में नहीं है, उसको अंग्रेजी में भी एक्सप्लेन कर देंगे।
जी। तो आप लोग को session बढ़िया लगा, कैसा लगा, समझ में आया? सबसे महत्वपूर्ण बात यही है कि कभी भी session लीजिए, थ्योरी क्लास है, इसमें तो ज़्यादा चिल्ला चिल्ली चलता नहीं, तो कभी भी session लीजिए, शालीनता से session लिया तो आ, ताकि आप लोगों को समझ में आए, आप लोग बाद में भी पढ़ें तो इसको दो का स्पीड कर लें। एक घंटे का session, दो दिन क्लास होगी, प्राचीन खत्म। आप मान के चलिए आपका दो तीन घंटे में ही दो बार अगर आप पढ़ लेते हैं तो उससे बेहतर रिवीजन का तरीका और कुछ नहीं है। बहुत लोग पेड जो क्लासेस लेते हैं उसमें उनको फायदा मिलता है, तो पेड क्लासेस की चीजें तो मैं आपको पढ़ाई दे रहा हूं, इससे ज्यादा क्या पढ़ेंगे आप। ठीक है, तो आज हो गया एक घंटे का, ज्यादा ज्यादा इतिहास पढ़ेंगे तो आपको पता है ना history और केमिस्ट्री कैसा है। history और केमिस्ट्री है बेवफा, रात को याद किया सुबह को सफा। ठीक है, क्लियर है? तो ये जो है ज्यादा नहीं पढ़ने का, इसको काम भर पढ़ लेने का। हालांकि मेरा एक एमसीक्यू का बैच आ रहा है, अगर आप लोगों का इच्छा हो आप। Hello, good evening, welcome to Unacademy. Unacademy के इस यूट्यूब platform पर आप सभी बच्चों का स्वागत है। जैसा कि आपको बताया था कि आज Imtiyaz Ahmed सर की प्राचीन बिहार के इतिहास के पुस्तक की क्लास होने वाली है। इसका हम लोगों ने last lecture means first lecture था हमारा, वो वो लास्ट क्लास में देख लिया था, जिसमें हम लोगों ने बात की थी हर्यक वंश के बारे में, महाजनपदों के बारे में, नंद वंश के बारे में, शिशुनाग वंश के बारे में। हमने देखा कि नंदों के अंतिम शासक धनानंद, उसको किस प्रकार चंद्रगुप्त मौर्य पराजित करता है। चाणक्य उसमें चंद्रगुप्त मौर्य का सहयोग प्राप्त करता है। ये हमने अच्छे से समझने का प्रयास किया।
इसके अलावा हम लोगों ने जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे उसको कल समझा, जो प्राचीन बिहार के इतिहास से संबंधित थे। आज हम लोग उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए थोड़ा सा मौर्य साम्राज्य के बारे में पढ़ने का प्रयास करेंगे। मौर्य साम्राज्य से संबंधित जो भी फैक्ट है, जो भी आवश्यक चीजें हैं, उसको हम लोग समझेंगे। आप देखिएगा तो मौर्य साम्राज्य के संस्थापक कौन है, उनका नाम क्या है? उनका नाम है चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य जिनका समय काल 320 से लेकर दो सौ अंठानवे ईस्वी है। 320 से लेकर दो सौ अंठानवे ईस्वी है। ईस्वी मीन्स ईसा पूर्व, ईसा पूर्व है, बीसीई है, ठीक। और इन्हें भारत का मुक्तिदाता कहा जाता है। भारत का मुक्तिदाता इसलिए कहा जाता है क्योंकि उन्होंने उस समय यूनानियों का आक्रमण हो रहा था और उन यूनानियों के प्रभुत्व से हमें मीन्स भारत को मुक्ति दिलाई थी, और जिसके कारण उन्हें क्या माना जाता है, जिसके कारण उन्हें भारत का मुक्तिदाता भी कहा जाता है। आपसे प्रारंभिक परीक्षा में सवाल पूछ सकता है कि चंद्रगुप्त मौर्य को भारत का मुक्तिदाता किस कारण से माना जाता है, तो आप कहेंगे कि इन्हें भारत का मुक्तिदाता इसलिए माना जाता है क्योंकि इन्होंने यूनानियों के प्रभुत्व से हमें मुक्ति दिलाई थी। तो ये हो जाएगा आपका एकदम सटीक आंसर। आप देखेंगे तो चंद्रगुप्त ने धनानंद को पराजित करके मगध पर अपनी मगध जब मगध पर अधिकार किया और उसके बाद अपने साम्राज्य का विस्तार किया। क्लियर है? अब देखिएगा उनका जो साम्राज्य विस्तार है, यह देख रहा है कि पश्चिम भारत में और दक्कन में कर्नाटक के उत्तरी भाग तक अपनी सत्ता स्थापित की। तो इनका जो साम्राज्य है यह काफी विशाल था। आपने देखा कि मगध पर किस प्रकार से इन्होंने अपना हक जमाया, मगध पर किस प्रकार से इन्होंने अपना अधिकार जमाया, कैसे जमाया? धनानंद को डिफीट करके with the help of Chanakya. Chanakya ने उसमें उनकी सहायता की। हालांकि चाणक्य भी चाहता था कि धनानंद पराजित हो जाए और नंद शासकों से मुक्ति मिले, और इवन जनता भी वही बात चाहती थी। क्लियर है? और आप देखेंगे तो पश्चिम भारत में दक्कन, दक्कन का इलाका, इधर कर्नाटक का उत्तरी भाग, इन सभी में जो है वो इन सभी इतने दूर तक इसने अपने साम्राज्य का विस्तार कर लिया था। उसके द्वारा जो विजित प्रदेश हैं उसमें आपको दिखेगा सौराष्ट्र भी है, मालवा है, मध्य भारत भी है, दक्कन का क्षेत्र है, और पश्चिमोत्तर सीमांत में मीन्स उत्तर पश्चिमी भाग में उसने जो यूनानी सेनानायक थे एक सेल्यूकस निकेटर, सेल्यूकस निकेटर का सामना किया और अंततः सेल्यूकस को काबुल, कंधार, हेरात, बलूचिस्तान और मकरान चंद्रगुप्त के हवाले करने पड़े। तो सेल्यूकस निकेटर जो यूनानियों का सेनापति था, सिकंदर का सेनापति था, उसने आप देखेंगे तो उसने सामना किया किसके साथ? चंद्रगुप्त मौर्य के साथ। और चंद्रगुप्त मौर्य ने उसमें भी अपनी वीरता का अच्छा परिचय दिया और फाइनली जब युद्ध हुआ तो युद्ध के युद्ध के बाद संधि करनी पड़ी व्यवस्था पूर्वक सेल्यूकस निकेटर को, और सेल्यूकस को काबुल, कंधार, हेरात, बलूचिस्तान और मकरान के क्षेत्र चंद्रगुप्त के हवाले करने पड़े। उसकी एक पुत्री का विवाह भी चंद्रगुप्त के साथ हो गया। बिल्कुल संधि के माध्यम से आपको पता है वैवाहिक नीति स्थापित होती थी, जैसा आपने अजात शत्रु और प्रसेनजीत के संदर्भ में भी कल लास्ट क्लास में पढ़ी थी। तो सेम बात आपको यहां पर सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त मौर्य से संबंधित भी देखने को मिल रहा है। अब आप देखेंगे तो 315 ईसा पूर्व में सेल्यूकस का दूत, जो उसका दूत था, उसका नाम क्या था भाई? इंपॉर्टेंट नाम है इसलिए आप लोगों को याद रखना है। उसका नाम है मेगास्थनीज। मेगास्थनीज, मेगास्थनीज 315 ईसा पूर्व में जो सेल्यूकस निकेटर का दूत है वह चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आता है और उसने अपने जो भी अनुभव थे उसके उसको अपने यात्रा वृतांत इंडिका में लिखता है। और इंडिका उस समय की जो तत्कालीन मौर्यकालीन जो स्थिति थी उसका बेहतर वर्णन करती है और यह मौर्यकालीन इतिहास के जानकारी में सहायक है। आप देखेंगे तो इंडिका की रचना अभी उपलब्ध नहीं है, लेकिन इसके बाद इसके बाद के उदाहरण, जो उदाहरण पेश किए गए बाद के लेखकों के द्वारा, मतलब इसके उदाहरण मीन्स इंडिका के कुछ कुछ बातों को बाद के लेखकों के द्वारा प्रस्तुत किया गया, जिससे हमें इंडिका में क्या वर्णन है इसके बारे में जानकारी मिल गई। जैसे मान लो मेरी मेरी कोई बात लिखी हुई है वो नहीं मिल रही, लेकिन मेरे बाद जो लेखक आए उन्होंने मेरे बुक के बारे में, चूंकि आपको नहीं मिल रही क्योंकि आप हो सकता है कि मेरे से सौ साल के बाद आए हों, लेकिन जो मेरे जस्ट बाद आए होंगे उनको तो कुछ ना कुछ ज्ञान होगा कि मैंने क्या लिखा है। तो उन्होंने अपने जो लेख है उसमें मेरे लिखे हुए किताब का उदाहरण प्रस्तुत किया। तो सेम चीज ये किसके साथ हुआ? सेम चीज यह इंडिका के साथ भी है।
इसके बाद देखेंगे तो इसमें आपको दिखेगा कि इंडिका जो कि मेघास्थनीज की यात्रा वृतांत है, और इस मेघास्थनीज की यात्रा वृतांत में पाटलिपुत्र नगर प्रशासन का आपको वर्णन मिलेगा, मौर्यकालीन इतिहास के बारे में भी आपको जानकारी मिलेगी। उसके बाद देखिएगा तो चंद्रगुप्त ने भारतीय उपमहाद्वीप में विकसित पहली देशव्यापी शासन प्रणाली का भी निर्माण किया। मतलब जो सिस्टम था वो काफी केंद्रीकृत हुआ करता था, सिस्टम जो था वो काफी केंद्रीकृत हुआ करता था और प्रशासन इसी कारण से काफी स्ट्रांग भी था। प्रशासन इसी कारण से काफी स्ट्रांग भी था और मजबूत भी था, केंद्रीकृत था। प्रशासन इस कारण से काफी स्ट्रांग, केंद्रीकृत और मजबूत भी था। क्लियर है? आम जनता का पंजीकरण मीन्स रजिस्ट्रेशन अनिवार्य था, जिससे क्या होगा, जिससे प्रशासनिक कार्य में भी सहायता मिलेगी, राजस्व संग्रहण में भी सहायता मिलेगी। तो इनसे क्या होगा, इनसे प्रशासन को चलाना संभव हो पाएगा। अब जनता का अगर पंजीकरण ही नहीं है, रजिस्ट्रेशन ही नहीं है, तो आपको क्या पता चलेगा? अभी भी फिलहाल अगर सरकार के पास जनता का कितनी जनता है इसका अगर आंकड़ा ना हो तो फिर कैसे सरकार किसी नीतियों को लागू करने में सक्षम हो पाएगी? तो ये व्यवस्था चंद्रगुप्त मौर्य के समय आप देख सकते हैं कि 320 और दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व के समय ही ऐसी व्यवस्था हुआ करती थी। सेना को काफी सुसंगठित किया, शक्तिशाली बनाया। ये तो जाहिर सी बात है, चूंकि केंद्रीकृत व्यवस्था है तो इसमें सब कुछ का प्रमुख कौन है? सम्राट खुद है। तो सम्राट जब खुद होगा, एक व्यक्ति जब किसी चीज का प्रमुख होता है तो उसके कुछ फायदे भी होते हैं। न्याय प्रशासन कठोर होता है, जो प्रशासनिक तंत्र है वह मजबूत होता है, सेना को मजबूत बनाया जा सकता है, अर्थव्यवस्था पर राज्य मीन्स स्टेट का पूरा कंट्रोल था। कहने का मतलब है कि सम्राट का ही अर्थव्यवस्था पर पूरा कंट्रोल हुआ करता था। और ये जितनी भी जानकारियां हैं ये किससे मिलती है? ये हमें कौटिल्य की रचना अर्थशास्त्र से प्राप्त होती है। मेगास्थनीज के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि इसने पाटलिपुत्र के नगर प्रशासन की जानकारी दी है और उसने बताया कि नगर प्रशासन की देखरेख के लिए क्या था, एक मिनट, नगर प्रशासन की देखरेख के लिए उसने बताया है कि छह समितियों की चर्चा मिलती है और इन सभी समितियों में पांच-पांच सदस्य थे। ऐसा कहां से वर्णन मिलता है? ऐसा इंडिका से वर्णन मिलता है। इसके बाद आप देखेंगे तो इस प्रशासनिक व्यवस्था को किसने मजबूत बनाने का प्रयास किया, किसने कल्याणकारी बनाने का प्रयास किया, उदार लिबरल बनाने का प्रयास किया, तो वह है सम्राट अशोक। उसने आपको पता है कि उसने युद्ध की नीति को त्याग दिया था कलिंग युद्ध में, और उसके बाद उसने धम्म की नीति को अपनाया था। धम्म की नीति का मतलब होता है नैतिकता की नीति, नैतिक आदर्शों को फॉलो किया। तो उसका कार्य जो है सामान्य तौर पर उदारवाद टाइप का होता था, उदार होता था, कल्याण के कार्य वह करता था। उसके बाद जनहित, जनता के हित के लिए उपाय किया, समाज में सभी वर्गों का एक साथ अस्तित्व हो, जैसा कि आपको वर्तमान भारत में भी दिखता है, और साथ ही साथ सद्भाव, सभी के बीच में सद्भाव बना रहे, इसको सम्राट अशोक ने अपने प्रशासन में भी और अपने कार्यकाल के समय प्रोत्साहित करने का प्रयास किया। इसने उसके लिए आपको मैंने बताया, चूंकि धम्म की नीति फॉलो कर रहा था तो लोगों तक वह नीति कैसे पहुंचे, इसके लिए उसने धम्म महामात्रों की नियुक्ति भी की थी। धम्म महामात्रक नामक अधिकारों, अधिकारियों की नियुक्ति की गई और स्वयं उसने क्या की, धम्म यात्रा आयोजित की। मतलब खुद भी जाकर धम्म का प्रचार प्रसार वह करता था। धम्म का सीधा सा मतलब है नैतिकता से, नैतिक आचरण से या फिर नैतिक थॉट से। तो इस बात का आपको ख्याल रखना है। क्लियर है? चलिए उसके बाद देखेंगे तो चंद्रगुप्त का उत्तराधिकारी कौन है। उसके बाद अगला लाइन, हालांकि ये लिखा है कि भाई अशोक के बारे में जानकारी आपको कहां से मिलती है? अशोक के बारे में आपको जानकारी अभिलेखों से प्राप्त होती है। इसके बाद आप देखेंगे तो चंद्रगुप्त के उत्तराधिकारी थे बिंदुसार। बिंदुसार, उनका समय काल आपको याद रखना है, उनका था 320 से दो सौ अंठानवे, इधर हो गया दो सौ अंठानवे से लेकर लगभग दो सौ ईसा पूर्व तक। और मौर्य साम्राज्य का गौरव बना रहा इनके समय भी। और इनके समय जो दो महत्वपूर्ण घटना है जिससे परीक्षा में सवाल आता है, इतिहासकार बनने का उद्देश्य नहीं है, जिससे परीक्षा में सवाल आता है वह क्या है कि विदेशी संबंध भी विकसित रहे और यूनानी दूत डीमोकलस उसके दरबार में रहा है। नाम याद रखना है, यूनानी दूत है जिसका नाम है डीमोकलस, उनके दरबार में रहा है। यह चीज आपको याद रखनी है। इसके बाद देखेंगे तो मौर्य वंश का महानतम शासक कौन है? अशोक था, यह बात आप जानते हैं। और उसने आरंभ में किस प्रकार की नीति अपनाई थी? साम्राज्य विस्तार की। जैसा आप देखते हैं, जैसा बिम-, बिंबिसार ने अपनाने का प्रयास किया, जैसा हर्यक वंश के शासकों ने अपनाने का प्रयास किया, ठीक उसी प्रकार की नीति किसकी थी? उस ठीक उसी प्रकार की नीति अशोक की भी थी। उसने साम्राज्य विस्तार की नीति अपनाई प्रारंभ में, लेकिन बाद में आप देखेंगे ज्यों ही ज्यो जो जो है वो समय बीतता गया और एक युद्ध ने उसकी जो है सोच को ही बदल दिया। उसने आप देखेंगे तो 261 ईसा पूर्व में, 261 ईसा पूर्व, देखिए चूंकि दो सौ, अ, बहत्तर तिहत्तर के राउंड उसने, अ, सिंहासन प्राप्त किया था, लेकिन जो उसका राज्याभिषेक हुआ वह 4 वर्षों के बाद हुआ। और अपने राज्याभिषेक के 8वें वर्ष में आप देखेंगे तो क्या होता है, तो कलिंग युद्ध में वह भाग लेता है। और वहां पर जब कलिंग युद्ध में इतने सारे लोगों को वह घायल होते मरते हुए देखता है तो उसका हृदय जो है वो बिल्कुल आप कहेंगे तो क्या हो जाता है, इमोशनल हो जाता है, वह भावुक हो जाता है। और उसके बाद उसने जो ये असुर विजय है, उसने जो ये युद्ध की नीति है, इसको त्याग दिया। और साथ में आप देखेंगे असुर विजय की नीति को त्याग करके उसने किस प्रकार की नीतियों को अपनाया है, धम्म विजय की नीति अपनाई है। धम्म विजय की नीति उसने अपनाई है। और इस उद्देश्य से क्या किया, रक्तपात को समाप्त करने का प्रयास किया। अब इसके लिए उसने क्या करने का प्रयास किया कि विदेशों के साथ भी अपने संबंधों को मजबूत किया कि भाई जो मेरे थॉट्स हैं वो सभी जगह पहुंचे। और इसके लिए क्या किया जाएगा, इसके लिए सामान्य तौर पर आप देखेंगे तो अपने थॉट्स को दूसरे तक पहुंचाने का सबसे अच्छा जो जरिया है वो यही है कि आप जो संबंध है विदेशों के साथ भी संबंध है उसको मजबूत बनाएं, उसको मधुर बनाएं और उसको काफी सहयोगात्मक बनाएं।
उसने अपने दूत भेजे, जिन दूतों से वह प्रचार प्रसार करवाता था धम्म का, धम्म मीन्स नैतिक संहिता का। कहां कहां भेजा? श्रीलंका भेजा, पश्चिमी एशिया भेजा, मध्य एशिया भी भेजा, यूनानियों द्वारा शासित राज्यों में उन्होंने भेजा। जिसे राज्यों में अगर बात करेंगे तो सीरिया, मिस्र, मैसेडोनिया, एपिरल, साइरिन, इन सभी देशों में उसने अपने दूत भेजे, जिससे क्या हो, जिससे धम्म का प्रचार प्रसार हो। तो इस प्रकार उसने अपने विदेशी संबंधों को मजबूत बनाने का प्रयास किया है। इसके माध्यम से उसने किस चीज का प्रयास किया, ये मैंने पहले ही बताया, शांति का, सद्भाव का, सह अस्तित्व की भावना का, कल्याणकारी कार्यों का, इन सब सभी चीजों का उसने प्रचार प्रसार किया। और ये क्या था, ये चाहते क्या थे, ये बेसिकली जिस भी जिस भी उद्देश्य से ये संबंधों को मजबूत कर रहे थे, तो कहीं से भी उन उद्देश्यों का अर्थ यह नहीं था कि वह सैनिक विजय चाहते हों। वह सैनिक विजय नहीं चाहते थे, बल्कि वह चाहते थे कि कूटनीतिक संबंध मजबूत रहे, जिससे नैतिकता, शांति और मानव सेवा के प्रति उसकी उत्सुकता के प्रदर्शन के द्वारा ही यह संभव था। तो उसका जो उद्देश्य है, अशोक का उद्देश्य इन क्षेत्रों में सैनिक विजय नहीं था। क्या चाहते थे वो कि भाई नैतिकता, शांति, मानव सेवा इत्यादि जो है वह बना रहे। ठीक है, तो और इसके लिए ही मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि मजबूत संबंध वह तभी बना पाया अपने कूटनीतिक संबंधों को जब उसने धम्म की नीति अपनाई, क्योंकि वह नैतिक था। अगर वो युद्ध की नीति अपनाता तो शायद सभी से युद्ध करता, इससे युद्ध करता, फिर उससे हारता, उससे जीतता। लेकिन यहाँ पर उसने संबंधों को मजबूत बनाया, कूटनीतिक संबंधों को, किसके माध्यम से? यही नैतिकता, शांति, मानव सेवा इत्यादि के माध्यम से। अशो, अशोक ने बौद्ध धर्म को जो है, बौद्ध धर्म से उसका संबंध भी रहा है, उसने उसका आलिंगन किया, बौद्ध धर्म को संरक्षण दिया, उसका प्रश्रय दिया। आप देखेंगे तो पाटलिपुत्र में तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन उसके शासनकाल में हुआ है। अराउंड अगर डेट की बात करूं तो two seven two forty seven AD में। इसमें अध्यक्ष कौन है? इसमें अध्यक्ष हैं मोगालीपुत्र तिस। इसके अध्यक्ष कौन है? मोगालीपुत्र तिस इसके अध्यक्ष थे। यह पाटलिपुत्र में आयोजित हुआ था और इसके माध्यम से उसने क्या किया, इसके माध्यम से भारतीय महाद्वीप से बाहर बौद्ध धर्म के, बुद्ध धर्म का, बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार भी किया। और इसी समय बौद्ध धर्म का जो एक संप्रदाय है थेरवाद, इस संप्रदाय का उदय भी इसी के समय में हुआ है, इसी टाइम पर हुआ है।
उसने बौद्ध धर्म से संबंधित तीर्थों की यात्रा की, जो भी महत्वपूर्ण स्थल थे वहां पर यात्रा की, और बौद्ध धर्म का प्रचार हेतु भी उसने अपने प्रतिनिधियों को विभिन्न देशों में भेजा है, जैसे नेपाल, श्रीलंका, बर्मा एवं अन्य देश। और इससे क्या हुआ? इससे भारतीय संस्कृति का भी प्रचार प्रसार विदेशों में हो पाया। यहाँ पर एक सवाल पूछा जाता है कि उसके पुत्र और पुत्री को वह कहाँ भेजा था? तो उसने अपने पुत्र और पुत्री, पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को श्रीलंका भेजा था। तो उसने अपने पुत्र और पुत्री को श्रीलंका भेजा था। अशोक की नीति आपको पता है, धम्म की नीति है, सहयोग की नीति है, नैतिकता की नीति है, अहिंसा की नीति है, सेवा की नीति है। तो इस प्रकार शांति की नीति है। तो उसने किस प्रकार की नीति अपनाई? इन सभी के माध्यम से उसने जन कल्याण की नीति अपनाई। जन मतलब जनता, तो जनता के कल्याण की नीति अपनाई। उसने विभिन्न वर्गों को, विभिन्न वर्ग के लोगों को, चाहे वो गरीब हों, किसी भी धर्म को मानने वाले हों, विभिन्न वर्गों के लोगों को उसने आर्थिक अनुदान देने और अन्य सुविधा प्रदान करने के लिए धम्म महामात्रों की नियुक्ति की। तो ऐसा नहीं था कि धम्म महामात्रों का कार्य केवल और केवल धम्म का प्रचार प्रसार करना ही था। धम्म महामात्रों का कार्य प्रचार प्रसार के अलावा अनुदान देना और अन्य जो सुविधाएं हैं वह समाज के किसी वर्ग के लोगों को प्रदान करना, वैसे सामान्य तौर पर वैसे वर्ग जिनको उनसे जो है वो जरूरत थी। न्याय प्रशासन सुदृढ़ करने के लिए और उसको व्यवस्थित बनाए रखने के लिए उन्होंने एक अधिकारी जिसका नाम है रज्जुक, रज्जुक, रज्जुक नामक अधिकारी बहाल किए। तो ये रज्जुक नाम के जो, जो रज्जुक नाम है इसको आप लोग याद रखिएगा, परीक्षा में यह नाम पूछा जा सकता है, रज्जुक। रज्जुक नाम के अधिकारी को उन्होंने बहाल किया। उसके बाद आप देखेंगे तो यहां पर आपको दिखेगा कि पशु वध पर उसने रोक लगाई। ऑब्वियसली बात है कि जो धर्म की नीति मानता है, नैतिकता की नीति मानता है, वह पशु वध पर रोक भी लगाता है। पशु वध पर रोक लगाई और धर्म की नीति का प्रतिपादन कर समाज में शांति, सद्भाव तथा सहिष्णुता पर उसने बल दिया और व्यक्ति के जीवन में उच्च नैतिक आदर्शों को प्रोत्साहित करने का प्रयास किया। बिल्कुल सही बात है। इस प्रकार अस, अस, जो अशोक है उसने सर्वप्रथम कल्याणकारी राज्य की स्थापना करने की जो बात है वह सोची। और कल्याणकारी राज्य किस प्रकार से हो सकता है इसका एक अच्छा उदाहरण अशोक ने पेश किया है। तो कल्याणकारी राज्य का आदर्श जो है उसने पेश किया। उसी लाइन में लिखा है कि प्रजा के बीच सद्भाव, समरसता, सदाचार को बढ़ावा दिया।
शांति, अहिंसा, मैत्रीपूर्ण विदेशी संबंध आदि ऐसे सिद्धांत थे जिसको उसने प्रशासनिक नीतियों में अग्रिम स्थान दिया और अशोक ने महान शासक के रूप में अपनी छवि इतिहास में बनाई। हालांकि जिस प्रकार से अशोक, अशोक ने जो है अपने करियर की शुरुआत की थी, साम्राज्य जब वो राजा बना था उस प्रकार से जिस, जिस प्रकार से उसने शुरुआत की थी उसका अंत उस प्रकार से नहीं हुआ था। यहां देखेंगे तो अशोक की आलोचना भी कुछ इतिहासकारों ने इस आधार पर की है कि उसकी नीति के कारण ही मौर्य साम्राज्य पतन की ओर अग्रसर हुआ। क्या हुआ था मौर्य साम्राज्य पतन की ओर क्यों? अब देखिए, वह शांति अहिंसा की नीति अपनाता था जिसके कारण सैन्य बल नष्ट हो गए। उसके बाद बौद्ध धर्म के प्रति झुकाव था उसका, जिसके कारण क्या हुआ, ब्राह्मण को उसने रुष्ट कर दिया। और यह दोनों कारण महत्वपूर्ण कारण है। एक तो सैनिक बल समाप्त हो गया क्योंकि अहिंसा की नीति अपनाता था, और दूसरा जो बौद्ध धर्म को ज्यादा इसने, अ, जो समर्थन दिया, सहयोग दिया, जिसके कारण ब्राह्मण इनसे रुष्ट हो गए क्योंकि ब्राह्मण के कर्मकांड इत्यादि का यह समर्थक नहीं था, तो इसके कारण ब्राह्मण रुष्ट हो गए। और यह दो कारण जो मौर्य साम्राज्य है उसके पतन में सहायक हुए। ठीक है, अब इसके अलावा भी कुछ कुछ कारण हैं, जैसे अशोक के उत्तराधिकारियों की अयोग्यता। उसके बाद जो उत्तराधिकारी बनते हैं वह अयोग्य हैं। साम्राज्य का वृहद क्षेत्र है लेकिन प्रशासन मजबूत नहीं है, उत्तराधिकारी कमजोर हैं। प्रांतपति, जो भी प्रांत के प्रमुख बनाए जाते थे उन प्रांतपतियों के द्वारा भी लोगों पर अत्याचार किया जाता था। तो ये सब कुछ ऐसे कारण हैं जिन कारणों के कारण मौर्य साम्राज्य का पतन हो गया। अब देखिएगा तो आपको दिखेगा कि हिंद यूनानी शासकों आदि का आक्रमण, मतलब ये सब तो आक्रमण की बात है। हालांकि जो बेसिक फॉल्ट था, बेसिक जो समस्या थी मौर्य साम्राज्य के पतन के कारण में, ये मैंने आपसे ऑलरेडी डिस्कस कर दी। क्लियर है? चलिए अब देखेंगे तो 185 ईसा पूर्व में अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ हुआ करता था और बृहद्रथ की हत्या करके किसने जो सत्ता संभाली वो है पुष्यमित्र शुंग। अब सबसे यहां पर इंपॉर्टेंट जो सवाल पूछा जा सकता है परीक्षा में, वो आपसे यह पूछ सकता है कि मौर्य साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था। बीपीएससी ने पूछा भी है। जिस प्रकार देखिए, इसके पहले हर्यक साम्राज्य भी मजबूत था, उसका अंतिम शासक कौन था? नागदशक, नाग, नाग शाप वाला नाग। उसी प्रकार से जो ये मौर्य साम्राज्य था, मौर्य साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? तो उसका नाम क्या है? बृहद्रथ। ये आपको याद रखना है, परीक्षा में ये पूछा जा सकता है। अब उसके बाद कौन आया? तो सबसे पहले क्रम कैसा था? सबसे पहले बृहद्रथ वंश था, जो मैंने आपको बताया महाभारत और पुराणों में। उसके बाद कौन थे? उसके बाद आए हर्यक वाले। हर्यक वंश के बारे में बौद्ध ग्रंथ बताता है। उसके बाद कौन आए? शिशुनाग आए। उसके बाद कौन आया? नंद वंश आया। उसके बाद कौन आया? मौर्य वंश आया। मौर्य वंश के बाद कौन आया? तो शुंग वंश आया। और संस्थापक कौन है? जैसे सबसे पहले बृहद्रथ वंश के संस्थापक बृहद्रथ स्वयं, हर्यक वंश के संस्थापक बिंबिसार, नंद वंश के संस्थापक महापद्म नंद, सॉरी बीच में शिशुनाग भी है, तो नाग वंश का तो शिशुनाग, उसके बाद नंद वंश के महापद्म नंद, और उसके बाद मौर्य के चंद्रगुप्त मौर्य, और उसके बाद जो ये शुंग वंश है उसके पुष्यमित्र शुंग। ठीक है, तो एक सौ पचासी ईसा पूर्व में बहुत बुक में आपको एक सौ चौरासी ईसा पूर्व भी मिलेगा। तो इसने सत्ता जो है वो स्थापित की अपनी। और उसके बाद देखेंगे तो यह जो शासक है पुष्यमित्र शुंग, यह सेनापति हुआ करता था बृहद्रथ जो अंतिम मौर्य सम्राट है उसके शासनकाल में। <coughs> अब आप कहेंगे क्या यह क्षत्रिय था? तो नहीं, यह क्षत्रिय नहीं था, लेकिन यह यह सेनापति बना, सेनानी की उपाधि भी धारण की, क्योंकि यह थी ब्राह्मण पुरोहित। <coughs> लेकिन हुआ क्या कि मैंने आपको बताया कि अशोक के काल में कर्मकांडों का महत्व नहीं था, बौद्ध धर्म को ज्यादा महत्व दिया गया, जिसके कारण इनको लगा कि इनका खाना पीना कैसे चलेगा, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने सेना सेना में उनके शामिल हो गए। <coughs> और उसके बाद आप देखेंगे तो ये इन्होंने सेनानी की उपाधि भी धारण की और बृहद्रथ के बृहद्रथ के समय यह सेनापति भी थे। ठीक है, और सबसे महत्वपूर्ण बात कि पुष्यमित्र शुंग ने ब्राह्मणवाद को फिर से फैलाने का काम किया, फिर से उत्थान करने का काम किया। जो अशोक के समय क्या हुआ था, अशोक के समय ब्राह्मण लोग अशोक से रुष्ट हो गए थे बौद्ध धर्म को महत्व देने के कारण। मौर्य काल में कला और विद्या के क्षेत्र में भी उल्लेखनीय प्रगति हुई। आपको पता ही है मौर्य काल में एक तो आपने सुन लिया कि भाई इंडिका भी आया, जो मेगास्थनीज की इंडिका है, इधर कौटिल्य का अर्थशास्त्र है, क्योंकि कौटिल्य कैसा व्यक्ति है, एक बहुआयामी प्रतिभा वाला।
मल्टी टैलेंटेड है, ठीक है, तो मल्टी टैलेंटेड व्यक्ति है और जिसकी रचना क्या है, अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र ये इकोनॉमी पर बेस्ड नहीं थी, आप ये मत सोचिएगा कि ये इकोनॉमी पर अर्थशास्त्र नाम है तो ये इकोनॉमी पर बेस्ड नहीं थी, ये उस समय की राज व्यवस्था का वर्णन करती थी, राजनीतिक व्यवस्था का। पाणिनि की रचना अष्टाध्यायी थी। अष्टाध्यायी इस काल की अन्य महत्वपूर्ण उपलब्धि है। एक आपको मिल गया मौर्य काल में कौटिल्य का अर्थशास्त्र, दूसरी पाणिनि की अष्टाध्यायी। उसके बाद मीमांसा और वेदांत पर टिप्पणी लिखने वाला उपावर्स भी इस काल की अन्य महानुभूति थी, अन्य महानुभूति थी। तो ये भी याद रखना है जिन्होंने टिप्पणी लिखने वाला उपावर्स मीमांसा और वेदांत पर। और इस काल में आप देखेंगे तो मेगास्थनीज की इंडिका भी है। हालांकि इस काल में स्थापत्य कला का भी वर्णन आपको दिखेगा, स्थापत्य कला भी काफी उन्नत अवस्था में है। और इसका वर्णन कहाँ दिखता है, मेगास्थनीज ने पाटलिपुत्र नगर की सुंदरता का वर्णन किया है। पटना के पास जो पाटलिपुत्र के दक्षिणी भाग में कुम्हरार का एरिया है, वहां पर मौर्यकालीन राजप्रसाद मिले हैं, के अवशेष मिले हैं, जिनमें एकाश्म गोलाकार स्तंभ, एकाश्म मतलब एक पत्थर वाला ही गोलाकार स्तंभ, पिलर, ठीक है, और अपनी जो निर्माण विधि के लिए प्रसिद्ध है। तो ये मौर्यकालीन जो राजप्रसाद था वहां पर क्या था, एकाश्म गोलाकार जो स्तंभ है वो हुआ करता था। मीन्स मोनोलिथिक जो है सर्कुलर पिलर मिलता था। मोनोलिथिक सर्कुलर पिलर मतलब एकाश्म गोलाकार स्तंभ, तो एक पत्थर से ही बना हुआ गोलाकार स्तंभ मिला था और उसी से यह क्या था, राजप्रसाद निर्मित हुआ था। ठीक है, राजप्रसाद मतलब जहां राजाओं के द्वारा सभा वगैरह का आयोजन किया जाता था। यह शैली ईरान कला से प्रभावित थी। इस शैली में ऊंचे और भव्य स्तंभ अशोक द्वारा अपने अभिलेख के प्रचार हेतु बनाए गए हैं। अभिलेख मतलब क्या है? अभिलेख मतलब जैसे किसी राजा को कोई आदेश देना है, कोई शाही आदेश जारी करना है, तो उसके लिए अभिलेख का प्रयोग होता था। बहुत बार पिलर्स पर लिख दिया जाता था, बहुत बार बड़े-बड़े पत्थर के टुकड़ों पर लिख दिया जाता था। तो वही यहाँ पर बात हो रहा है कि ईरान कला से भी काफी प्रभावित है, जिसमें ऊंचे और भव्य स्तंभ मतलब पिलर पे अशोक द्वारा अपने अभिलेख, अशोक द्वारा अपने अभिलेखों के प्रचार हेतु बनवाए गए थे, जो अशोक अपने आ, मतलब वो पिलर्स में ही अभिलेख लिखा होता था, जो अशोक के द्वारा इस्तेमाल किया गया था। पत्थरों को चमकाने की कला भी इस काल में काफी प्रसिद्ध है और इसका सबसे उदाहरण दे रहे हैं Imtiyaz Ahmed sir. Patna city के दीदारगंज मोहल्ले से क्या मिला है, यक्षिणी की एक मूर्ति मिली है। साथ ही साथ राजगीर की सोन भंडार गुफाएं और गया के समीप बराबर की पहाड़ियों की गुफाएं भी मौर्यकालीन स्थापत्य का एक अच्छा उदाहरण पेश करती है। क्लियर है? इन गुफाओं में बौद्ध भिक्षु एवं आजीवक पंथ के आचार्य विश्राम करते थे। मौर्योत्तर बिहार मौर्य साम्राज्य के पतनोपरांत मगध के इतिहास का एक गौरवपूर्ण युग समाप्त हुआ। अब हम लोग थोड़ा सा मौर्योत्तर बिहार में पढ़ रहे हैं और मौर्यों के बाद का बिहार, मौर्य उत्तर मीन्स मौर्य के बाद उत्तर, मतलब मौर्यों के बाद, ठीक है। तो मौर्यों के बाद का काल पढ़ेंगे और इसमें क्या है, मौर्य साम्राज्य के पतनोपरांत मगध के इतिहास का एक गौरवपूर्ण जो युग था वह समाप्त हो गया। क्लियर है? यहां तक होपफुली आपको समझ में आया होगा। उसके बाद देखेंगे तो आपको पता चलेगा। चलिए थोड़ा सा मौर्य उत्तर बिहार देख लेते हैं। मौर्य उत्तर बिहार को थोड़ा सा नीचे करते हैं और चीजों को अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं। कहा गया मौर्य उत्तर बिहार? तो पुष्यमित्र शुंग जो शुंग वंश का शासक है, आप देखेंगे तो उसके अधीन केवल गंगा घाटी वाला इलाका, केवल गंगा घाटी वाला इलाका और चंबल नदी से जो संबंधित क्षेत्र है वही रह गए थे, ठीक है। बैक्टीरिया के जो यूनानी शासक थे उन्होंने पश्चिमोत्तर क्षेत्र पर, मीन्स उत्तर पश्चिम भाग पर भारत के, उन्होंने क्या किया, सफलतापूर्वक अधिकार कर लिया। पंजाब और पाटलिपुत्र पर भी उनके आक्रमण हुए। आपको पता है कि पाटलिपुत्र पर संभवतः एक सौ पचासी ईसा पूर्व में डेमोट्रियस का आक्रमण हुआ था। कलिंग के शासक थे एक राजा खारवेल, कलिंग उड़ीसा में है, और उसने भी लगभग पहली शताब्दी ईसा पूर्व में क्या किया, पहली शताब्दी ईसा पूर्व के अंत में मगध पर आक्रमण किया। जब भी कोई कमजोर देखता है और उसको लगता है कि भाई मुझे साम्राज्य का विस्तार करना है, तो उसको लगता है कि अगर कोई कमजोर राज्य है तो वहां पर आक्रमण करो। तो उसी को सोच करके खारवेल हो या फिर डेमोट्रियस हो, दोनों ने आक्रमण किया मगध पर, पाटलिपुत्र पर। और आप देखेंगे तो पुष्यमित्र ने संभवतः जो है वह क्या किया, परिस्थिति पर कुछ हद तक नियंत्रण किया। और जालंधर जो पंजाब का इलाका है, पंजाब अमृतसर का इलाका, और जो सियालकोट है, सियालकोट तक अपनी सत्ता का विस्तार भी किया। और सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि उनके समय में यही है कि भाई उन्होंने यवनों का जो आक्रमण उनके समय पर हुआ था उसको विफल बनाया और उसके बाद अश्वमेध यज्ञ का आयोजन किया।
मैंने आपको बताया पुष्यमित्र शुंग के बारे में कि पुष्यमित्र शुंग ब्राह्मणों, ब्राह्मणवादी था, ब्राह्मण धर्म का उत्थान चाहता था, क्योंकि वह खुद भी ब्राह्मण था। हालांकि वह सैनिक बन गया था लेकिन था तो वह ब्राह्मण ही। तो उसने ब्राह्मण धर्म को प्रश्रय दिया और बौद्ध के प्रति उत्पीड़क और आक्रामक व्यवहार किया, क्योंकि वह रुष्ट था। अशोक के शासनकाल में ही आपको पता है कि ब्राह्मण लोग रुष्ट हो गए थे अशोक से भी, क्योंकि वह बौद्ध धर्म को संरक्षण देता था। तो यही किया, पुष्यमित्र शुंग जब आया तो उसने ब्राह्मणवाद को फैलाने का काम किया और साथ ही उसने हिंदू जो, जो, जो वै, जो बौद्ध धर्म है उस पर काफी अत्याचार किए, उन लोगों पर भी काफी अत्याचार किया। एक मिनट, तो यह महत्वपूर्ण बात है जो आपको याद रखना है। उसने बड़ी संख्या में बौद्ध भिक्षुओं की हत्या की, साथ ही स्तूपों और विहारों का विनाश भी किया, समाप्त भी किया उनको। सिंह काल में ही आपको बताया था डेमोट्रियस का आक्रमण पाटलिपुत्र पर हुआ और 75 ईसा पूर्व में शुंग वंश का जो है वो समाप्ति हुई। और शुंग वंश के अंतिम राजा कौन है? देवभूति। देवभूति की हत्या कौन की? उनके ही सचिव वासुदेव ने। वासुदेव को वासुमित्र भी कहा जाता है। ठीक है, पुष्यमित्र के बाद अग्निमित्र आते हैं, जिनका नाम आपने कहाँ सुना होगा? पुष्यमित्र के बाद अग्निमित्र का। अग्निमित्र का सुना है आपने कालिदास की मालविका अग्निमित्रम में। तो मालविका और जो अग्निमित्र की कहानी है उसका जो अग्निमित्र है वह पुष्यमित्र के बाद शासक बनता है शुंग वंश का। हालांकि चलिए यहां पर बहरहाल हम लोग यहां देखते हैं, यहां पर शुंग वंश का अंत हुआ 75 ईसा पूर्व में और जो अंतिम शासक है उसकी हत्या कर दी वासुदेव ने और कण्व वंश की नींव उसने डाल दी। कण्व वंश के अंतिम शासक को आंध्र सातवाहनों ने अपदस्थ कर दिया। कण्व वंश का जो अंतिम शासक था उसको आंध्र सातवाहनों ने अपदस्थ कर दिया। आंध्र सातवाहन की जानकारी जो, जो सत्ता थी वो आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक के क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगी। और इसके संस्थापक कौन है? Simuk, S I M U K, Simuk. ठीक है, और इस बात की स्पष्ट जानकारी नहीं मिलती है हालांकि कि आंध्रों का मगध पर शासन रहा था या नहीं रहा था। क्लियर है। कुछ समय बाद प्रथम शताब्दी ईस्वी में इस क्षेत्र में किनका शासन हुआ? कुषाणों का शासन हुआ। क्लियर है, कुषाणों का अभियान हुआ।
कुषाणों का अभियान हुआ। एक मिनट, कुषाण जो शासक हैं, कुषाण वंश की स्थापना हालांकि किसने की है, कटफेसिस ने, लेकिन कुषाण वंश में जो प्रमुख शासक हैं उनका नाम क्या है? उनका नाम है कनिष्क। और उन्होंने पाटलिपुत्र पर आक्रमण किया और पाटलिपुत्र से क्या लेकर चले गए वो? पाटलिपुत्र से यहाँ के प्रसिद्ध जो दरबारी थे अश्वघोष, जो बौद्ध विज्ञान थे, उसको अपने दरबार में प्रश्रय दिया। यही अश्वघोष आप देखेंगे तो कनिष्क के शासनकाल में जो चौथी बौद्ध संगति होती है कश्मीर के कुंडलवन में, उसका यह उपाध्यक्ष बनता है। कौन? अश्वघोष। कुषाणकालीन अवशेष भी बिहार में अनेक स्थान से प्राप्त हुए हैं। और कुषाण साम्राज्य के पतन के बाद ऐसा माना जाता है कि मगध कुछ दिनों के लिए वैशाली के जो लिच्छवी थे उनके नियंत्रण में रहा, लेकिन इस पर भी डिबेट है क्योंकि कई इतिहासकार मानते हैं कि मगध पर सको, शक मुरुंडों का जो है वो नियंत्रण हो गया था, लेकिन इस पर जो है आपत्ति है। कुछ लोग मानते हैं कि वैशाली के जो लिच्छवी थे उनका नियंत्रण हो गया था और कुछ लोगों का मानना है कि शक मुरुंडों का नियंत्रण हो गया था। और इस काल का इतिहास अभी भी अस्पष्ट है। क्लियर है? इस काल का इतिहास अभी भी अस्पष्ट है। अब इसके बाद क्या है? इसके बाद आप देखेंगे तो इसके बाद जो है गुप्त शासक की बात है। तो गुप्त शासक को बेहतर होगा कि हम लोग गुप्त शासक जो शासन है उसको कल पढ़ें। आप लोग को क्या लगता है कि आज पढ़ना चाहिए या कल? session कैसा लग रहा है आप लोगों को? session कैसा लग रहा है? चलिए, तो होमवर्क सीरीज में आप लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इसके जस्ट बाद एक होमवर्क सीरीज आती है साढ़े दस बजे, उसमें मैं आप लोगों को एकदम बेसिक से, कल पहला होमवर्क था आप लोगों के लिए, उसको अगर आप लोगों ने कंप्लीट कर लिया होगा तो फिर आज हम लोग उसके एक स्टेप आगे बढ़ जाएंगे। और एक स्टेप जैसे ही आगे बढ़ेंगे तो क्या होगा, पिछले वाले को रिवाइज करते हुए अगले वाले का स्टेप को आगे बढ़ेंगे। अगर आप उस होमवर्क सीरीज को भी फॉलो करेंगे, अगर उसको 80% भी फॉलो कर लिया तो एग्जाम, प्रीलिम्स एग्जाम से पहले तीन बार आपका रिवीजन पक्का है कि हो जाएगा।
ठीक है, तो ये हाँ बिल्कुल होमवर्क सीरीज जो है वो बिल्कुल फ्री है और तीन बार आपका रिवीजन आराम से हो जाएगा। तो उस चीज़ को आप पढ़िए। इसके जस्ट बाद हम लोग अनअकैडमी के जो बीपीएससी का चैनल है इसी में आप देखिएगा तो फ्री टारगेट बैच करके आ रहा है और फ्री टारगेट जो आ, सीरीज है, एक तरह से टारगेट है आपको कि भाई आपको डेली का डेली टारगेट सीरीज है, बेसिकली फ्री नहीं, डेली टारगेट सीरीज है। उसमें आपको बताया जाएगा कि आपको आज क्या पढ़ना है, मतलब आज रात में जो मैं दूंगा वह उसमें आपको कल क्या पढ़ना है इसकी जानकारी चाहिए होगी और ये मैं आपको बताऊंगा। ऐसे मैं इसमें जैसे कि पेज नंबर खोलकर बताता हूं भाई कि ये पेज नंबर से पढ़ना है, इस बुक से पढ़ना है, इस जैसे बिहार समग्र से पढ़ना है या फिर किससे पढ़ना है, किस टॉपिक को पढ़ना है, ये सब मैं आपको बताता हूं। उसका जो है समय अंतराल पर टेस्ट भी होता रहेगा। तो ये बेहतर विकल्प है अगर एक दिशाहीन तैयारी हो रही है तो हमारे साथ चलिए, तीन चार बार रिवीजन आपका हो जाएगा। एक्चुअली अभी क्लास है मेरी साढ़े दस बजे से ही, इसीलिए मुझे ये स्टॉप करना पड़ रहा है, नहीं तो मेरा क्या है, मैं तो एक ही दिन में, आप लोगों ने देखा होगा शायद छः घंटे की एक ही क्लास ली है मैंने, एक बार में ले ली है। तो वो घंट जो है क्लास लेना जो है वो कोई लंबा क्लास लेना कोई दिक्कत नहीं है। चलिए ये वादा रहा आप लोगों से कि कल जो है आप लोगों का मध्यकाल तक लेकर चले जाएंगे। ये आप लोगों से मेरा वादा है कि कल पूरा पूरी मध्यकाल तक लेकर चले जाएंगे। तो उसके लिए हम थोड़ा सा पहले आ जाएंगे और जो है कल मध्यकाल तक आप लोगों का लेकर चले जाएंगे। तो आप लोगों से थोड़ा सा क्षमा प्रार्थी है आज। आप लोग साढ़े नौ जो दस बजे का सीरीज है, डेली टारगेट सीरीज जिसको होमवर्क सीरीज कहते हैं, उसमें आप लोग आइए, उसमें बात करेंगे कि किस प्रकार से आप लोगों को डेली टारगेट फिक्स करना है। एक ही क्लास हुआ है, एकदम बेसिक से पहला चैप्टर बोला हूं, कल मात्र छः छः पेज ही पढ़ने बोला था। आप लोग आइए उस session में, जस्ट अभी स्टार्ट होगा दस मिनट के बाद। जब hello, welcome to Unacademy. Unacademy के इस यूट्यूब platform पर आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। लास्ट क्लास में हम लोगों ने Imtiyaz Ahmed सर की पुस्तक को कवर करना प्रारंभ किया था। दो क्लासेस ऑलरेडी प्राचीन बिहार के इतिहास की हो चुकी है, इसको जाकर आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं अगर ये आपका थर्ड क्लास है, क्योंकि फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास को देखने के बाद ही आप थर्ड क्लास को जब देखेंगे तो आपको कुछ बातें समझ में आएंगी, अन्यथा कोई बात समझ में नहीं भी आ सकती है। तो पहले फर्स्ट क्लास को देखिए, फिर सेकंड क्लास को देखिए और फिर थर्ड क्लास को देखिएगा, तब जो है चीजें यहां पर क्लियर होंगी। क्लियर है?
तो आज हम लोगों ने कल लास्ट में जहां पर हम लोगों ने छोड़ा था वहां से हम लोग स्टार्ट करते हैं session को। हम लोगों ने कल मौर्योत्तर काल में जो बिहार की स्थिति थी उसके बारे में समझा कि लेटर मौर्याज में क्या-क्या हुआ, कनिष्क के बारे में जाना कि कनिष्क के शासनकाल में चौथी बौद्ध संगति हुई कश्मीर के कुंडलवन में। कश्मीर जो कनिष्क है, जो कुषाण शासक कनिष्क है, काफी शक्तिशाली, काफी महत्वाकांक्षी शासक है। उसने आक्रमण किया पाटलिपुत्र पर और यहां से वो अश्वघोष को लेकर चला गया। इन सब सभी चीजों के बारे में कल हम लोगों ने पढ़ लिया था। आज के इस session में हम लोग गुप्तकालीन बिहार में थोड़ा सा आगे आएंगे और हम लोग गुप्तकालीन बिहार को पढ़ने का प्रयास करेंगे। तो देखिए, जहां तक गुप्तकालीन बिहार की बात है तो बिहार में गौरव का पुनरुद्धार जो मौर्योत्तर काल में थोड़ा सा डिग्रेड हो गया था, उसका पुनरुद्धार कब आपको देखने को मिलता है? तो उसका पुनरुद्धार गुप्त वंश के समय में देखने को आपको मिलता है, लगभग चौथी शताब्दी ईस्वी में। चौथी शताब्दी ईस्वी का मतलब क्या हुआ? Fourth century CE. Fourth century से सी का मतलब लगभग आप देखेंगे तो 300 301 से लेकर इधर आ जाइए 399 तक, इसको आप कहेंगे फोर्थ सेंचुरी सीई। गुप्त शासकों का उदय आधुनिक उत्तर प्रदेश के पूर्वी भाग में इलाहाबाद और बनारस के मध्यवर्ती क्षेत्रों में हुआ था। और हो सकता है कि कुषाणों के वो सामंत रहे हों उस टाइम पे। ऐसे Imtiyaz Ahmed सर की पुस्तक कहती है कि गुप्त साम्राज्य का जो मुख्य भाग था, मुख्य जो एरिया था, उनका जो उदय था वो उत्तर प्रदेश के पूर्वी भाग में, जिसमें आप समझ सकते हैं कि इलाहाबाद में और बनारस में हुआ, बनारस के मध्यवर्ती इलाकों में। और ऐसा माना जाता है कि वो कुषाण जब शासन था मौर्योत्तर काल में कुषाणों का, उस समय ये सामंत थे उनके, और सामंत के रूप में वह सत्ता संभाल रहे थे। इसमें से आप देखिएगा, इनमें से चंद्रगुप्त ने एक लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से विवाह किया। तो चंद्रगुप्त ने लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से विवाह किया। अगर आपसे कोई पूछेगा कि लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से विवाह किसने किया, तो आप कहिएगा चंद्रगुप्त ने। और इसके माध्यम से उसने अपने जो संबंध है अपने वो मजबूत करने का प्रयास किया। अपने जो भी लिच्छवी, चूंकि लिच्छवी की राजकुमारी थी तो लिच्छवियों के साथ संबंध मजबूत हो जाए ऐसा प्रयास चंद्रगुप्त ने किया है, क्योंकि उसने लिच्छवी राजकुमारी कुमारा देवी से विवाह किया। और इस कारण से आप देखिएगा तो ऑब्वियसली प्रतिष्ठा में भी वृद्धि हुई और उसकी शक्ति में भी आपको वृद्धि देखने को मिलेगी।
और बिहार के क्षेत्र पे भी उसका नियंत्रण बना, क्योंकि लिच्छवी आपको पता है, लिच्छवी गणराज्य तीन जो प्रमुख महाजनपद हैं वो बिहार में हैं। एक वज्जी, जिसको आप लिच्छवी गणराज्य भी कह सकते हैं, लिच्छवी महाजनपद भी, लिच्छवी संघ भी, दूसरा अंग और तीसरा मगध। तो लिच्छवी की राजकुमारी के साथ जब इसने विवाह किया चंद्रगुप्त ने, तो फिर आप देखेंगे कि चंद्रगुप्त की प्रतिष्ठा और शक्ति में वृद्धि हुई और इसका जो है जो बिहार के क्षेत्र पर भी प्रभाव पड़ने लगा, क्योंकि लिच्छवी बिहार का ही महाजनपद है, तो इस क्षेत्र पर भी प्रभाव पड़ने लगा। हालांकि इन लोगों का उदय, जो गुप्त वंश का उदय है, यह उत्तर प्रदेश के पूर्वी भाग, इलाहाबाद और बनारस के मध्य वाले इलाके में हुआ था, लेकिन लिच्छवी राजकुमारी से विवाह करने के बाद बिहार के क्षेत्र में भी उनका आगमन हुआ और वहां पर भी उनका प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। आप देखिएगा तो 320 ईस्वी में क्या हुआ, चंद्रगुप्त ने पाटलिपुत्र में महाराजा धीराज की उपाधि धारण की। तो ये चीजों आप लोगों को ध्यान में रखना है कि भाई चंद्रगुप्त जो गुप्त वंशीय शासक है, एक मौर्य भी हैं चंद्रगुप्त मौर्य, वो नहीं, ये गुप्त शासक है चंद्रगुप्त। चंद्रगुप्त ने पाटलिपुत्र में क्या किया है, पाटलिपुत्र में महाराजा धीराज की उपाधि धारण की है। और उसी ने आप देखेंगे तो किसका किसकी किसका जो है प्रचलन किया था, ध्यान दीजिएगा, गुप्त संवत का। गुप्त संवत का प्रचलन इसी के द्वारा किया गया है। इससे किसका नाम जुड़ा हुआ है, इससे चंद्रगुप्त का नाम जुड़ा हुआ है। ये बात आप लोगों को याद रखनी है, इससे चंद्रगुप्त का नाम जुड़ा हुआ है। तो ये परीक्षा में साम, सामान्य तौर पर, आम तौर पर इस तरह का जो सवाल है वो परीक्षा में पूछा जा सकता है। आप देखिएगा तो चंद्रगुप्त की मृत्यु के बाद कौन शासक बनता है, शासक बनता है समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त। हालांकि गुप्त वंश के इतिहास में इसके पहले भी शासक हैं, लेकिन Imtiyaz Ahmed सर की पुस्तक चंद्रगुप्त से ही स्टार्ट कर रही है चीजों को, ठीक है। तो चंद्रगुप्त की मृत्यु के बाद उसका पुत्र समुद्रगुप्त 335 से लेकर 375 ईस्वी तक वह शासक बना रहता है। चंद्रगुप्त जो है, चंद्रगुप्त की मृत्यु के बाद समुद्रगुप्त सत्तारूढ़ कब होता है? सत्तारूढ़ होता है 335 ईस्वी में, 335, 335 सीई में, ठीक है, वो सत्ता पर आता है। उसके बाद आप देखेंगे तो वह एक महान विजेता था जिसने गुप्त साम्राज्य का विस्तार लगभग भारतीय उपमहाद्वीप, समस्त उपमहाद्वीप में उसने कर दिया। तो इस हिसाब से समझ सकते हैं कि यह एक शक्तिशाली, महत्वाकांक्षी और काफी योग्य शासक था जिसका नाम है समुद्रगुप्त। इतिहासकार विंसेंट स्मिथ ने विंसेंट स्मिथ, जिसको आप वी स्मिथ कहते हैं, इतिहासकार विंसेंट स्मिथ ने समुद्रगुप्त को भारत का क्या कहा है? नेपोलियन, भारत का नेपोलियन भी कहा है। हालांकि होना क्या चाहिए था, जो नेपोलियन है उसको भारत का, फ्रांस का समुद्रगुप्त कहना था हमें, क्योंकि भाई ये पहले हैं और नेपोलियन बाद में है। ठीक है, अब उल्टा कहा जा रहा है यहां पर, क्योंकि इतिहासकार है, आप समझ ही रहे हैं, विंसेंट स्मिथ नाम से ही समझ रहे हैं कि किधर के इतिहासकार होंगे। हालांकि कहना चाहिए था कि जो नेपोलियन है वह भारत का, मतलब वह नेपोलियन जो है वह फ्रांस का समुद्रगुप्त जैसा है, लेकिन यहां पर उल्टा बात हो गया। यहां कहा जा रहा है कि समुद्रगुप्त जो है वह भारत का नेपोलियन है, क्योंकि नेपोलियन ने भी अपने साम्राज्य का विस्तार काफी अच्छे ढंग से किया था, तो इसीलिए समुद्रगुप्त ने भी वही काम किया, तो इसीलिए उसको भारत का हम लोग नेपोलियन कहते हैं, इतिहासकार विंसेंट स्मिथ। ठीक है, अब बोला गया इतिहासकार के द्वारा तो अब उसमें कुछ परिवर्तन तो नहीं किया जा सकता, लेकिन हम लोगों को सोच रखनी चाहिए। जैसे देखिए, बिस्मार्क की तुलना आप करते हैं जर्मनी के एकीकरण से, जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क ने भूमिका निभाई, उसकी आप बात करते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल से, तो कुछ समझ में आता है क्योंकि बिस्मार्क जो है वो पहले थे और वल्लभ भाई पटेल बाद में थे। लेकिन यहां की बात समझ में नहीं आती, यहां पर समुद्रगुप्त पहले हैं और जो नेपोलियन है वह बाद में है, उसका जो समय काल है वह बाद का है। क्लियर है, वह फ्रांस की क्रांति के समय है, जब 1780 से मतलब आप देखेंगे 85 से लेकर 1800 ईस्वी में उसका आपको पीरियड दिखेगा। ठीक है, तो इन्हें भारत का आप क्या कहते हैं, इन्हें भारत का आप नेपोलियन भी कहते हैं। क्लियर है, इन्हें भारत का आप नेपोलियन भी कहते हैं। चलिए, अब अगर आप देखिएगा तो आपको पता चलेगा एक महत्वपूर्ण यहां पर सवाल है और इस सवाल को आपको समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि सवाल ये है एक्चुअली में कि भाई जो परीक्षा में पूछा जा सकता है कि भारत का नेपोलियन कौन है, तो आप समुद्रगुप्त का नाम याद रखिएगा। मैं इसको बार-बार इसलिए दोहरा रहा हूं क्योंकि ये परीक्षा में पूछा जा सकता है। अगर नहीं, अगर नहीं पूछा जाता तो मैं तो इसको दोहराता ही नहीं, लेकिन बार-बार ये इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि परीक्षा में पूछा जा सकता है, क्या पता इस बार ही पूछ ले, तो इसीलिए ध्यान दीजिएगा, ये समुद्रगुप्त है। ठीक है, उसके बाद आप देखेंगे तो इसके अभियानों की चर्चा, मींस समुद्रगुप्त के अभियान, कौन से अभियान, जो विजय अभियान है, जो जीतने की अभियान है, उसकी चर्चा हरिसेन द्वारा रचित प्रयाग प्रशस्ति में मिलती है। हरिसेन के द्वारा रचित प्रयाग प्रशस्ति में मिलती है, मींस हरिसेन के द्वारा रचित प्रयाग प्रशस्ति में मिलती है। आप देखेंगे तो यहां पर आपको दिखेगा कि हरिसेन के द्वारा रचित प्रयाग प्रशस्ति। ठीक है, अब देखिए आपको जो यहां पर इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपसे सवाल पूछ सकता है कि प्रयाग प्रशस्ति के रचयिता कौन है, तो आप कहिएगा हरिसेन है। इसमें किनका वर्णन मिलता है, तो एक नाम तो आपको यहां सीधा ही दिख रहा है कि समुद्रगुप्त का वर्णन आपको प्रयाग प्रशस्ति में मिलता है। ठीक है, आप देखेंगे तो समुद्रगुप्त के बारे में जब आप जानेंगे तो आपको पता चलेगा जो गंगा जमुना का जो क्षेत्र है, दोआब का जो क्षेत्र है, दो नदियों के बीच का क्षेत्र, गंगा और यमुना के बीच का क्षेत्र, वहां पर इसने शासकों को पराजित करके उनके राज्यों को अपने साम्राज्य में मिला लिया। तो सबसे पहले गंगा और यमुना के बीच के जो जो भी क्षेत्र थे उसमें जो भी शासक थे, जो भी राजा थे, उनको पराजित करके समुद्रगुप्त ने सबसे पहले तो अपने साम्राज्य में मिला लिया। उसके बाद बचे कौन? पंजाब, इधर असम, नेपाल, बंगाल, इन सब सभी क्षेत्रों पर उसने आक्रमण किया और इस पर अपनी सत्ता स्थापित की, इस पर अपनी सत्ता स्थापित की, इन पर अपना प्रभुत्व जमाया। ठीक है, अब आप देखिएगा कि उसने विंध्य पर्वतमाला के क्षेत्र में जो आटविक राज्य थे, इतना आटविक राज्य के बारे में आपको जानने की आवश्यकता नहीं है। तो विंध्य पर्वतमाला के क्षेत्र में भी जो राजवंश थे, जो राजाएं थे मध्य भाग में भारत के, वहां पर भी इसने प्रभाव जमाने का प्रयास किया काफी अच्छे ढंग से। इसके बाद उसका अगला अगला अभियान किधर हुआ? दक्षिणापथ, दक्षिण की तरफ, जिसकी राजधानी कहाँ थी दक्षिणापथ की? मौर्य काल में आप पढ़ेंगे कि उसकी जो राजधानी है दक्षिणापथ की, वो कहाँ है? दक्षिणापथ की राजधानी है सुवर्णगिरी में। तो वहां पर भी इसने अपना अगला अभियान स्टार्ट किया, अपना अगला अभियान प्रारंभ किया। तो देखिए उत्तर में आपने देख लिया कि उत्तर में गंगा यमुना के दोआब क्षेत्र, उसके बाद आपने देखा कि पंजाब का क्षेत्र, असम का क्षेत्र, नेपाल का क्षेत्र और बंगाल का क्षेत्र। मतलब एक तो भारत के आप अभी का फिलहाल आप देखेंगे तो उत्तर पश्चिमी इलाका पे भी इसने अटैक मार दिया। एक आप देखेंगे तो भारत के पूर्वी जो इलाका है उस पर भी कर दिया, इवन नेपाल में भी कर दिया, असम में कर दिया, बंगाल में कर दिया, मध्य भारत में कर दिया, विंध्य पर्वतमाला के क्षेत्रों में कर दिया। तो देखिए कितने बड़े तरीके से इस साम्राज्य को फैलाने का प्रयास कर रहा है। उत्तर साइड में, उत्तर भारत में वर्तमान भी अगर देखेंगे तो उत्तर भारत में तो लगभग सभी जगहों पर अपना सत्ता स्थापित कर लिया है, प्रमुख जगहों पर। उसके बाद दक्षिण पथ में चला गया, दक्षिण भारत में। अब यहां देखिएगा उसने तमिलनाडु के क्षेत्र तक लगभग बारह राज्यों को पराजित कर अपनी संप्रभुता स्थापित की। अब सोचिए तमिलनाडु के क्षेत्र तक वो पहुंच गया, दक्षिणापथ में जब गया तो तमिलनाडु के क्षेत्र तक वहां पर वो पहुंच गया। तो आप सोचिए उत्तर भारत और दक्षिण भारत दोनों साइड में इसने जो है अपना स्थाप, जो प्रभुत्व जो है वो जमा लिया, जिसके कारण क्या माना जाता है, जिसके कारण यह माना जाता है कि समस्त उपमहाद्वीप में इसने गुप्त साम्राज्य का विस्तार कर दिया और यही कारण है कि इसको भारत का नेपोलियन कहा जाता है। अगर आपसे कोई पूछ ले कि भारत का नेपोलियन क्यों कहा जाता है, तो आप एक लाइन तो यह बोल देंगे कि भाई इसने पूरे उपमहाद्वीप में अपनी सत्ता का विस्तार किया, ये बिल्कुल सही बात है, लेकिन कुछ फैक्ट भी बताना पड़ेगा। कुछ फैक्ट भी आपको बताना पड़ेगा कि भाई गंगा जमुना का दोआब क्षेत्र, बंगाल का क्षेत्र इत्यादि को इसने जीत लिया। मीन्स उत्तर भारत के कुछ क्षेत्रों को बता दीजिएगा। और बहुत बढ़िया तरीका ये होगा कि इसको मैप में दिखा दीजिएगा कि इधर वाला क्षेत्र, इधर वाला क्षेत्र, दक्षिण में तमिलनाडु का क्षेत्र, ये सब सभी क्षेत्रों पर इसने अपना उत्तर पश्चिमी प्रांत का क्षेत्र, पंजाब का क्षेत्र, एक तरह से क्या बोलते हैं, स्केच, रफ स्केच बना करके आप दिखा सकते हैं। रफ स्केच बना करके दिखाएंगे, थोड़ा सा डायरेक्शन अगर सही रहेगा तो उसको एग्जामिनर सही मानता है, क्योंकि उसको पता है कि यहाँ पर जो लोग आए हैं वो एसडीएम बनने आए हैं, चित्रकार बनने नहीं आए हैं। तो अगर आप रफ स्केच में भी दिखा देंगे कि उत्तर पश्चिम, पता चला उत्तर पश्चिम का क्षेत्र आप यहां दिखाएंगे तो नहीं चलेगा, ठीक है, इधर आसपास दिखा देंगे तो सामान्य तौर पर वो समझ जाता है कि भाई स्केच में इसको आइडिया है कि भाई कौन सा डायरेक्शन पे कौन सा क्षेत्र है, ठीक है। इसके बाद देखेंगे तो इसने शक और कुषाणों को भी पराजित किया। शक और कुषाणों, जो कुषाण शासक हैं उनको भी पराजित किया। ये लोग कहां पर थे? ये लोग पश्चिम, पश्चिम भारत, अभी वर्तमान का अगर सोचा जाए उस समय तो पश्चिमी उपमहाद्वीप और पश्चिमोत्तर भारत दोनों साइड में ये लोग थे। तो शक और कुषाण दोनों को इसने क्या किया? दोनों को इसने पराजित किया। और उसके बाद आप देखेंगे तो उसका बना उत्तराधिकारी कौन? चंद्रगुप्त द्वितीय। उसका उत्तराधिकारी कौन है? चंद्रगुप्त द्वितीय। इसने क्या किया? इसने सौराष्ट्र और मालवा के समृद्ध क्षेत्र को जीतकर गुप्त साम्राज्य में मिला लिया। अब उसका उत्तराधिकारी आता है तो जो भी बचा खुचा काम है उसको उसका जो उत्तराधिकारी है वह पूरा कर देता है। यहां तक होपफुली कोई डाउट नहीं होगा, हालांकि मैं कमेंट तो देख नहीं पा रहा हूं, लेकिन उम्मीद है कि कोई डाउट नहीं होगा। ठीक है, उम्मीद है कि कोई डाउट नहीं होगा। चलिए चलिए तो क्या है, बिल्कुल चलिए तो क्या है, यहां पर देख रहे हैं कि उसने क्या किया, उसने सौराष्ट्र और मालवा के समृद्ध क्षेत्रों पर भी अपना जो है प्रभुत्व स्थापित कर लिया। सौराष्ट्र का क्षेत्र आप किसको मानते हैं? सौराष्ट्र का क्षेत्र जो गुजरात का इलाका है, और मालवा का क्षेत्र तो आपको पता है कि मिडिल भारत में है, मध्य भारत में। तो मालवा के समृद्ध क्षेत्रों को जीतकर उसने गुप्त साम्राज्य में मिलाया। उसने जो पश्चिमी दक्कन के वाकटक शासक हैं, वाकटक शासक जो दक्कन के क्षेत्र में थे, उनके साथ भी वैवाहिक संबंध स्थापित कर लिए। तो उसका बेटा भी उससे एक कदम आगे ही निकल रहा है। वो क्या कर रहा है, वो क्षेत्र को विजित भी कर रहा है, साथ ही वैवाहिक संबंध भी स्थापित कर रहा है। तो वाकटक शासकों के साथ, पश्चिमी दक, दक्कन के वाकटक शासकों के साथ आप देखेंगे तो वैवाहिक संबंध स्थापित कर लिए। कैसे? तो उसने अपनी जो पुत्री थी जिसका नाम था प्रभा देवी, उसकी पुत्री थी प्रभा देवी, जो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य को काठियावाड़ अभियान में सहयोग भी करती है, गुजरात के काठियावाड़ अभियान में। तो प्रभावती देवी जो है उसका विवाह किसके साथ, किसके यहां कर दिया? वाकटक शासकों के यहां, वाकटक शासकों के यहां, ठीक है। और अपनी पुत्री का विवाह कर दिया। ये यहां पर भी लिखा हुआ है कि अपनी पुत्री प्रभा देवी का विवाह उसने वाटक वाकटक वंश में किया। और शकों पर, चूंकि मैंने आपको पहले ही बताया कि शकों पर जो पश्चिम और उत्तर पश्चिम इलाके में थे भारत के, उसने वहां पर क्या किया, उसने वहां पर शकों पर भी नियंत्रण बनाए रखने का प्रयास किया और अपनी जो स्थिति है उसको समृद्ध की। चंद्रगुप्त मौर्य का शासनकाल 375 से लेकर 412 ईस्वी है और आप देखेंगे तो इसे विक्रमादित्य भी कहा जाता है, विक्रमादित्य चंद्रगुप्त द्वितीय को। क्लियर है? चंद्रगुप्त द्वितीय या फिर विक्रमादित्य के काल में ही एक चीनी यात्री फाहियान भी आता है। इसके बारे में हम लोग बात करेंगे Imtiyaz Ahmed सर की पुस्तक में, जहां पर हम लोग ये बात करेंगे कि कौन-कौन से यात्री आए थे, तो उस समय हम लोग इसको समझने का प्रयास करेंगे। उसके बाद देखेंगे तो चंद्रगुप्त के जो उत्तराधिकारी हैं उनको विदेशी आक्रमणों का सामना करना पड़ा है, जैसे स्कंदगुप्त वगैरह, उनको विदेशी जो यात्री मैं कह रहा हूं, विदेशी शासकों के आक्रमण का सामना करना पड़ा है। और हूणों का आक्रमण आप देखेंगे तो उत्तर पश्चिम इलाका में, उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में आपको दिखेगा कि हूणों का आक्रमण होता है। इनके समय पे, इनके समय में हूणों का आक्रमण होता है। जो चंद्रगुप्त द्वितीय हैं उनके उत्तराधिकारी जो हैं जैसे स्कंदगुप्त, उनके समय में हूणों का आक्रमण होता है। और चंद्रगुप्त के बाद जो उत्तराधिकारी आए स्कंदगुप्त, इन्होंने हूण को नियंत्रित करने का प्रयास किया, काफी नियंत्रण में रहे इनके समय पे।
चार सौ छप्पन से लेकर चार सौ छिहत्तर ईस्वी तक स्कंदगुप्त का शासन रहा और यह काफी नियंत्रण में रहे ये हून। जो उत्तर पश्चिम जो इलाका है यहां पर, यहां पर अनेक आक्रमण हूनों के द्वारा किया गया, विदेशी थे। लेकिन बाद में जब स्कंदगुप्त की जब शासनकाल समाप्त हो जाता है उसके बाद, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद जो है वो स्थिति वास्तव में डमाडोल बन जाती है, ठीक है। और गुप्त जो शासक हैं उनके जो विजित क्षेत्र हैं उन पर अधिकार करते हैं ये हून लोग, ठीक है। ये हूनों के द्वारा उन पर अधिकार स्टार्ट हो जाता है। आप देखेंगे तो जो एक चंद, एक शासक है जिसका नाम है बुद्धगुप्त, बुद्धगुप्त के शासनकाल में चार सौ छिहत्तर से चार सौ छियानवे ईस्वी में के अंत तक ये जो गुप्त साम्राज्य है यह काफी विखंडित हो गया। तो आप मान सकते हैं कि गुप्तों के पतन में एक जो जिम्मेवार पक्ष है वो कौन है गुप्तों के गुप्त साम्राज्य के पतन में, वह है हूनों का आक्रमण, वह है हूनों का आक्रमण, ठीक है। ये चलिए, ये आधा ब्लैक क्यों है, हूनों का आक्रमण, ठीक है, चलिए कोई बात नहीं। तो हूनों का आक्रमण ये बहुत जिम्मेदार वाला पक्ष है जिसको आपको समझना पड़ेगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट भी है ये कि भाई गुप्तों का पतन क्यों हुआ। उसके बाद आप देखेंगे तो बाद में जो एक हून शासक है जिसका नाम क्या है, मिहिर कुल, मिहिर कुल, मिहिर कुल ने भी पाटलिपुत्र पर चढ़ाई कर दी और नरसिंह गुप्त बालादि-, बालादित्य, ये भी क्या है, गुप्त शासक हैं जिनका नाम है नरसिंह गुप्त बालादित्य। बालादित्य को पराजित किया और उसे कहां भेज दिया, पराजित करके जो नरसिंह गुप्त बालादित्य है वह बंगाल पलायित कर गया, बंगाल तक उसे खदेड़ दिया। और इसी काल में मालवा के शासक यशोवर्मन ने, आप देखेंगे जो मध्य भारत के शासक हैं यशोवर्मन, उन्होंने हूनों के साथ संघर्ष किया और गुप्त शासकों की सत्ता को भी चुनौती दी। तो यहां पर हून जो हैं ये काफी परेशान कर रहे हैं। एक तरफ तो उन्होंने गुप्त शासक जो नरसिंह गुप्त बालादित्य हैं उनको बंगाल खदेड़ दिया, दूसरी तरफ आप देखेंगे तो मध्य भारत के जो शासक हैं यशोवर्मन, उनके साथ भी हूनों का संघर्ष जारी रहता है। और इस जो और यशोवर्मन ने उनके साथ तो संघर्ष किया ही, साथ ही साथ गुप्त शासकों को भी चुनौती दी, क्योंकि गुप्त शासक कैसे हो रहे थे, धीरे-धीरे कमजोर हो रहे थे। एक तरफ तो हूनों का जो आक्रमण है उनको परेशान कर रहा था और साथ ही साथ जो राजा थे वो उतने योग्य और महत्वाकांक्षी नहीं थे जो हूनों का सामना कर पाते।
उसके बाद देखिएगा तो छठी शताब्दी के मध्य तक मगध के क्षेत्र पर परवर्ती गुप्त वंश का नियंत्रण रहा, जबकि पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार के कुछ क्षेत्र पर मौखरी वंश का नियंत्रण स्थापित हो गया था। हालांकि परवर्ती गुप्त वंश के बारे में यह कहा जाता है कि इनका गुप्त वंश के जो ये मेन गुप्त वंश है इनके साथ क्या संबंध है, इस पर अभी इतिहास मौन है, इस पर अभी इतिहास शांत है। लेकिन आप देखेंगे तो उत्तर प्रदेश और बिहार के कुछ क्षेत्र में मौखरी वंश का की जो सत्ता है वो स्थापित हो गई है। ये गुप्त शासन के समय ही ऐसा हुआ है। तो मौखरी वंश का नाम भी आप लोगों को याद रखना है, मौखरी वंश। तो मौर्य साम्राज्य के पतन के उपरांत, पतन के बाद लगभग पांच शताब्दियों के अंतराल पर आप देखेंगे गुप्त शासकों ने पुनः भारत में एक विशाल साम्राज्य का पुनर्गठन किया था। क्योंकि मौर्योत्तर काल जो है उसमें आप देख रहे हैं कि स्थिति डमाडोल थी, लेकिन फिर बाद में वही कह रहा है कि पांच शताब्दियों के अंतराल पर, मीन्स मौर्यों के पतन के पांच शताब्दियों के बाद फिर क्या हुआ, पांच शताब्दियों के अंतराल पर आप देखेंगे तो गुप्त शासकों ने पुनः भारत में एक विशाल साम्राज्य का पुनर्गठन किया। मौर्य जो साम्राज्य है वह आपको दिखा कि एक सौ पचासी ईसा पूर्व में उसको समाप्त कर दिया। किसने? पुष्यमित्र शुंग ने। और पुष्यमित्र शुंग को किसको पराजित किया? बृहद्रथ को। तो एक सौ चौरासी ईसा पूर्व की बात है और ये फिर बाद में आते हैं आपको चौथी शताब्दी ईस्वी में, तो लगभग पांच शताब्दियों का अंतराल है। तो इसके बाद गुप्त शासकों ने पुनः भारत में एक विशाल साम्राज्य का पुनर्गठन किया, मगर उनकी साम्राज्य मौर्यों की भांति केंद्रीकृत नहीं था। आपने देखा, कल पढ़ाया था मैं कि मौर्यों का साम्राज्य कैसा था, केंद्रीकृत था। सम्राट जो है सबसे प्रमुख भूमिका अदा करता था। केंद्रीकृत होने के कारण नियंत्रण जो था वो आसान था, साथ ही साथ प्रशासन कठोर था, न्यायिक व्यवस्था कठोर थी, कर राजस्व का संग्रहण का तरीका कठोर था, लोगों का रजिस्ट्रेशन भी होता था। ये आपने कल मौर्यों के बारे में पढ़ा। लेकिन कह रहे हैं यहां पर कि गुप्त जो साम्राज्य है, गुप्त साम्राज्य केंद्रीकृत नहीं था। और इसमें क्या थी, इसमें जो अधीनस्थ शासक होते हैं, जैसे मान लो कि मैं एक सम्राट हूं तो मेरे अधीन में कुछ कुछ शासक हैं, तो अधीनस्थ शासक उनको कहा जाएगा। वो कुछ कुछ क्षेत्रों को देख रहे हैं, अपने अपने क्षेत्रों को, इनको अधीनस्थ शासक कहा जाएगा। उसी प्रकार से आप सामंतों को भी समझ सकते हैं, उनके पास भी जो है कुछ क्षेत्र का जो है अधिकार होता था। तो यहां पर अधीनस्थ शासक और सामंत, इनका जो है आपको बोलबाला अधिक दिखेगा। अब जब अधीनस्थ शासक शासक है, सामंत है, तो सम्राट की भूमिका हालांकि होती है, लेकिन वह कमजोर हो जाती है। एक तरह से केंद्रीकृत जो पक्ष है उसका अभाव आपको देखने को मिलता है। ठीक है, और सबसे बड़ी बात है कि अधीनस्थ शासक और जो सामंत हैं वो शक्तिशाली भी थे। अभी मान लेते हैं कि राज्य सरकार ज्यादा शक्तिशाली हो जाए केंद्र सरकार से, तो आप समझ ही रहे हैं कि जब राज्य सरकार ज्यादा शक्तिशाली हो जाएगा केंद्र सरकार से, तो हम लोग ये बात कह सकते हैं ना कि केंद्रीय प्रशासन दुर्बल हो गया, ठीक है, और केंद्रीय प्रशासन कमजोर है। और जैसे ही जैसे ये कमजोर होता चला जाएगा केंद्रीय प्रशासन, वैसे ही क्या होगा, जो अधीनस्थ शासक हैं और जो इधर से सामंत हैं, इनकी भूमिका जो है वो स्पष्ट रूप से दिखने लगेगी। और ये क्या करेंगे, ये गुप्त वंश को चुनौती देने लगेंगे। अभी मान लेते हैं सेंटर कमजोर हो जाए तो राज्य जो है वो केंद्र को चुनौती देने लगेंगे। तो वैसा ही किया, जो इनके साम्राज्य में आप देखेंगे जो छोटे-छोटे शासक हैं, जो छोटे-छोटे अधीनस्थ शासक हैं, जो छोटे-छोटे सामंत हैं, जिनके पास कुछ विशेष क्षेत्रों का अधिकार है, वो लोग क्या करते हैं, ये लोग ये लोग क्या करते हैं, जैसे ही गुप्त साम्राज्य जो है वो कमजोर होना शुरू होता है तो इन लोगों की भूमिका दिखने लगती है। ये लोग गुप्त वंश को चुनौती देने लगते हैं, गुप्त शासकों की सत्ता को चुनौती देने लगते हैं और अपना एक स्वतंत्र अस्तित्व स्थापित करने का प्रयास करते हैं, अपना एक स्वतंत्र अस्तित्व स्थापित करने का प्रयास करते हैं, ठीक है। और इसके बाद देखेंगे तो एक तो हूणों का आक्रमण भी हो गया, दूसरा आर्थिक संकट की समस्या, सैन्य बल की कमजोरी, ये सब कुछ ऐसे चीज फैक्टर थे जो गुप्त साम्राज्य के पतन में महत्वपूर्ण भूमिका निभा कर निभाते हैं। अब देखेंगे तो गुप्त काल में थोड़ी सी कला की बात कर लेते हैं, सांस्कृतिक उनके जीवन की बात कर लेते हैं, थोड़ा सा अन्य पक्षों को देख लेते हैं जो सांस्कृतिक पक्ष है उनको। होपफुली अभी कोई डाउट तो नहीं होगा। फास्ट पढ़ के कहाँ जाएंगे, कहीं ट्रेन व्रेन थोड़े पकड़ना है, आराम से पढ़िए, तब आराम से एक बार पढ़ लेंगे, तब दो का स्पीड में देखेंगे तो काम चल जाएगा। अब क्या है कि अब तेजी से पढ़ाएंगे तो जो बच्चे अभी नए हैं, जो बिगनर हैं, उनको दिक्कत होगी। तो जब जब एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा, फिर लाइन टू लाइन पढ़ लीजिएगा, फिर मेरे आपके पास तो ऑप्शन है यूट्यूब में जैसे ही स्ट्रीमिंग ऑफ होगा आप मेरा स्पीड को चार करके देख लीजिए, मतलब चार तो नहीं होता, दो करके देख लीजिए, आराम से एक बार समझ लीजिए, उसके बाद आराम आराम से चलिए, ठीक है। परीक्षा आराम का ही नाम है, एक बार में डेढ़ सौ क्वेश्चन को एक बार में थोड़े टिक मार देते हैं, धीरे धीरे करके टिक मारते हैं, एक क्वेश्चन को सोचते हैं फिर दूसरे क्वेश्चन पे जाते हैं तब टिक मारते हैं। तो वहां पर अगर आप एक घंटे में टिक मार दीजिएगा और उससे अगर नहीं निकला एग्जाम तो कोई फायदा नहीं है। आप दो घंटे का लास्ट का एक घंटा छप्पन मिनट तक टिक मारते रह गए और एग्जाम निकल गया, वो ज्यादा वैल्यू आपके लिए रखेगा। हालांकि चलिए बहरहाल इधर आते हैं, उसके बाद देखेंगे तो गुप्त काल विद्या गुप्त काल विद्या, कला और सांस्कृतिक, ये तीनों जीवन में उत्कृष्ट उपलब्धियों का युग माना जाता है। गुप्त काल राजनैतिक शांति, सुदृढ़ता, आर्थिक समृद्धि, सांस्कृतिक विकास, इस काल के कारण इस काल को हम लोग क्या कहते हैं? प्राचीन भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहते हैं। बहुत लोग ये मानते हैं सोना ज्यादा होता था, नहीं, यहाँ पर सांस्कृतिक कला, सांस्कृतिक जो आर्थिक समृद्धि, सांस्कृतिक रा-, मतलब राजनीतिक शांति, सुदृढ़ता, विकास, संस्कृति का विकास, कला का विकास, इन सब कारण के कारण क्या है, इस काल को हम लोग भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग भी कहते हैं। लेकिन बहुत इतिहासकार इसको अतिशयोक्तिपूर्ण मानते हैं, मानते हैं कि ज्यादा बढ़ा चढ़ा के बोला जा रहा है, ठीक है। लेकिन यहां पर कहा जाता है कि कला और सांस्कृतिक क्षेत्र में इस काल में प्रगति हुई, लेकिन इसका जो प्रभाव है वो काफी सीमित था। क्यों? क्योंकि इसका प्रभाव केवल शासक वर्ग तक ही सीमित था। कहने का मतलब है कि केवल शासकों के द्वारा ही इस कला और संस्कृति को बढ़ावा दे जा, दिए जाने का प्रयास हुआ, तो शासक वर्ग तक ही सीमित था, ठीक है। जनसाधारण की स्थिति जो है वो सुखद नहीं थी, लोगों की स्थिति सुखद नहीं थी। इस प्रगति का केंद्र राजधानी और उससे संबद्ध क्षेत्र थे और साम्राज्य के अधिकांश, अधिकांश क्षेत्रों में इसका प्रभाव प्रकट नहीं हुआ। मतलब कहने का मतलब है कि जो विकास हुआ, जो भी सांस्कृतिक हो, कला का विकास हो, ये सब क्या है, ये सब मान लेते हैं कि, कि प्रधानमंत्री जी हैं, मान लेते हैं मोदी जी, इनके इर्द गिर्द हुआ, दिल्ली में हुआ, नोएडा में हो गया, यूपी में हो गया, लेकिन दूर दराज के क्षेत्रों में जो शासक के प्रभाव से थोड़े से दूर थे, वहां पर इसका प्रभाव दिखने को कम मिलता है। फिर भी बिहार के इतिहास के संदर्भ में यह एक गौरवशाली अध्याय था। इस काल में विख्यात विद्वानों में नाम याद रखिएगा, वराह मिहिर हैं, वराह मिहिर हैं, आर्यभट्ट हैं, ब्रह्मगुप्त हैं इत्यादि के नाम काफी महत्वपूर्ण हैं। आपसे पूछ देगा कि इनका संबंध किन कालों से है, तो इसलिए नाम याद रखना बहुत जरूरी है। वराह मिहिर, आर्यभट्ट और ब्रह्मगुप्त का नाम जो है इस काल में महत्वपूर्ण है, क्योंकि इन लोगों का आपको पता है, इन लोगों का रोल गणित के क्षेत्र में, खगोल शास्त्र, एस्ट्रोनॉमी के क्षेत्र में, फिलॉसफी के क्षेत्र में काफी महत्वपूर्ण है और अविस्मरणीय है। गुप्त काल में ही आप देखेंगे तो नालंदा महाविहार की स्थापना हुई थी और इसके संस्थापक कुमार गुप्त माने जाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, बीपीएससी के लिए तो काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नालंदा बिहार कहाँ है? बिहार के नालंदा में। तो इसके संस्थापक कौन है भाई? कुमार गुप्त। कुमार गुप्त इसके संस्थापक हैं और माना जाता है कि लगभग 450 ईस्वी में इन्होंने इसकी स्थापना की थी। हालांकि उनका शासनकाल 414 से लेकर 455 ईस्वी है।
तो कुमारगुप्त ने इसकी स्थापना की। जो ये नालंदा महाविहार है, इसको ऑक्सफोर्ड ऑफ महायाना भी कहा जाता था। महायान बौद्ध धर्म का एक संप्रदाय है, तो महायान भी कहा जाता था, ऑक्सफोर्ड उसका, ठीक है। कालांतर में यह विद्या का एक प्रमुख केंद्र बना, जहां पर बहुत बड़ी मात्रा में विदेशी जो विद्यार्थी हैं वो भी आते थे। ऐसा माना जाता था कि यह विश्व का पहला अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय है। बहुत लोगों ने इस बात को जो है कहा है। इसकी जो नालंदा महाविहार की जो खोज है वो कनिंघम जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं, जो पुरातात्विक विद हैं, उन्होंने 1915-16 में किया है और इस क्षेत्र की पहचान नालंदा महाविहार के रूप में की है। तो आप कहिएगा कि भाई ऐसा क्या हो गया कि नालंदा महाविहार को पहचान भी नहीं पा रहे थे? तो इसलिए क्योंकि इसको मध्यकाल जब आइएगा, पूर्व मध्यकाल और मध्यकाल, इसमें एक तुर्क शासक है बख्तियार खिलजी, वो इसको तहस नहस कर देता है नालंदा महाविहार को। इस काल में संस्कृत भाषा की अत्यधिक प्रगति हुई। आप देखेंगे तो बौद्धों के काल में जो स्थानीय लोगों को समझ आता था वह भाषा की प्रगति होती थी। बौद्ध और जैनों के काल में प्राकृत और पाली में ये लोग उपदेश वगैरह दिया करते थे, लेकिन गुप्त काल में संस्कृत भाषा की प्रगति हुई। कालिदास ने अनेक नाटकों की रचना की जो तत्कालीन समाज, आर, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक जीवन की जानकारी देते हैं। इस काल में भगवत परंपरा, भगवत परंपरा एक शैव परंपरा है, एक एक शैव परंपरा है मतलब शिव से, एक भागवत परंपरा है जो विष्णु से संबंधित है। तो इस काल में भागवत परंपरा का भी विकास हुआ और हिंदू धर्म का वर्तमान स्वरूप मुख्यतः इसी काल में विकसित हुआ है। क्लियर है? इस काल की महत्वपूर्ण उपलब्धियों में आप देखेंगे तो बोध गया का, बोध गया का महाबोधि मंदिर, हालांकि महाबोधि मंदिर के कुछ मंदिर अशोक के काल के भी हैं, लेकिन अगर आपसे परीक्षा में पूछे तो आप इसमें गुप्त वंश ही टिक करिएगा। हालांकि कुछ मंदिर जो हैं वो अशोक के काल के भी हैं, लेकिन परीक्षा के दृष्टिकोण से आपको यही टिक करना है, गुप्त काल। ठीक है। नालंदा महाविहार, ये दोनों मैंने आपको बता ही दिया। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में मैंने आपको बताया चीनी यात्री फाहियान भारत आया है और उसने 405 से 411 ईस्वी के बीच भारत का भ्रमण किया है। यह आपको कहीं-कहीं पर मिलेगा कि 399 ईस्वी से लेकर 411 ईस्वी तक उन्होंने भारत का भ्रमण किया है। लेकिन imtiyaz ahmad सर की जो फैक्ट है, भाई आप बीपीएससी दे रहे हैं तो इनके फैक्ट को याद रखिए। 405 ईस्वी से 411 ईस्वी तक के बीच इन्होंने भारत का भ्रमण किया और ऐसा माना जाता है कि इन्होंने भारत का जब भ्रमण किया तो 3 साल तक यह पाटलिपुत्र में रहा है। ठीक है, और पाटलिपुत्र के बारे में तो बड़ा बढ़िया बात कहता है, आप लोग वहां पर वहीं के हैं, तो कहता है कि इस जो शहर, इस नगर का जो निर्माण है ये मनुष्यों ने नहीं, किसका किसने किया है? देवताओं ने किया है। यहाँ के भव्य अट्टालिकाओं के संबंध में यहाँ पर जो भी भव्य इमारतों को देखा, जो भी भव्यता का प्रदर्शन उसको पाटलिपुत्र में दिखा, उसके बारे में वह कहता है कि भाई इसका निर्माण मनुष्यों ने नहीं, देवताओं ने किया है, भगवान के द्वारा यह निर्मित है। अब आ जाइए मगध के परवर्ती गुप्त शासकों के संबंध में। ठीक है, इसके बाद जब है तो इसके बाद आ जाएगा, हाँ इसके बाद ही जो है आपका कल जो है, अब हम लोग पर पूर्व मध्यकाल पे चलेंगे। अभी हम लोग इसको खत्म कर लेते हैं मगध के पूर्ववर्ती गुप्त शासक, और इसके बाद मध्यकाल स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, ये तीन वीडियो अगर आप देख लेंगे तो प्राचीन बिहार के इतिहास से आपका काम बन जाएगा। इसके अलावा सवाल नहीं पूछेगा, क्योंकि देखिए बीपीएससी में आपको एक बात पता है कि Imtiyaz Ahmed सर की पुस्तक को थोड़ा फॉलो किया जाता है, तो इस बात का आप ध्यान दीजिएगा। क्लियर है? अब थोड़ा हम लोग मगध के परवर्ती, मीन्स परवर्ती गुप्त शासक, मतलब गुप्त शासक ऑलरेडी थे, उसके बाद जो आया वो परवर्ती है। ठीक है, तो परवर्ती गुप्त शासक पहले भी बताया कि परवर्ती गुप्त शासक जो है उनका इस जो वर्तमान गुप्त शासक जिनके बारे में आपने पढ़ा, इनके साथ उनका क्या संबंध है, इस पे इतिहास मौन है, कुछ नहीं बताता है इस पे इतिहास। चलिए इसके बारे में देखते हैं, थोड़ा सा थोड़ी सी जानकारी लेते हैं, क्योंकि इससे संबंधित जो बातें हैं वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पूछा जा सकता है, तो इसलिए थोड़ी सी बातों को समझ लेते हैं। उसके बाद कल हम लोग जब पूर्व मध्यकाल स्टार्ट करेंगे उसके पहले क्यों ना एक आप लोगों की अगर राय होगी तो प्राचीन बिहार के इतिहास इसका जो है हम लोग परसों, कल तो नहीं, कल क्योंकि मेरी करंट अफेयर्स की क्लास है, बिहार करंट अफेयर्स मैं कल लेकर आ रहा हूं। बिहार करंट अफेयर्स एक ऑलरेडी छह महीने का लाया था, जिसको आप लोगों ने खूब प्यार और स्नेह दिया है, लगभग एक लाख बीस हजार लोगों ने उसको देख लिया है, और मेरी वह वीडियो लगभग मान के चलिए यूट्यूब में बिहार करंट अफेयर्स में ट्रेंडिंग पर ही है। ठीक है, क्योंकि उतने व्यूज सामान्य तौर पर किसी में नहीं है। तो कल दूसरी वीडियो ला रहा हूं जिसमें हम लोग किस पे बात करेंगे, अक्टूबर नवंबर के करंट अफेयर्स पे बात करेंगे, बिहार के, केवल बिहार के। लगभग 200-250 सवाल होंगे। उन सवालों को हम लोग सात बजे से लेकर ग्यारह बजे तक सॉल्व करेंगे विथ एक्सप्लेनेशन। ऐसा नहीं है कि एक्सप्लेनेशन नहीं, A B C D E F G H वो नहीं, एक्सप्लेनेशन के साथ, क्योंकि मेरा मन ही नहीं मानता एक्सप्लेन ना करो तो लगता है बस कि मैं टाइम पास कर रहा हूं, ए बी सी डी तो मैं बोल ही सकता हूं।
उसके बाद आप देखेंगे तो उसका एक पीडीएफ है। पीडीएफ कैसा है? जिसमें हैंड रिटन पीडीएफ है। तो उस हैंड रिटन पीडीएफ में भी है और एक टाइप्ड पीडीएफ भी है, दोनों तरीके का है, सेम ही चीजों का दो तरीके का पीडीएफ है, एक हैंड पीडीएफ भी है और एक टाइप्ड पीडीएफ भी है। जिनको चाहिए होगा वो कमेंट कर दीजिएगा, जब ये वीडियो खत्म होगा तो आप लोग को भी मिल जाएगा। तो अक्टूबर और नवंबर में जो भी 200-250 सवाल हैं जिसमें टाइप्ड पीडीएफ है, और टाइप्ड पीडीएफ अगर मैं दिखाऊं आपको तो वो काफी बेहतरीन है, मतलब अब लास्ट में दिखाऊंगा, काफी बेहतरीन है और उसमें एक्सप्लेनेशन भी है, ऐसा नहीं है कि एक्सप्लेनेशन नहीं है, उसमें एक्सप्लेनेशन भी है, ठीक है। और प्रिंटेड पीडीएफ जो आपने लिख, मतलब लिखा हुआ है हाथों से, मेरे हाथों से, वो भी जो है वो भी प्रिंट टाइप्ड ही, मतलब एक तरह से मानिए कि बड़ा अच्छा हैंडराइटिंग है मेरा, खराब नहीं है, ठीक है, तो वो भी टाइप्ड ही लगेगा, लेकिन वो लिखा हुआ है कॉपी पेन में, ठीक है। अब देखेंगे तो इस वंश के संस्थापक कौन थे? कृष्णगुप्त थे, ठीक है। कृष्णगुप्त कौन? मगध के परवर्ती गुप्त शासक। माना जाता है कि छठी शताब्दी ईस्वी में बिहार के कुछ भागों में परवर्ती गुप्त शासकों के शासन की जानकारी कुछ अभिलेखों से मिलती है, जिसमें कौन-कौन से क्षेत्र हैं भाई? गया और शाहाबाद के क्षेत्र हैं, भोजपुर का इलाका है, गया, गया का इलाका है। इन सब इलाकों में आप देखेंगे तो आपको मगध के परवर्ती जो गुप्त शासक हैं इनकी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। चलिए मैं अब भी थोड़ा सा लगा देते हैं, थोड़ी सी अच्छी रहेगी बातें, अच्छा आप लोग को भी लगेगा। तो जो गया के लोग हैं देख लीजिए भाई, यहां पर गया है, इधर शाहबाद भोजपुर के इलाके हैं और इस इलाकों में मगध के परवर्ती गुप्त शासकों का आपको प्रभाव देखने को मिलता है। ऐसा माना जाता है छठी शताब्दी ईस्वी में कि कुछ अभिलेखों से जानकारी मिलती है। इसके संस्थापक कौन है? कृष्णगुप्त हैं। मैंने वही बोला कि यह स्पष्ट नहीं है कि उसका उनका जो संबंध है वो महान गुप्त शासकों से क्या था। महान गुप्त शासक मतलब जो इसके पहले गुप्त हम लोगों ने पढ़ा। इसके बाद आप देखेंगे तो इस वंश का एक शासक है कुमार गुप्त तृतीय। कुमार गुप्त तृतीय द्वारा प्रयाग तक सत्ता विस्तार करने और मौखरी शासक, अभी आपने पढ़ा था, मौखरी शासक बिहार और उत्तर प्रदेश के कुछ क्षेत्रों में थे, कन्नौज के एरिया में भी थे। तो मौखरी शासकों को पराजित करने के संबंध में जानकारी मिलती है। तो प्रयाग मतलब इलाहाबाद तक, यूपी तक, और यूपी में किनका था? बिहार और कुछ यूपी के कुछ भागों में, कन्नौज के भागों में किनका शासन था? मौखरी शासकों का। ये दूसरे शासक हैं। तो इनके साथ युद्ध हुआ और यह प्रयाग तक चला गया कुमार गुप्त तृतीय, जो कि मगध का एक परिवर्ती गुप्त शासक है।
इसके बाद देखेंगे तो उसके उत्तराधिकारी हैं कौन कौन भाई? दामोदर गुप्त। दामोदर गुप्त को मौखरी शासक ने पराजित कर मगध के अधिकांश भाग को हस्त हस्तगत कर लिया, मतलब ले लिया। अब देखिए, एक है कुमार गुप्त तृतीय, उसने मौखरी शासकों को पराजित किया और प्रयाग तक चला गया। दूसरे आए हैं उनके उत्तराधिकारी कुमार गुप्त के, वो है दामोदर गुप्त। दामोदर गुप्त को मौखरी शासकों ने ही पराजित कर दिया। एक को मौखरी, एक ने मौखरी शासकों को पराजित किया, दूसरे ने को मौखरी शासकों ने पराजित कर दिया। तो दामोदर गुप्त हारे और मगध के अधिकांश क्षेत्र जो है वो मौखरी शासकों के अधीन चल गए। अब इधर से एक अलग शासक आता है, गौड़ शासक, जिसका नाम क्या है? शशांक। ये भी बड़ा कैसा है भाई, धर्म से अंधा हो गया है, ठीक है, क्रूर है, धर्म का अंधा है, क्रूर है। बौद्ध धर्म को तो ये किसी प्रकार से देखना ही नहीं चाहता है। तो क्रूर शासक, धर्मांध शासक, बंगाल का गौड़ शासक शशांक का अभियान भी इस क्षेत्र में हुआ है। तो देखिएगा, तो ट्रायंगल बन रहा है, कुछ देखा समझ में आएगा तो आपको लगेगा कि कुछ एक तरह का ट्रायंगल बन रहा है। किसका किसका भैया? रुकिए, देखिए ट्रायंगल कैसे कैसे बन रहा है। एक है इधर परवर्ती गुप्त शासक, एक है इधर फिर बिहार के क्षेत्र में इनका प्रभाव है, एक यूपी साइड में, बिहार यूपी साइड में मौखरी शासक हैं, और एक कौन है भाई, एक है अब आ गए इधर गौड़ शासक शशांक, धर्मांध क्रूर शासक। तो ये तीन को आ गए भैया। अब तीन जो है आपसे में लड़ रहे हैं, तीनों जो है आपस में ही अभियान कर रहे हैं। उसके बाद इसके बारे में कहा जाता है कि वह धर्म के नाम पर अंधा शासक था, बहुत बढ़िया बात है। और महाबोधि वृक्ष को भी उसने क्षति पहुंचाई थी, जो बोध गया में महाबोधि वृक्ष है उसको भी इसने क्षति पहुंचाई थी। तो दामोदर गुप्त के पौत्र, अब दामोदर गुप्त को मौखरी शासकों ने पराजित कर दिया था, अब उसका आया पोता। पोता कौन है? देवगुप्त। अब देवगुप्त देखिएगा, इधर देखिए दामोदर गुप्त है, इसके यहां ये वाला, थोड़ा सा इसको समझिए पिक्टोरियल, यह है दामोदर गुप्त, परवर्ती गुप्त शासकों का एक शासक है। अब इसने किसके साथ समझौता किया है? इसने समझौता कर लिया गौड़ शासक के साथ, इसने इसके साथ कर लिया, ठीक है। और कन्नौज के जो मौखरी शासक हैं, जिसमें उस, उस समय के शासक कौन थे? ग्रहवर्मन। ग्रहवर्मन के विरुद्ध इसने कार्रवाई की। तो ये दोनों मिल गए, फर्स्ट नंबर और थर्ड नंबर, ये दोनों मिल गए। और इसने किसके खिलाफ कार्रवाई की? मौखरी शासक ग्रहवर्मन के खिलाफ। अब देखिएगा तो यहां पर कौन है? यहां है देवगुप्त इसमें, और इसमें है शशांक। अब शशांक ने क्या किया, इन दोनों चूंकि मिल गए थे तो शशांक ने क्या किया है कि मौखरी शासक के जो ग्रहवर्मन है उनको मार दिया है। तो शशांक ने ग्रहवर्मन का क्या किया? वध कर दिया।
इसके प्रतिशोध में राज्यवर्धन ने क्या किया, देवगुप्त को पराजित कर उसका वध कर दिया। इसने इसके शासक का वध किया। अब इसका जब एक शासक आया तो इसने इसका वध कर दिया। क्लियर है, समझ में आ रहा है? गौड़ शासक जो शशांक है उसने मौखरी शासक के राजवंश जो ग्रहवर्मन थे उनका वध कर दिया। अब इधर आ गया राज्यवर्धन, अब राज्यवर्धन ने इधर देवगुप्त का वध कर दिया। तो ये वधावधी चल रहा है, ठीक है। और इस प्रकार देखेंगे गुप्त साम्राज्य के पतन से हर्ष के शासनकाल तक बिहार का इतिहास कैसा रहा है, लगातार संघर्ष हो रहा है, ये उसको काट रहा है, ये उसको मार रहा है, तो ऐसा ही चल रहा है। इसमें मगध के परवर्ती गुप्त शासक, कन्नौज के मौखरी शासक और बंगाल के गौड़ शासक, ये तीनों का नाम मैंने पहले इसीलिए लिख दिया, ठीक है। अब देखिए सातवीं शताब्दी ईस्वी के आरंभ में, मतलब 600 ईस्वी के अराउंड में क्या हुआ है, तो हर्षवर्धन बना है, हर्षवर्धन शासक बना और जो उत्तरी भारत में साम्राज्य विस्तार किया तो बिहार के कुछ भाग उसके नियंत्रण में आए। अब भाई नियंत्रण में आए, लेकिन फिर भी इधर बंगाल के शासकों के साथ आक्रमण को रोकना था, तो उसने क्या किया, उसने जो मगध के परवर्ती गुप्त शासक थे, उसमें एक शासक है माधव गुप्त, माधव गुप्त को अपना जो है मगध के क्षेत्र का उसने प्रतिनिधि बना दिया। माधव गुप्त के साथ हर्षवर्धन की थोड़ी मैत्रिक संबंध थे, इसने माधव गुप्त को अपना प्रतिनिधि बनाया ताकि शशांक जो है, जो गौड़ शासक शशांक है, उसके द्वारा कोई आक्रमण वाली कार्रवाई न हो और आक्रमण कार्रवाई का निदान वह आसानी से कर सके। लेकिन ये तो ठीक बात है, लेकिन हर्ष के मृत्यु के बाद फिर से बिहार में कैसी स्थिति आ गई, स्टेटलेस सोसाइटी, मतलब वैसा समाज जिसमें राज्य ही ना हो, अराजकता फैल गई, ठीक है। अब अराजकता फैल गई तो आप देखेंगे कि बिहार के किसी स्थानीय शासक, कोई स्थानीय शासक है अर्जुन, अर्जुन ने चीनी यात्रियों को क्षति पहुंचाई। अब ऐसे ही कोई शासक है अर्जुन, वो चीनी यात्रियों को क्षति पहुंचाता है, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, तो कुछ समय के लिए आप देखेंगे तो तिब्बत की संप्रभुता भी बिहार के कुछ भागों में स्थापित हो गई थी। तो तिब्बत ने भी बिहार पर कुछ समय के लिए कब्जा कर लिया था, क्योंकि कोई स्थानीय शासक है अर्जुन, उसने चीनी यात्री को क्षति पहुंचाई। अब चीनी यात्री को क्षति पहुंचाई तो उसका बदला लिया और तिब्बत की संप्रभुता भी भारत में आप देखेंगे, बिहार में एटलीस्ट बिहार में स्थापित हो गई। तो ये भी बात आपको याद रखना है। देख रहे हैं हम लोग का जो बिहार का इतिहास है कितना जो है एकदम विविधताओं से भरा है।
और इसका अंत किसने किया? जो हर्षवर्धन के मित्र थे माधव गुप्त, माधव गुप्त का पुत्र था एक आदित्य सेन, ये भी काफी प्रतापी शासक है आदित्य सेन। इसके पहले आप लोगों ने क्या नाम सुना? इसके पहले नहीं, पहले आपने मगध के परवर्ती गुप्त शासक जो भी थे उनमें आपने गुप्त जो सुना, माधव गुप्त, देवगुप्त, दामोदर गुप्त, कुमार गुप्त तृतीय, कृष्ण गुप्त संस्थापक, इनका नाम सुना। लेकिन पहला बार जो आपको नाम मिल रहा है यहाँ सेन मिल रहा है, ये बात ध्यान दीजिएगा। और इन्होंने क्या किया, ये काफी प्रतापी शासक हैं, इन्होंने ही जो है तिब्बत की संप्रभुता का समापन भी किया, अंत भी किया, और इन्होंने अश्वमेघ यज्ञ करवाया, अश्वमेघ यज्ञ, ठीक है। इसका साम्राज्य काफी विस्तृत था। मगध का क्षेत्र, मुंगेर भागलपुर का एरिया, संभवतः कन्नौज का एरिया, जो यूपी के कन्नौज वाले एरिया हैं वहां पर, बंगाल के एरिया, इन सब सभी एरिया पर आप देखेंगे तो इसका प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। किसका? ये आदित्य सेन का। तो इन सब सभी क्षेत्रों में, मगध के क्षेत्र में, इधर पटना, गया, ना, नालंदा, इन सब के क्षेत्रों में, इधर भागलपुर मुंगेर का इलाका, इन सब सभी क्षेत्रों में, कन्नौज का इलाका, बंगाल का इलाका, इन सब सभी क्षेत्रों पे आपको प्रभाव देखने को मिलेगा आदित्य सेन का। और उसकी मृत्यु के कुछ समय के बाद ही इस वंश का पतन हो गया। और देखेंगे तो अंतिम शासक इस वंश का कौन है? जीवित गुप्त। संस्थापक है कृष्णगुप्त और अंतिम शासक है जीवित गुप्त, ये बात याद रखेंगे। 725 ईस्वी के लगभग कन्नौज के शासक यशोवर्मन ने उसका वध कर इस वंश का अंत कर दिया। यशोवर्मन ने इस वंश का अंत कर दिया और इस समय तक पाटलिपुत्र का गौरव भी नष्ट हो चुका था। हर्षकालीन यात्री है एक फेनशांग, 635 ईस्वी के समीप जब इस क्षेत्र में आया तो पाटलिपुत्र का नगर ध्वस्त हो चुका था और इस स्थान पर कुछ छोटी बस्तियां बिखरी हुई थी। मतलब पूरा जो क्षेत्र है अब क्या हो गया, गांव में तब्दील हो गया और छोटी बस्तियां जो हैं वो बिखरी पड़ी थी। चलिए आदित्य यादव जी हैं एक, आदित्य यादव जी छात्र कम प्रमोशनल एक्टिविटी में ज्यादा ध्यान दे रहे हैं। आदित्य यादव जी, मैं आपको इस मंच से एक बात कहता हूं कि अगर आपने फिर से दोबारा यह काम किया तो फिर आप इस चैनल पे कमेंट नहीं कर पाएंगे। आपसे अनुरोध है और जो प्रार्थना है दिल से कि ऐसा काम आप ना करें। जो ये काम आप कर रहे हैं ये सभी को समझ में आ रहा है, तो ये काम आप ना करें कि किसी को ग्रुप ज्वाइन करा रहे हैं। अगर क्लियर है तो फिर इस session को स्टार्ट करेंगे। चलिए, तो जैसा कि आपको पता है कि हम लोगों ने Imtiyaz Ahmed सर की बुक से सीधा जो है वो सीरीज स्टार्ट किया है। ये वाली पुस्तक है Imtiyaz Ahmed सर की, इससे हम लोगों ने सीधा जो है वो सीरीज स्टार्ट किया है और इसमें हम लोगों ने प्राचीन बिहार के इतिहास को ऑलरेडी कवर कर लिया। प्राचीन बिहार के इतिहास को कवर करने में दो से तीन लेक्चर लगे हैं। उस पूरे लेक्चर को आप देख सकते हैं जाकर प्लेलिस्ट में। बहुत बच्चों की शिकायत है कि सर दिखता कम है थोड़ा, ऑब्वियसली बात है दिखेगा कम, किताब को जो स्कैन होगा तो ऑब्वियसली दिखेगा कम, लेकिन आपके पास तो बुक है ना, अगर बुक नहीं है तो ये तो बेसिक बुक है, ये तो आपको लेना चाहिए, तो इस बुक को ले लीजिए। इसमें कौन सा जो है पहाड़ टूटेगा, अन्य जगहों पर खर्च करते हैं तो किताब पे तो खर्च किया ही जा सकता है। तो प्राचीन बिहार के इतिहास को हम लोगों ने ऑलरेडी कवर कर लिया, पूरा एक एक लाइन पढ़ लिया। आज हम लोग मध्यकालीन बिहार के इतिहास में सबसे पहले पूर्व मध्यकाल को देखेंगे। पूर्व मध्यकाल के बारे में कुछ चीजों को समझने का प्रयास करेंगे। मिथिला के कर्नाट वंश को देखेंगे, उसके बारे में कुछ समझने का प्रयास करेंगे और उसके बाद फिर हम लोग जाएंगे तुर्क जो आक्रमण है वहां पर, उसके बाद अफगानों का क्या रोल रहा, दिल्ली सल्तनत पर भी कुछ बातें करेंगे, फिर मुगल वंश का बिहार में क्या प्रभाव पड़ा। तो इन सब सभी चीजों पर आज हम लोग विस्तार से डिस्कशन करेंगे, जिसमें आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कि ये देखिए ये स्टार्ट हो रहा है। इसके पहले तक की जो चीजें थी ये चूंकि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था यहां तक, अब हम लोग उसके बाद से शुरू करेंगे और एक-एक चीजों को बारीकी से पढ़ते हुए हम लोग फिर आगे बढ़ेंगे।
तो सबसे पहला जो लाइन है इसमें लिखा हुआ है कि हर्ष के साम्राज्य के विघटन के बाद, हर्ष का साम्राज्य मतलब हर्षवर्धन का साम्राज्य, उसके विघटन के बाद आप देखेंगे तो आठवीं शताब्दी के मध्य में किसका हुआ है उदय? तो पाल वंश का उदय हुआ। आठवीं शताब्दी मतलब 701 से लेकर आप 799 तक समझ सकते हैं, 700 से लेकर। तो इसमें पाल वंश का उदय हुआ। और पाल वंश के संस्थापक कौन है? पाल वंश के संस्थापक हैं गोपाल। क्या नाम है उनका? गोपाल। ठीक है, ये नाम याद रखिएगा, ये नाम इंपॉर्टेंट है परीक्षा के दृष्टिकोण से भी। तो पाल वंश के संस्थापक है गोपाल। पाल वंश का जो प्रभाव क्षेत्र है वो बंगाल बिहार वाला इलाका जो है वो पाल वंश के प्रभाव क्षेत्र में आता है। उसके बाद आप देखेंगे तो उसने जो है जैसे ही इसने स्थापना की पाल वंश की, इसने क्या किया, बिहार में अपना शासन विस्तृत कर दिया। मीन्स बिहार में अपने शासन को, अपने साम्राज्य को इसने फैला दिया। अगर आप देखेंगे तो पाल वंश का जो शासन काल है वह कब से कब तक है? पाल वंश का शासन काल 750 से लेकर 770 ईस्वी, ये पाल वंश में गोपाल का शासनकाल है। ये गोपाल का शासनकाल है। गोपाल के बाद धर्मपाल, देवपाल आते हैं। ये गोपाल का शासनकाल है। 750 में स्थापित किया पाल वंश को, और जैसे ही पाल वंश को स्थापित करता है यह अपना साम्राज्य काफी विस्तृत करने का प्रयास करता है बिहार के क्षेत्र में, स्पेशली बिहार के क्षेत्र में। आप देखेंगे तो जो कन्नौज पर अधिकार करने के लिए जो संघर्ष चल रहा था, ट्रायंगुलर संघर्ष, उसमें भी ये भाग लेता है। और आप देखेंगे तो कन्नौज पर अधिकार के संघर्ष में भी यह भाग लेता है। धर्मपाल ने आठवीं शताब्दी के चतुर्थांश में कन्नौज पर आक्रमण किया, ठीक, और चक्र युद्ध को कन्नौज का शासन नियुक्त किया है। ये कौन है? ये है पाल वंश का द्वितीय शासक। क्या नाम है इसका? धर्मपाल। तो पाल वंश का द्वितीय शासक है, नाम है धर्मपाल। समय काल क्या है धर्मपाल का? 770 से लेकर 810 ईस्वी तक। इसने क्या किया? इसने कन्नौज पर आक्रमण किया, और कन्नौज पर आक्रमण करने के बाद आपको दिखेगा कि इसने चक्र युद्ध को, चक्र युद्ध को क्या किया, कन्नौज का शासक नियुक्त किया और एक भव्य दरबार का आयोजन किया। कन्नौज यूपी का इलाका, तो ये भव्य दरबार का जो है वो आ, आयोजन भी करता है। इसके बाद आप देखेंगे ठीक है, इसके बाद आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा उसके बाद इसने किसकी उपाधि ली? उत्तरापथ स्वामिनी। मतलब मैं उत्तरापथ, जो उत्तरापथ है उसका मैं स्वामी हूं। इसकी उपाधि ली किसने? इसकी उपाधि ली आपके धर्मपाल ने। उत्तरापथ के बारे में मैंने ऑलरेडी प्राचीन इतिहास में, प्राचीन बिहार के इतिहास में आपको बता रखा था। उसके बाद देखेंगे तो अब कौन आया? सबसे पहले तो धर्म गोपाल था, गोपाल के बाद धर्मपाल आया था, और धर्मपाल के बाद कौन आया? धर्मपाल के बाद आया देवपाल। क्या नाम है इसका? देवपाल। ध्यान दीजिएगा, देवपाल का शासनकाल क्या है? देवपाल का शासनकाल है 810 से लेकर 850। देखिए 750 से 770 गोपाल का है, 770 से 810 धर्मपाल का है, और 810 से 850 किसका है? 40 साल ये भी करता है और 40 साल देवपाल भी करता है। 40-40 साल धर्मपाल और देवपाल एक ही समय तक शासन करते हैं, मीन्स 40-40 साल, टेन्योर सेम है जो जो उनका पीरियड है। तो ये 700 810 से 850, ठीक है। इसने भी क्या अपनाई? विस्तारवादी नीति अपनाई। आप देखेंगे तो पूर्वोत्तर में जो इसका शासन था वो कहां से है, ये देखेंगे तो इसमें लिखा है प्राग्ञ ज्योतिषपुर। प्राग्ञ ज्योतिषपुर कहां है? आप लोगों ने सुना होगा नाम असम का। असम में जो कामरूप का एरिया है, कामरूप वाला रीजन, उसको आप कहते हैं प्राग्ञ ज्योतिषपुर। अब आप कहिएगा कि प्राचीन या मध्यकालीन बिहार के इतिहास में या मध्यकालीन इतिहास में इसको प्राग्ञ ज्योतिषपुर क्यों कहा गया? तो प्राग्ञ ज्योतिषपुर इसलिए कहा गया क्योंकि इस क्षेत्र में ज्योतिष शास्त्र जो है वह काफी प्रसिद्ध था, जिस कारण से इसको प्राग्ञ ज्योतिषपुर कहा गया। तो ये जो देवपाल का शासन है, आपने देखा कि इसने काफी विस्तारवादी नीति अपनाई। तो देवपाल का शासन कहाँ है? पूर्वोत्तर में, मीन्स उत्तर पूर्व में कहाँ चला गया? उत्तर पूर्व में प्राग्ञ ज्योतिषपुर मीन्स असम का इलाका, उत्तर में कहा? नेपाल, और पूर्वी सागर तट पर देखेंगे तो उड़ीसा में इसने अपना अधिकार विस्तार किया। साथ ही साथ जो कन्नौज के लिए लड़ाई चल रही थी पाल प्रतिहारों की, उसमें भी इसने भाग लिया। जो ट्रायंगुलर लड़ाई चल रही थी उसमें भी इसने भाग लिया है। किसने भाई? यह है देवपाल। उसके बाद देखेंगे तो कुछ इतिहासकारों के अनुसार उसने कहाँ लड़ाई की है? उसने दक्कन के राज्यों के साथ भी संघर्ष किया है। अगर मैं आपको दक्कन का इलाका दिखाऊं तो देखिए, रुक जाइए, अगर मैं आपको दक्कन का इलाका दिखाऊं ताकि आपको थोड़ा सा माइंड क्लियर हो, तो देखेंगे आप तो इधर वाला जो इलाका है ये दक्कन का इलाका है। यहाँ पर जो इलाका है, यहाँ देखिए ये दक्कन का पठार इलाका है, दक्कन का पठार है यहाँ पर। तो जो ये वाला इलाका है इस पर भी देवपाल ने अपना प्रभुत्व जमाने का जो है प्रयास किया, जो महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, वर्तमान तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, इन सब वाला जो इलाका है, इस पर भी आप देखेंगे तो इसने अधिकार जमाने का प्रयास किया है। किसने? देवपाल ने। और आप देखिए तो आपको दिखेगा कि दक्कन के साम्राज्यों के साथ भी इसका युद्ध हुआ और उस पर भी, वहां पर भी अधिकार जमाने का देवपाल ने प्रयास किया। लेकिन अब आपको दिखेगा कि दक्षिण पूर्वी एशिया के साथ भी उसके संबंध काफी अच्छे रहे, जिसमें जावा, जावा के एक शासक हैं बालपुत्र देव। नाम क्या है? बालपुत्र देव। जावा कहां पड़ता है? एक आइलैंड है इंडोनेशिया में, बालपुत्र देव, ठीक है। इनके साथ इसके संबंध अच्छे रहे हैं और बालपुत्र देव के अनुरोध पर उसने नालंदा की देखरेख के लिए, बेसिकली नालंदा में एक विहार की देखरेख के लिए पांच गांव अनुदान में दे दिए थे। तो नालंदा में महाविहार में आप देखेंगे तो नालंदा महाविहार के लिए इन्होंने पांच गांव अनुदान में दे दिए थे। कौन है वो? बालपुत्र देव के अनुरोध पर देवपाल ने। बालपुत्र देव कहाँ का शासक है? तो बालपुत्र देव शासक है आपका जावा का। अगर आपको जावा देखना है तो देखिए ये है जावा, यहां दिखेगा आपको जावा, ये जावा सी है, ये एक आइलैंड है, ये देखिए जावा सी है, ये एक आइलैंड है कहां पर? इंडोनेशिया में। तो आपको दिखेगा ये। तो यहां के एक शासक थे जिनको इन्होंने क्या किया, जिनको इन्होंने आप देखेंगे तो जिनके अनुरोध पर इन्होंने पांच गांव अनुदान में दे दिए। बौद्ध धर्म के प्रश्रयदाता, बौद्ध धर्म के आश्रयदाता, बौद्ध धर्म के संरक्षक के रूप में इन्हें जाना जाता है। देवपाल की मृत्यु के बाद आप देखेंगे तो क्या होता है, पाल वंश का पतन आरंभ होता है। हालांकि फिर से इसको दोबारा रिवाइव कौन करता है? दोबारा रिवाइव करता है महिपाल। तो ग्यारहवीं शताब्दी में जाकर दोबारा इसको महिपाल जो आता है पाल वंश का शासक, वह इसका दोबारा जो है वह पुनरुद्धार करता है, पुनरोदय करता है, दोबारा उदय करता है। और फिर महिपाल आप देखेंगे तो बंगाल और मगध का जो इलाका है, जो बंगाल और बिहार का इलाका है, उस पर भी जो है यह जमा अपना अधिकार जमाता है। लेकिन क्या करेगा, जब उत्तराधिकारी ही कमजोर रहेगा तो इतर उत्तराधिकारी जो है इसके कमजोर थे और उसका इसका लाभ उठाकर बंगाल में आप देखेंगे तो इसका जो है बंगाल के क्षेत्र में इसका जो प्रभाव है वह कम हो जाता है। और सेन शासक जो हैं, सेन शासकों ने उत्तरी बिहार और बंगाल के कुछ क्षेत्रों में अपना राज्य स्थापित कर लिया है। ये क्या है देखेंगे आप तो आपको पता चलेगा कि तुर्कों के आक्रमण के पहले बिहार की देखिए स्थिति क्या है। पाल पाल वंश इधर से अटैक किया हुआ है, पाल वंश का इधर से प्रभाव है, पाल वंश इधर देखिए उसका भी पतन हो जाता है। और उसके बाद आप देखेंगे तो सेन शासक, सेन शासकों का भी प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। और सेन सेन वंश के बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे, परेशान नहीं होना है। तो सेन शासकों के बारे में आप देखेंगे तो सेन शासकों ने भी उत्तरी बिहार और बंगाल के कुछ क्षेत्रों पर अपना अधिकार कर लिया। तो पाल वंश, सेन वंश, ये सभी जो है, ये सभी बिहार के क्षेत्रों पर अपना अधिकार करने के लिए ललायित हैं आप देखिए। और जिसका फायदा आप आखिरी में देखेंगे तो तुर्कों को मिल जाएगा, क्योंकि जब कहीं पर संगठन होता है तब जाकर उस राज्य को में कुछ, उस राज्य को तोड़ना या उस राज्य पर अपना अधिकार जमाना मुश्किल होता है। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर सभी जो है अपने ही हित की लड़ाई कर रहे हैं। कोई अलग राजवंश आ रहा है, कभी कोई पाल आता है, कभी कोई सेन आता है, कुछ कुछ जो है वो छोटे राजवंश स्थानीय शासकों का भी उदय हो जाता है। और इसका फायदा कौन उठाएगा? जब आपके अंदर यूनिटी नहीं रहेगी तो सामने वाला जो आपका जो आपका आक्रमण करता है, जो आप पर आक्रमण करना चाहता है, वो उसी समय का फायदा उठाकर आप पर आक्रमण करने का प्रयास करेगा। क्लियर है? तो आपको दिखेगा कि पाल वंश में फिर महिपाल के समय में उदय होता है। पाल वंश की देवपाल की मृत्यु के बाद आप देखेंगे तो उत्तर प्रदेश और बिहार के क्षेत्र में अब देखिए एक दूसरा राजवंश भी आता है, वो कौन है? प्रतिहार, जिसमें कौन कौन है? मिहिर भोज, जिनको भोज राजा कहा जाता है, और महेंद्र पाल। तो मिहिर भोज, महेंद्र पाल इत्यादि। एक तो पाल वंश है, पाल वंश का धीरे धीरे पतन हो रहा है। इधर से प्रतिहार ने भी क्या किया, जो है बिहार के कुछ क्षेत्रों पर अपना अधिकार किया, पूर्व उत्तर प्रदेश के भी पूर्वी भाग पर इसने अपना अधिकार किया। तो इन सब चीजों को <coughs> देखकर आपको लगेगा कि भाई ये हो क्या रहा है, चारों तरफ से कभी पाल वंश, कभी प्रतिहार वंश, इधर से कभी सेन वंश। तो बिहार जो है, बिहार पर प्रभुत्व जमाना सब चाहता है, लेकिन कोई एक शक्तिशाली राजवंश आपको बिहार में प्रभावी नहीं दिख रहा है, जिसका फायदा आपको फाइनली बाद में दिखेगा कि जिसका फायदा किसको मिलता है, बख्तियार खिलजी को, जो कि एक तुर्क शासक है। आप देखेंगे तो ग्यारहवीं शताब्दी में मैंने आपको बता दिया। उसके बाद देखिए, एक मिनट, तो आपको दिखेगा कि इधर सेन आ गए। अब रामपाल की मृत्यु के बाद गहड़वालों ने भी बिहार में शाहाबाद और गया तक विस्तार कर लिया। मीन्स आरा और गया तक गहड़वाल जो शासक हैं उसने भी अपना विस्तार कर लिया। अब देखिए यहां पर आ गए गहड़वाल। गहड़वाल जो है मुख्य तौर पर कन्नौज में इसने अपना शासन स्थापित किया था, उत्तर प्रदेश साइड में। इनको काशी के नरेश के रूप में भी जाना जाता था। साथ ही आप देखेंगे तो लगभग आपको पता चलेगा कि जो ये गहड़वाल शासक हैं, गहड़वाल शासक ने भी बिहार में शाहाबाद और गया तक विस्तार कर लिया। अब देखिए इधर सेन वंश, इधर पाल वंश, इधर प्रतिहार वंश, इधर आपको दिख रहा है गहड़वाल वंश। इन सभी का आपको प्रभाव देखने को ही मिल रहा है कि कितना जो है वो समस्या है और कितनी समस्या से आप बिहार जो है वो उस समय जूझ रहा है। तो गहड़वाल वंश भी आया। गहड़वाल वंश के बारे में मैंने आपको बताया, थोड़ा सा बेसिक जानकारी दे दी कि इसके संस्थापक चंद्रदेव हैं। और आपको दिखेगा कि लगभग ग्यारहवीं बारहवीं सदी में इनका जो है प्रभाव रहता है उत्तर प्रदेश और बिहार के क्षेत्र में। गढ़वाल शासकों की जो राजधानी है वो कन्नौज रहती है। बनारस के पास भी इनकी कुछ राजधानी थोड़ी बनाई जाती है, मतलब बनारस के पास भी अपनी राजधानी को लेकर जाते हैं। इनको काशी नरेश के रूप में भी जाना जाता है। आप देखेंगे तो सेन शासकों में कौन कौन आ गया, ये देखिए यहाँ थोड़ा प्रभाव देखिए कौन कौन आया है भाई। एक तो पाल वंश आपको दिख ही रहा था, फिर आपको दिखा प्रतिहार, फिर आपको दिखा सेन वंश, फिर आपको दिख गया गहड़वाल। ठीक है, अब देखिए सब कोई क्या कर रहा है भाई, सब कोई ये सब बिहार के क्षेत्र में ही अपना अधिकार यानी अपनी सत्ता को मजबूत करने का प्रयास कर रहा है। इसके बाद देखेंगे तो सेन शासक जो है, जैसे नाम है इसमें लिखा है विजय सेन, बल्लाल सेन, इन्होंने भी अपनी सत्ता को विस्तार करने का प्रयास किया, तो इनका भी यही काम था। और देखेंगे तो गया के पूर्व तक अपना नियंत्रण कर लिया, मीन्स गया तक यह पहुंच गए। इसके बाद अराजकता के इसी वातावरण में आप देखिएगा, देखते हैं अलग अलग राजवंशों का उदय है। साथ में आप देखेंगे तो ये सब राजवंश भी भाई हमको वहां अधिकार करना है तो हम आपस में भी लड़ेंगे। इसके अलावा कुछ स्थानीय शासकों का भी उदय हो गया। तो उत्तर बिहार और दक्षिण बिहार क्या हुआ, उत्तर बिहार में ढेर सारे राजवंशों का उदय हुआ, आप देख रहे हैं पाल, प्रतिहार। दक्षिण बिहार में स्थानीय शासकों का भी उदय हो गया। तो उत्तर बिहार और दक्षिण बिहार एक संगठित नहीं रह गया, जिसके कारण आपको क्या मिलेगा, अराजकता के इसी वातावरण में क्या होता है तो तुर्कों का आक्रमण। इसका फायदा कौन उठाता है, आपका दुश्मन तुर्क। तुर्क कहां से आए हैं, तो ये मंगोलिया, उत्तर पश्चिमी चीन की एक बर्बर जाति है और ये मंगोलिया, तुर्कमेनिस्तान वगैरह से आए हैं। और आप देखेंगे तो ये प्रारंभ में मुसलमान नहीं थे, लेकिन बाद में ये मुसलमान भी बन जाते हैं। तो अगर आपसे कोई कहे कि बिहार में प्रथम मुस्लिम कौन था जिसने बिहार में आक्रमण किया? तो वो तुर्क ही थे, क्योंकि ये बाद में मुस्लिम बन जाते हैं, प्रारंभ में यह मुस्लिम नहीं होते हैं। तो आप देखिए, तो अराजकता के इस वातावरण में तुर्कों के आक्रमण, तुर्कों के आक्रमण बिहार में कब होता है? बारहवीं शताब्दी के अंत तक आरंभ हो गए। मतलब आपको दिखेगा कि ग्यारह सौ संतानवे अंठानवे के समय पे बख्तियार खिलजी जो है वो आक्रमण मारता है और आपको दिखेगा कई तरह के महाविहारों को यह नष्ट करने का प्रयास करता है। बाद में सेन शासकों की जो राजधानी थी नदिया, बंगाल के करीब नदिया है सेन वंश की राजधानी, वहां पर भी यह अपना प्रभाव जमाने का प्रयास करता है। इस सब के बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे। गहड़वाल वंश के शासक गोविंद चंद्र ने मनेर ताम्रपत्र में तुरुष्क दंड नामक कर की बात की है। क्या नाम है कर का? तुरुष्क दंड। तो देखिए, तो तुरुष्क दंड नामक कर की बात की गई। तुरुष्क दंड, तुरुष्क दंड नामक कर की बात की गई। और इसमें क्या है, ये किसका कर था? तो आप देखिए तो आपको पता चलेगा यह किसानों से संबंधित एक कर है। किससे संबंधित है? किसानों से संबंधित। ठीक है, किसानों से संबंधित यह कर है। एक मिनट, अगला कहा गया भाई? किसानों से संबंधित ही यह एक कर है। क्लियर है? एक मिनट, अभी तक यहां तक अगर आप लोगों को कोई दिक्कत है तो आप लोग पूछ सकते हैं। एक्चुअली पीडीएफ जो है वो पूरा अपलोड नहीं हुआ था, कभी-कभी पीडीएफ पे एरर आ जाता है, तो बस एक मिनट में ही पीडीएफ अपलोड हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो तुरुष्क दंड नामक जो कर है उसमें क्या है, उसमें आप देखेंगे तो वह किसानों से संबंधित है। और फाइनली जब आप देखिएगा, एक मिनट, चलिए तो देखिए, तो इस, इस कर का संबंध किससे है? इस कर का संबंध तुरुष्क दंड नामक जो कर है, इसका संबंध किससे है? इसका संबंध है आपका किसानों से, क्योंकि यह किसानों से प्राप्त किया जाता था। और जो यह कर है इससे जो किसानों से प्राप्त करते थे और तुर्क के आक्रमण को, तुर्कों के आक्रमण को रोकने का प्रयास इस पैसे से किया जाता था। आप देखिए तो पाल शासक किस मत के प्रवर्तक हैं, किस मत को फॉलो करते हैं? तो वो बौद्ध मत को फॉलो करते हैं, बौद्ध, ठीक है, बौद्ध मत को वह फॉलो करते हैं और बौद्ध धर्मावलंबी हैं। आप देखेंगे तो उन्होंने बौद्ध शैक्षिक संस्थाओं को प्रश्रय दिया। विक्रमशिला जो विश्वविद्यालय है, जो बिहार के भागलपुर के समीप है, उसकी स्थापना धर्मपाल ने की। और धर्मपाल ने क्या किया? नालंदा महाविहार को 200 ग्राम अनुदान के रूप में दिया। किसने दिया है? धर्मपाल ने। तो धर्मपाल ने नालंदा महाविहार को दिया, नालंदा महाविहार को 200 गांव। आप इधर देखिएगा तो देवपाल के बारे में ऑलरेडी बताया था कि नालंदा में विहार के लिए क्या दिया। शासक बालपुत्र देव के अनुरोध पर पांच गांव अनुदान में दिए थे, पांच गांव जो जावा के शासक के अनुरोध पर। और यहां पर धर्मपाल ने 200 गांव दिया। धर्मपाल ने साथ ही साथ विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना भी की है। विक्रमशिला, अगर विक्रमशिला की बात आती ही है तो यहां पर एक चीज आप जान जाएंगे कि भाई जो यह उदांतपुरी विश्वविद्यालय है, वो उदांतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना पाल वंश के संस्थापक शासक गोपाल ने की थी। तो विक्रमशिला आ गया। अब आ जाइए यहां पर गोपाल में देखेंगे तो इन्होंने क्या की है? उदांतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना की है। उदांतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना की है। तो ये सभी जो है आपको यहां पर यह प्रदर्शित करते हैं कि पाल वंश का बौद्ध धर्म के प्रति कितना झुकाव है और किस प्रकार वो बौद्ध मतावलंबी हैं। हालांकि बाद में आप देखेंगे तो तीन विश्वविद्यालय हो गए, एक यहां पर एक दो विश्वविद्यालय हो गए, एक हो गए विक्रमशिला, एक हो गए उदांतपुरी, हालांकि सोमपुरी भी है। उसके अलावा कौन हो गए? उसके अलावा हो गए आपके नालंदा। तो नालंदा के बारे में तो बता ही दिया था, कुमारगुप्त संस्थापक है। विक्रमशिला के संस्थापक द्वितीय शासक पाल वंश के धर्मपाल हैं और पाल वंश के संस्थापक शासक गोपाल उदांतपुरी विश्वविद्यालय के संस्थापक हैं। आप देखेंगे चूंकि ये संस्थापकों से सवाल पूछता है तो इसको चाहे तो एक बॉक्स में बना करके आप पढ़िए ताकि कंपैरिजन में याद रहे, क्योंकि इस शासक जब ये आपसे कोई भी एक पूछेगा विक्रमशिला का तो वो पाल का, गोपाल का भी नाम दे देगा, देवपाल का भी दे देगा, धर्मपाल का भी दे देगा और कुमारगुप्त का भी दे देगा। आप याद किए रहेंगे तो कंफ्यूज हो जाएंगे, तो ये ध्यान दीजिएगा।
उदांतपुरी और उदांतपुरी और जगदल के विश्वविद्यालय का भी गठन पाल वंश में हुआ। उदांतपुरी के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बता ही दिया। तिब्बत से पाल के पाल वंश के घनिष्ठ संबंध थे। बौद्ध विद्वानों में शांत रक्षित, क्या नाम है? शांत रक्षित और अतीश दीपंकर। शांत रक्षित और अतीश दीपंकर इस काल में कहाँ आए? इस काल में तिब्बत आए हैं। अतीश दीपंकर इस काल में तिब्बत आए हैं। ठीक है। बख्तियार खिलजी के अभियानों के बाद भी आप देखेंगे, बख्तियार खिलजी जब अभियान करता है, इस पे आएंगे कि क्या अभियान करता है वो। इस अभियानों के बाद में यहां पर थोड़ा सा बता दूं कि बख्तियार खिलजी जब अभियान करता है, तुर्क शासक है, बख्तियार खिलजी जब अभियान करता है तो आपको पता चलेगा कि इस अभियान में भी क्या हुआ है, नालंदा और उदांतपुरी महाविहार को नष्ट करने का प्रयास किया। इसके बावजूद भी आपको दिखेगा कि शिक्षा प्राप्ति के लिए धर्म स्वामिन तिब्बत से बिहार आता है। तो आप सोच सकते हैं कि बौद्ध धर्म के प्रति लोगों का रुझान भी कैसा था और तिब्बत से बिहार के संबंध भी मैत्रीपूर्ण रहे थे। ठीक है, इसके अलावा बता ही दिया कि दक्षिण पूर्वी एशिया के साथ भी आप देखेंगे तो संबंध बढ़िया रहे। जो जो देवपाल से नालंदा में एक बिहार बनाने के लिए क्या किया, पांच गांव अनुदान के रूप में ले लिया शैलेंद्र वंशीय शासक, जावा के शासक बालपुत्र देव ने। उसके बाद दाब इसी में लिखा है कि देवपाल ने उसके लिए आर्थिक अनुदान भी दिए। तो इसी से समझ में आता है कि दक्षिण पूर्वी एशिया के द्वीपों के साथ भी व्यापारिक और मैत्रीपूर्ण संबंध बने रहे हैं पाल वंश के। गौतम बुद्ध तथा हिंदू देवी देवताओं की सुंदर प्रतिमा चमकीले काले पत्थर में बनाई गई है। जब ये आर्ट एंड कल्चर में पढ़ेंगे तो इसके बारे में जानेंगे कि चमकीले का, काले पत्थर में आपको दिखेगा तो गौतम बुद्ध और साथ ही साथ हिंदू देवी देवताओं की भी प्रतिमा बनाई गई है। और इसके साथ आपको दिखेगा कि कांस्य प्रतिमाओं के निर्माण में भी, कांस्य प्रतिमाओं के निर्माण का भी जो में भी क्या है, पाल युग सर्वश्रेष्ठ था, पाल युग सर्वश्रेष्ठ था। क्लियर है? क्लियर है?
जी ठीक है, पेज नंबर लिख दिया जाएगा। चलिए पेज नंबर ये कौन सा है? पेज नंबर ये यहाँ टॉप पे लिख दे रहे हैं, पेज नंबर सत्रह। अब पता नहीं आगे पीछे होगा। टॉपिक है अब मिथिला के कर्नाट वंश। तो मिथिला के क्षेत्र में इन कर्नाट वंशों का प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। तो बिहार में जिस समय तुर्क के सैनिक अभियानों की पृष्ठभूमि बन रही थी, तुर्क के सैनिक अभियान मतलब तुर्क जब बिहार पर लग रहा था कि अब आक्रमण कर देंगे, उस समय इस क्षेत्र में क्या थी? राजनीतिक अस्थिरता थी। ग्यारह ग्यारहवीं शताब्दी के अंत तक पालों की सत्ता बिहार में पतनशील हो गई। आपने देखा कि देवपाल के बाद बस महीपाल एक बार आता है, वही पाल वंश का पुनरोदय करता है, लेकिन उसके बाद के जो भी शासक हैं वो कमजोर थे। तो पाल वंश की सत्ता भी धीरे धीरे पतनशील अवस्था में आ गई। रामपाल के शासनकाल में, रामपाल ये पाल वंशीय शासनकाल है, तिरहुत में आप ये तिरहुत का क्षेत्र देखेंगे, वहां पर कर्नाट राज्य का उदय हुआ। तो बिहार के तिरहुत में रामपाल, इधर पाल वंश का है शासक रामपाल, लेकिन क्या है, लेकिन कमजोर शासक है। उसी के शासनकाल में एक हजार संतानवे अंठानवे में देखेंगे तो मिथिला के कर्नाट वंश का उदय होता है। और इसके संस्थापक कौन है? इसके संस्थापक हैं नान्यदेव। इसके संस्थापक का नाम क्या है? नान्यदेव। किसके भाई? मिथिला के कर्नाट वंश के संस्थापक का नाम। और नान्यदेव की जो चर्चा है एक महान शासक के रूप में होती है। आप देखिए तो नान्यदेव के बाद कौन आता है? इसका पुत्र है, उसका नाम क्या है? गंगदेव। गंगदेव, गंगदेव। इनकी राजधानी कहाँ है? इनकी राजधानी सिमरावगढ़ में है। सिमरावगढ़ कहाँ पड़ता है? नेपाल में। ये सभी बातें लिखी हुई है। तो मिथिला के कर्नाट वंश के शासकों की राजधानी कहाँ पड़ती है? मिथिला के कर्नाट वंश के शासकों की राजधानी सिमरावगढ़ है, जो अब कहाँ है? अब नेपाल तराई के पूर्वोत्तर क्षेत्र में स्थित है। तो देखिए इधर आपको दिख रहा है कि पाल वंश भी है, हालांकि पतनाशील अवस्था में है। इधर सेन वंश है जिनका बिहार पर भी प्रभाव था, बंगाल में तो प्रभाव था ही, बंगाल में नदिया जिनकी राजधानी भी हुआ करती थी। इधर आप देखेंगे तो कर्नाट वंशीय शासक हैं, किधर? मिथिला के क्षेत्र में, तिरहुत के क्षेत्र में। तो आपको दिख रहा है कि पाल वंश है, इधर सेन वंश का आक्रमण है लगातार, इधर तिरहुत के क्षेत्र में मिथिला के कर्नाट वंश हैं। और आप देखिएगा तो सेन वंश के जो शासक हैं उनका जो जो संघर्ष है, सेन वंश के शासकों का संघर्ष आपको कर्नाट वंश के शासकों के साथ दिखेगा, जिसमें आप कर्नाट वंश के एक शासक हैं नरसिंह देव, उसके साथ बंगाल के सेन शासकों का संघर्ष आपको दिखेगा।
ठीक है, अब देखिएगा तो इसी कारण नरसिंह देव द्वारा क्या किया गया, तुर्कों के साथ सहयोग किया गया। जब आपसे ही में ही लड़ रहे हैं तो भाई नरसिंह देव सहयोग मांगता है किसका, तुर्कों का, और तुर्कों का वो सहयोग करता भी है। ठीक है, जब बख्तियार खिलजी के अभियान बिहार के क्षेत्र में हुए तब भी देखिएगा नरसिंह देव ने क्या किया, उसे नजराना और भेंट राशि देकर क्या किया, संतुष्ट किया। अब देखिए क्या यहां पर गेम है। एक तो भाई सेन शासकों का जो है वो आक्रमण हो रहा है, तो अब सेन शासकों का आक्रमण है, इधर नरसिंह देव है मिथिला के कर्नाट वंशीय शासक, इनको लग रहा है कि तुर्कों के साथ ही सहयोग करना अभी उचित रहेगा। जब आपका बुद्धि भ्रष्ट होता है तो आप इसी तरीके का काम करते हैं, तो इसी तरीके से उन्होंने काम किया। उसने अपनी प्रतिभा को न दिखाते हुए तुर्क शासकों के साथ सहयोग किया। और देखिएगा तो तुर्क शासक बख्तियार खिलजी का अभियान जब बिहार के क्षेत्र में होता है तब भी उसको क्या दे रहा है, गिफ्ट आइटम दे रहा है। ठीक है, नजराना भेंट कर रहा है, भेंट राशि देकर संतुष्ट करने का प्रयास कर रहा है। नरसिंह देव का क्षेत्र तिरहुत और दरभंगा के इलाके में फैला हुआ था। अब देखिएगा तो तेरहवीं शताब्दी में बिहार के जो तुर्क प्रांतपति हैं उनके द्वारा लगातार तिरहुत क्षेत्र पर आक्रमण किए गए, अभियान किए गए। ठीक है, अब देखिए नरसिंह देव सहयोग करता है, लेकिन आपको पता है कि तुर्क शासक सहयोग लिए और फिर भाई हमको जो करना है वही हम करेंगे। तिरहुत के क्षेत्र का जो शासक है उस समय का नरसिंह देव, यह सहयोग तो करता है, लेकिन बाद में तेरहवीं शताब्दी के राउंड में क्या होता है तो तुर्क जो वहां के प्रांतपति हैं, जो क्षेत्र के तुर्क के प्रांतपति हैं बिहार में, वो क्या करते हैं, वो आपको दिखेगा तो रेगुलर तिरहुत क्षेत्र पर सैनिक अभियान किए हुए हैं। और जो समकालीन तिब्बत यात्री है, क्या नाम है, धर्मस्वामीन। आपको पता है कि, कि बख्तियार खिलजी के अभियान के बाद भी धर्मस्वामीन नालंदा आता है, यह आपको बताया था मैंने अभी। तो समकालीन तिब्बत यात्री धर्म धर्मस्वामी ने इस क्षेत्र में तुर्क सेनापति तुगरिल तुगन के असफल अभियान की चर्चा की है। अब देखिए तो उस समय मैंने आपको बताया कि तेरहवीं शताब्दी में चूंकि क्या हुआ, तेरहवीं शताब्दी में तुर्क प्रांतपतियों का अभियान हो रहा है तिरहुत और दरभंगा के क्षेत्र में, और उसमें जो सेनापति है उसका नाम क्या है, तुगरिक तु, तुगरिक तुगरिल तुगन। और जो उस समय शासक है, शासक कहाँ का होगा, मिथिला के कर्नाट वंश का, वो कौन है, राम सिंह देव, राम सिंह देव। लेकिन ये क्या बताते हैं धर्मस्वामिन जो तिब्बत के यात्री हैं कि ये असफल अभियान था, किनका, इनका, तुर्कों का यह एक असफल अभियान था। क्लियर है।
बाद में देखिएगा तो कर्नाटक शासकों के साथ दिल्ली के सुल्तानों का संपर्क बना रहा। सामान्यतः दिल्ली सल्तनत के प्रांतपति जो बिहार और बंगाल के क्षेत्र में नियुक्त होते थे वो क्या है, आपको पता है कि इधर दिल्ली सल्तनत भी आ गया। कब आया है? दिल्ली सल्तनत में आपको दिखेगा कि कुतुबुद्दीन ऐबक है, उसके बाद इल्तुतमिश है। तो 1206 से 10 में कुतुबुद्दीन ऐबक आ गए, 1211 से 36 में इल्तुतमिश है। तो इधर दिल्ली सल्तनत भी आपको दिख रहा है कि दिल्ली सल्तनत की स्थापना हो चुकी है। तो दिल्ली कर्नाट शासकों के साथ दिल्ली के सुल्तानों का संपर्क निरंतर बना रहा है। और सामान्यतः दिल्ली सल्तनत के प्रांतपति, प्रांतपति मतलब जो प्रमुख होते हैं प्रांत के, जो बिहार और बंगाल के क्षेत्र में नियुक्त थे, कर्नाट शासकों से नजराना प्राप्त करते थे। इधर तो तुर्कों के साथ उनके संबंध बने ही रहे, उनको भी नजराना दिया ही बख्तियार खिलजी को अभियान के समय। और इधर देखेंगे तो इधर आपको दिखेगा कि दिल्ली सल्तनत के प्रांतपतियों को भी ये लोग नजराना भेंट देते ही रहते थे। ठीक है, इस क्षेत्र की विजय अंततः मीन्स कर्नाट क्षेत्र, मिथिला के कर्नाट शासक, मिथिला के कर्नाट शासक, कर्नाट क्षेत्र नहीं, मिथिला का क्षेत्र, तिरहुत का क्षेत्र, इस क्षेत्र में आप देखेंगे अंततः विजय ग्यासुद्दीन तुगलक के का कब होता है? ग्यासुद्दीन तुगलक के द्वारा किया जाता है। बंगाल उनका जो अभियान था उससे लौटते समय, जब वो बंगाल अभियान से लौट रहे थे तो तुगलक वंशीय शासक ग्यासुद्दीन तुगलक के द्वारा ये तिरहुत और दरभंगा के क्षेत्र पर अधिकार किया जाता है। और इस समय कौन है शासक? इस समय जब यह अधिकार होता है उस समय कर्नाट वंश का शासक कौन है? हरि सिंह देव। क्या नाम है? हरि सिंह देव। ठीक, तो एक नरसिंह देव था जो बख्तियार खिलजी को नजराना दे रहा है, एक हरि सिंह देव है जो फाइनली ग्यासुद्दीन तुगलक के सामने हार जाता है और आक्रमण का वो तुर्क सेना के साथ आक्रमण का वह सामना न कर सका और कहां भाग गया? नेपाल की तराई क्षेत्रों में। तो आक्रमण का सामना भी वह न कर सका। हालांकि उसने, आप देखेंगे तो उसने क्या किया है, एक समाज सुधारक के रूप में हालांकि हरसिंह हरि सिंह देव ने काम अवश्य किया है। पंजी पंजी व्यवस्था का स्टार्टिंग किया हरि सिंह देव ने। हरि सिंह देव का आपको शासनकाल दिखेगा बारह सौ उन्यासी से सेवन थर्टीन थर्टीन फाइव। एक महान समाज सुधारक के रूप में काम तो अवश्य किया, लेकिन ग्यासुद्दीन तुगलक के सामने ये खड़ा भी नहीं हुआ, पलायन पहले ही कर गया, नेपाल के तराई इलाकों में यह भाग गया। तो यह है, इसने पंजी व्यवस्था की शुरुआत की, पंजी प्रबंध जिसको कहा जाता है। पंजी प्रबंध क्या है भाई? पंजी प्रबंध में क्या है कि भाई लोगों का डिटेल रखा जाता है, रजिस्ट्रेशन रखा जाता है, उनके बारे में उनका कुल वंश सबका एक डिटेल टाइप का बनाया गया। तो एक पंजी प्रबंध व्यवस्था का जो की जो शुरुआत है वो हरि सिंह देव के द्वारा की गई। तो यहां तक कोई दिक्कत?
क्लियर है। चलिए इसके बाद में देखिए बिहार में तुर्क शासन। तो बिहार में तुर्क शासन की स्थापना से संबंधित कुछ बातों को हम लोग देख लेते हैं। देखिए हुआ क्या है, तो 12वीं और 13वीं शताब्दी के मोड़ पर क्या है, तुर्क आक्रमण के समय बिहार एक संगठित राजनीतिक इकाई नहीं था। आपको पता ही है, इधर कर्नाट वंश के शासक, इधर पाल वंश, इधर सेन वंश। तो आपको दिख रहा है कि एक संगठित इकाई के रूप में नहीं है, एक संगठन में शक्ति होती है। तो यहाँ संगठन तो है ही नहीं, कुछ स्थानीय शासक भी हैं दक्षिण बिहार के क्षेत्रों में। तो उसके कारण क्या है कि यहाँ पर एक संगठित राजनीतिक इकाई नहीं थी। <coughs> उसके बाद देखेंगे उत्तर बिहार का जो अधिकांश भाग है उस समय मिथिला के कर्नाट शासकों के अधीन, मध्य बिहार विभिन्न छोटे छोटे शासकों के अधीन था। अब देखिए तो इसका फायदा कौन उठाता है, बिहार में तुर्क सत्ता को स्थापित करने का फायदा कौन उठाता है? हम लोग कहते हैं कि उसकी उसका श्रेय, श्रेय नहीं है। हम लोग जब संगठित थे ही नहीं तो भाई श्रेय थोड़े है। श्रेय तब मिलता जब संगठित होने के बाद भी वो, वो हम पर आक्रमण करके और हमारे क्षेत्र पर अधिकार जमाता। लेकिन वह श्रेय नहीं बोलेंगे, श्रेय ऐसे लिखा जाता है लेकिन यह श्रेय नहीं है, यह हम लोगों की ही कमी थी जिसके कारण बिहार के क्षेत्र पर तुर्क सत्ता स्थापित हुई। और तुर्क सत्ता की स्थापना का वास्तविक श्रेय किसे जाता है? बख्तियार खिलजी को जाता है। और यह बनारस और अवध क्षेत्र के सेनापति मालिक मलिक हसमुद्दीन का सहायक था। यह मलिक हसमुद्दीन का सहायक है जो बनारस और अवध क्षेत्र के सेनापति थे उनका। ठीक है, अब देखेंगे तो उसने 12वीं और 13वीं शताब्दी के मोड़ पर बिहार में कर्मनाशा नदी, बिहार यूपी के बॉर्डर से यह क्या करता है, कर्मनाशा नदी के पूर्वी ओर सैनिक अभियान करता है। आप देखेंगे तो यह बिहार और यूपी के सामने इर्द गिर्द बहती है कर्मनाशा नदी, और वहां से आप देखेंगे तो वहां से यह अभियान करने का प्रयास करता है। कौन? बख्तियार खिलजी। और फाइनली ये आप तो पता ही है कि ये क्या करता है, ये तुर्क जो सत्ता है उसका वास्तविक संस्थापक तो ये बन ही जाता है और बिहार में तुर्क सत्ता की स्थापना कर ही लेता है। क्लियर है? ठीक है। तो कर्मनाशा नदी के पूर्वी ओर सैनिक अभियान करता है। कर्मनाशा नदी कहां से निकलती है आप लोगों को पता है? कर्मनाशा नदी कहां से ओरिजिनेट करती है? बिहार के कैमूर जिले से। देखेंगे एक बार मैप में दिखा दूं तो समझ में ज्यादा अच्छे से आएगा। बिहार के कैमूर जिले से कर्मनाशा नदी ओरिजिनेट करती है। उत्तर प्रदेश और बिहार के सीमा वाले इलाके में ये फ्लो भी करती है। तो यह देखिए यहां से इस भाग से। तो यहां देखिए कैमूर है इस भाग से, और कह रहा है कि इसके पूर्वी भाग, मतलब पूर्वी मतलब बिहार, बिहार का इलाका, इस क्षेत्र में क्या करने का प्रयास करता है? इस क्षेत्र में पूर्वी भाग जो आपको इधर वाला दिख रहा होगा, ये ब्लू वाला, ये ब्लू वाला, इस क्षेत्र में, ये मान लो कर्मनाशा नदी है, तो इस क्षेत्र के पूर्वी भाग से आपको दिखेगा, तो वो पूर्वी भाग में अपना सफल अभियान करने का प्रयास करता है। कौन? बख्तियार खिलजी। अब यहां पर सवाल ये उठता है कि जब बख्तियार खिलजी ने आक्रमण कर रहा था तो उस समय बिहार का शासक कौन है? तो देखेंगे तो जब बख्तियार खिलजी आक्रमण कर रहा है तो उस समय जो बिहार का शासक है, पाल वंश का जो शासक है वो कौन है? इंद्र प्रद्युम्न पाल। क्या नाम है उसका? इंद्र प्रद्युम्न पाल। कहीं तो लिखा है इंद्र प्रद्युम्न पाल, ठीक है। और बिहार की पहली महत्वपूर्ण सफलता उसकी कौन है? ओदांतपुरी, ओदांतपुरी महाविहार जो कि बिहार शरीफ में है, नालंदा में है, उसकी विजय। तो सबसे पहला सफल अभियान अगर कहा जाए बख्तियार खिलजी का तो कौन सा माना जाएगा? ओदांतपुरी, ओदांतपुरी महाविहार, या फिर आप कहेंगे उदांतपुरी पर विजय। उदांतपुरी कहाँ है? नालंदा में। संस्थापक गोपाल थे इसके। इस पर विजय बख्तियार खिलजी की पहली सफलता मानी जाती है और लगभग यह ग्यारह सौ अंठानवे ईस्वी में पूरी होती है। तो पाल वंश के शासक हैं इंद्र प्रद्युम्न पाल। आपको पता है सेन वंश के भी शासक थे। सेन वंश के शासक कौन थे? लक्ष्मण सेन। उस टाइम पाल वंश का जो प्रभाव था, पाल वंश के जो शासक थे बिहार में, वो इंद्र प्रद्युम्न पाल हैं और सेन वंश के शासक हैं लक्ष्मण सेन। अब आप देखिएगा तो यहां पर अभियान कंप्लीट करने के बाद, नालंदा विश्वविद्यालय में अभियान कंप्लीट करने के बाद ये कहा जाता है? यह 1204 में नदिया, नदिया कहाँ है? बंगाल पर, बंगाल पर चढ़ाई करता है। तो ग्यारह सौ अंठानवे में यहां पर आक्रमण करने के बाद नालंदा महाविहार और उदांतपुरी महाविहार को तहस नहस कर देने के बाद यह किधर चढ़ाई करने का प्रयास करता है? तो बारह सौ तीन चार में यह बंगाल पर चढ़ाई करता है। बंगाल में भी एक नदिया का इलाका है, वहां पर चढ़ाई करता है। और नदिया किसकी राजधानी थी? जो उस समय सेन वंश के शासक लक्ष्मण सेन थे। मैंने बताया जब बख्तियार खिलजी का आक्रमण हो रहा था तो उस समय पाल वंश के शासक इंद्र प्रद्युम्न पाल हैं, सेन वंश के शासक लक्ष्मण सेन हैं। सेन वंश के शासक लक्ष्मण सेन की राजधानी बंगाल में नदिया में है। वहां पर वो अपना प्रभाव जमाने का प्रयास करता है और नदिया पर सफल अभियान करता है। हालांकि आप देखेंगे तो उसे किसी विरोध का सामना करना ही नहीं पड़ा, क्योंकि लक्ष्मण सेन उससे भयभीत होकर बिना युद्ध किए ही भाग गया। और फाइनली आप देखेंगे तो नदिया इलाके में जो लक्ष्मण सेन का साम्राज्य था, उस इलाके में भी बख्तियार खिलजी की का प्रभाव बन जाता है, प्रभाव जम जाता है।
और उसके बाद वह अपनी राजधानी नदिया के पास ही है, लखनौती। तो बख्तियार खिलजी ने अपनी राजधानी कहां बनाई है? लखनौती, जिसको कहा जाता है लख, क्या है नाम, नाम लक्ष्मण वटी, लक्ष्मण वटी में बनाया। क्लियर है? क्लियर है। उसके बाद देखेंगे तो उसने यहां पर थोड़ा ऐबक की बात आ रही है, तो ऐबक की संप्रभुता औपचारिक रूप में स्वीकार की, लेकिन और ऐबक कौन? कुतुबुद्दीन ऐबक। दिल्ली सल्तनत मैंने आपको बताया, दिल्ली सल्तनत का प्रभाव है 1204 से 1210 तक, और 1204 में ही यह अभियान होता है। तो फाइनली देखेंगे तो बख्तियार खिलजी ने ऐबक की अधीनता स्वीकार की, लेकिन मृत्यु तक वह इस क्षेत्र का शासक बना ही रहता है। और इस, इसकी मृत्यु के उपरांत संभवतः ऐबक द्वारा इस क्षेत्र पर अधिकार कर लिया जाता है। ठीक है, लेकिन कहा जाता है कि बिहार पर नियंत्रण बनाए रखना दिल्ली के सुल्तानों के लिए काफी कठिन हुआ। बिहार के पूर्व क्षेत्र में बंगाल का क्षेत्र था और भौगोलिक कारण से बिहार और बंगाल की राजनीतिक परिस्थितियां एक जैसी थी। अब बगले में है तो ज्योग्राफिकल कंडीशन भी सेम था, काफी डिस्टेंस है दिल्ली से। अब कोई अटैक होगा, अब दिल्ली से आएंगे तब तो उसका उसका जो है संभालेंगे, फ्लाइट थोड़े है, तो संभव नहीं था कि भाई अब बंगाल और बिहार के क्षेत्र में दिल्ली से नियंत्रण बनाया जा सके। तो इसके लिए चाहे तो योग्य प्रांतपति की आवश्यकता थी, प्रांत के प्रमुख की आवश्यकता थी जो दिल्ली सल्तनत के अधीन होता, लेकिन स्टार्टिंग में इनके लिए काफी मुसीबत पड़ रहा था दिल्ली के सुल्तानों के लिए। ठीक, तो यहां पर दिल्ली के सुल्तानों के लिए मुश्किल हो रहा था बंगाल बिहार के क्षेत्र में शासन करना। एक तो दूरी है, आवागमन की थोड़ी समस्या है, स्थानीय सामंत, स्थानीय शासकों की महत्वाकांक्षा है, ये सब ऐसी चीजें थी जिसके कारण आपको देखेंगे तो आ, मुश्किल था दिल्ली सल्तनत का बंगाल बिहार इन सब क्षेत्र पर प्रभाव बनाना। ठीक है, आप देखेंगे तो यहां पर आपको मिलेगा कि अंततः बिहार का क्षेत्र दिल्ली और बंगाल के सुल्तानों के बीच एक अखाड़ा बना रहता है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि बंगाल का जो इलाका है वहां पर भी अब कुछ कुछ शासक उभर जाते हैं। बंगाल में भी अलगाववादी भावना विकसित होती है। बंगाल में स्वतंत्र राज्यों का निर्माण कई बार हुआ।
और बंगाल के शासक भी क्या हैं, बिहार पर अपना प्रभुत्व जमाने का प्रयास कर रहे हैं। तो बंगाल और बिहार मैंने आपको बताया दिल्ली सल्तनत के लिए मुश्किल था। इधर बंगाल में अलगाववादी भावना हुई कि हम अलग होंगे और बंगाल स्वतंत्र होना चाहता था, और कई बार स्वतंत्र आप देखेंगे तो राज्यों का निर्माण भी हुआ, शासक हुए, और शासक चाहते थे कि हम बिहार पर भी कब्जा कर लें। दिल्ली सल्तनत का प्रभाव बन नहीं रहा था। दिल्ली सल्तनत चाहता था कि बिहार पर उसका प्रभाव हो, इधर बंगाल के शासक चाहते थे कि मेरा प्रभाव हो। इस बीच के कारण क्या हुआ, बंगाल और बिहार की, बंगाल का जो, बंगाल और जो ये हैं दिल्ली सल्तनत, इसके बीच का जो अखाड़ा बन गया, लड़ाई का अखाड़ा बन गया, कौन सा क्षेत्र, अपना बिहार का इलाका। ठीक है, यहां पर एक महत्वपूर्ण फैक्ट है कि इल्तुतमिश जो 1211 से 1236 का दिल्ली सल्तनत का शासक है, इल्तुतमिश बिहार में सैनिक अभियान करने वाला पहला दिल्ली का सुल्तान था। यह फैक्ट आपसे पूछा जा सकता है। अब क्या है, उस समय बंगाल के शासकों का भी प्रभुत्व हो जाता था बिहार के क्षेत्र में। तो इल्तुतमिश ने क्या किया कि बंगाल के शासक हिसामुद्दीन एवज को पराजित कर बिहार पर अधिकार कर लिया था, लेकिन उसके उत्तराधिकारी इस क्षेत्र पर नियंत्रण बनाने में असफल रहे थे। मीन्स इल्तुतमिश के बाद जो आए वो असफल रहे। हालांकि इल्तुतमिश आप देखेंगे तो इल्तुतमिश ने बिहार के क्षेत्रों पर अपना प्रभाव जमाने का पूरा प्रयास किया और दिल्ली सल्तनत में शामिल करने वाला आप देखेंगे तो इल्तुतमिश बिहार को दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत शामिल करने वाला पहला शासक माना जा सकता है। तो दिल्ली सल्तनत के, के अंतर्गत लाने वाला बिहार कौन लाया? इल्तुतमिश, दिल्ली सल्तनत के अंदर। क्लियर है? और उसने बंगाल के शासक हिसामुद्दीन एवज को पराजित कर बिहार पर अधिकार कर लिया था। अब देखेंगे तो बलबन ने पुनः इस क्षेत्र में अभियान किए जब उसने तुगरिल के विद्रोह का दमन किया। हालांकि अब इसमें वही सब बातें हैं कि दिल्ली सल्तनत का कोई भी शासक उस तरह से प्रभावी नहीं रहा, मतलब स्पेशली जो इल्तुतमिश के उत्तराधिकारी हैं, बाद में तो गयासुद्दीन तुगलक वगैरह आते ही हैं। आप देखेंगे तो तुगलक काल में बिहार के, बिहार पर दिल्ली के सुल्तानों का निर्णायक वर्चस्व स्थापित हुआ है। पहली बार दिल्ली सल्तनत के अधीन बिहार को लाने वाला शासक इल्तुतमिश है, लेकिन जिसको कहा जाता है इल्तुतमिश के बाद उसका उत्तराधिकारी है सब बेकार है। उसके बाद आता है तुगलक काल। अब तुगलक काल में आप देखेंगे तो तुगलक काल में आपको देखने को मिलेगा कि जो बिहार का इलाका है उस पे वर्चस्व, निर्णायक वर्चस्व तुगलक काल में ही स्थापित होता है। आपने अभी देखा कि मिथिला के कर्नाट वंशीय शासक को जो हरि सिंह देव हैं उसको गयासुद्दीन तुगलक तेरह सौ चौबीस पच्चीस के समय बंगाल अभियान से लौटते समय क्या करते हैं, उसको पराजित करते हैं और तिरहुत के क्षेत्र पर, दरभंगा के क्षेत्र पर अपना प्रभाव जमाते हैं। उसके बाद आप देखेंगे तो तुगलक तिरहुत का क्षेत्र को तुगलक साम्राज्य में मिला लिया गया और उसे तुगलकपुर का नया नाम दिया गया। तो तुगलकपुर जो नाम है वो तिरहुत के क्षेत्र का ही है, जब तिरहुत को अपने साम्राज्य में मिला लिया जाता है। ठीक है, क्लियर है। मोहम्मद बिन तुगलक, अब मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में देखिएगा तो मोहम्मद बिन तुगलक ने, हालांकि आप देखेंगे मोहम्मद बिन तुगलक के समय भी क्या हुआ, हरि सिंह देव के विरुद्ध अभियान करके उसको फाइनली पहाड़ियों में शरण लेने पर बाध्य कर दिया। तो जो भी बचा कुचा काम था गयासुद्दीन तुगलक का, उसको मोहम्मद बिन तुगलक एमबीटी ने पूरा कर दिया और वह फाइनली हरि सिंह देव पहाड़ियों पर शरण लेता है। तिरहुत का क्षेत्र तुगलक साम्राज्य में मिला लिया जाता है मोहम्मद बिन तुगलक के समय पर। यह मोहम्मद बिन तुगलक के समय में होता है तिरहुत का क्षेत्र, क्योंकि गयासुद्दीन तुगलक ने तो अपना आधा काम कर दिया था, लेकिन फाइनली जो उसको शामिल किया जाता है तिरहुत के क्षेत्र को, वो किया जाता है मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम। और इस क्षेत्र का नाम क्या कर दिया गया, तुगलकपुर। तुगलकपुर को इस क्षेत्र का नाम कर दिया गया। और देखिए इसके अलावा आपको दिखेगा तो इस सुल्तान ने दरभंगा में एक दुर्ग बनवाया, एक किले का निर्माण करवाया और जामा मस्जिद का भी निर्माण करवाया। उस समय के सूफी संत हजरत सैफुद्दीन याहिया मनेरी के मलफुजात, मलफुजात मतलब युक्तियों का संकलन, जो बोला गया है उसका संकलन, और मनाकिबुल असाफिया जैसी रचनाओं से तुगलक काल के इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। तो ये सब चीजें हैं, ये थोड़ा सा फैक्ट है जो आपको याद करना पड़ेगा। उसके बाद है एफएसटी फिरोज शाह तुगलक। वह भी अपने बंगाल अभियान के बाद आप देखेंगे तो उसके बाद बिहार आता है बंगाल अभियान के क्रम में, और से, उसकी सेना संभवतः झारखंड क्षेत्र से बंगाल की ओर बढ़ी थी। मतलब उस समय तो ये बिहार का ही पार्ट, पार्ट है, तो, तो बिहार जो बंगाल अभियान के समय ये दिल्ली सल्तनत का शासक फिरोज शाह तुगलक, तुगलक वंशीय शासक बंगाल अभियान करना चाहता है और उस, उस बंगाल अभियान के दौरान वो बिहार से गुजरता है, क्योंकि उस समय झारखंड बिहार का ही इलाका होगा। सीरते फिरोज शाही में सुल्तान द्वारा बिहार के प्रसिद्ध संत शेख अहमद चिरमपोश से भेंट करने की चर्चा भी मिलती है। तो ये फिरोज शाह जो संत शेख अहमद चिरमपोश हैं उनसे भी भेंट करने की चर्चा मिलती है। और आपको यह भी दिखेगा कि राजगीर के कुछ जैन मंदिरों को भी फिरोज शाह तुगलक ने क्या किया था, फिरोज शाह तुगलक ने उन्हें अनुदान दिया था। फिरोज शाह तुगलक ने अनुदान दिया था।
क्लियर है? तुगलक काल में आपसे पूछ सकता है कि तुगलक काल में बिहार की राजधानी कहाँ है, तो तुगलक काल में बिहार की राजधानी बिहार शरीफ है। हालांकि Imtiyaz Ahmed सर की पुस्तक में ये नहीं लिखा है कि बख्तियार खिलजी की मृत्यु कहाँ हुई, तो बख्तियार खिलजी की जो मृत्यु है वो, और मृत्यु के बाद जो उसका शव है वो दफनाया गया बिहार शरीफ के इमादपुर मोहल्ले में। बख्तियार खिलजी ने बख्तियारपुर की स्थापना की। बख्तियारपुर आप देखते ही होंगे, बाढ़ बख्तियारपुर का जो इलाका है, बख्तियारपुर का जो क्षेत्र है, उसकी भी स्थापना बख्तियार खिलजी तुर्क शासक के द्वारा ही की गई थी। ठीक है, तुगलक काल में ही माना जाता है कि इस राज्य और इसकी तात्कालिक राजधानी का नाम बिहार इसी काल में पड़ा था, इसी काल में यह पड़ा था। चला जाए तो ये था आज का हमारा। कल हम लोग इसके आगे पढ़ेंगे और इसके आगे हम लोग बिहार में अफगान प्रभुत्व पढ़ेंगे, जो भी तुगलक काल में, तुगलक काल में लिखा है कि बिहार के प्रशासकों में महत्वपूर्ण मलिक इब्राहिम है, जिनको मलिक बया के नाम से जाना जाता है। इसको स्टार्ट करेंगे थोड़ा बैकग्राउंड देकर, कल इसको, कल पर कल या परसों इसको स्टार्ट करेंगे। Hello, good evening, welcome to Unacademy. Unacademy के इस यूट्यूब platform पर सभी बच्चों का स्वागत है। Imtiyaz Ahmed सर की मिडिवल history पर हम लोग डिस्कशन कर रहे थे और यह मिडिवल history का हमारा पार्ट टू है। कल क्लास नहीं हो पाई थी कुछ कारणों तो आज पार्ट टू को हम लोग कंप्लीट करेंगे। हमने इसमें क्या पढ़ा था देखिएगा, तो बिहार में अफगान प्रभुत्व हम लोगों को पढ़ना था। इसके पहले का जो भी टॉपिक था उसको हम लोगों ने पढ़ लिया था। तो बिहार में अफगान प्रभुत्व से हम लोग आज स्टार्ट करेंगे। ये पेज नंबर कितने में है बिहार में अफगान प्रभुत्व, ये तो बुक से बताना पड़ेगा ताकि किसी का जो अगर कोई पढ़ना चाहते हैं तो वो उनको पता चल जाए। तो ये पेज नंबर है पेज नंबर 20। ये पेज नंबर कितना है? पेज नंबर 20। ठीक है, पेज नंबर 20।
Imtiyaz Ahmed sir की पुस्तक में। तो बिहार में अफगान प्रभुत्व, ठीक है, तेरह सौ अंठानवे निन्यानवे में आपको पता है कि तैमूरों का आक्रमण हुआ और तैमूर के आक्रमण के फलस्वरूप जो तुगलक साम्राज्य था उसका विघटन हुआ, ठीक है। बिहार का क्षेत्र अपने पश्चिम में संगठित जो जौनपुर राज्य था यूपी का, उसका एक अंग बन गया। बक्सर और दरभंगा तक जौनपुर का, जौनपुर के राज्य का विस्तार हुआ। तो जौनपुर राज्य का बिहार एक अंग बन चुका था। मैं मैप अगर दिखाऊं तो आपको समझ में आएगा कि बिहार का जो पश्चिमी छोर है वो वहां पर है जौनपुर, उत्तर प्रदेश के पास, उत्तर प्रदेश में, और उसका अंग जो है वो बिहार बन गया था। बक्सर दरभंगा तक आपको दिखेगा कि जौनपुर का प्रभाव है बक्सर दरभंगा तक। तो आपको दिखेगा कि बक्सर दरभंगा, यहां देखिए, यहां पर है, इस इलाके में क्या है, यहां पे, यहां पे है आपका बक्सर, इधर यूपी है, इधर जौनपुर का राज्य था और इसके प्रभाव में आ गया बक्सर का भी इलाका, और इधर दरभंगा आपको दिख रहा है यहां पर। तो ये सब क्षेत्र जो है वो आप समझेंगे तो बिहार का कुछ आंशिक क्षेत्र किसके हिस्से में आ गया या किसके प्रभुत्व में आ गया, तो वो है जौनपुर के प्रभुत्व में, जौनपुर के शासकों के प्रभुत्व में आ गया। जौनपुर के सरकी शासक और बंगाल के हुसैन शाही शासकों के बीच इन बिहार के क्षेत्रों के लिए लंबा संघर्ष हुआ, जो आगे चलकर आपको दिखेगा जौनपुर पर दिल्ली की विजय के बाद और बंगाल के शासकों के बीच भी, दिल्ली और बंगाल के शासकों के बीच भी चलता रहा। तो ये उतना महत्वपूर्ण बात नहीं है अगर बिहार के इतिहास के दृष्टिकोण से देखेंगे। हालांकि यह बस जानने का, जानने के दृष्टिकोण से सही है कि यहां पर क्या हो रहा था। यहां पर देख रहे हैं आप तो जौनपुर के सरकी शासक और बंगाल के हुसैन शाही शासक, तो सरकी शासक और इधर हैं बंगाल के हुसैन शाही शासक, ये दोनों आपस में लड़ रहे थे। क्यों भाई? इसलिए ताकि क्या किया जाए, ताकि बिहार के क्षेत्र पर अपना प्रभाव जमाया जाए, ठीक है, बिहार के क्षेत्र पर अपना प्रभाव जमाया जाए। और इसके बाद आप देखेंगे तो सिकंदर लोदी, लोदी वंश आप जानते होंगे, जब आप पढ़ते होंगे दिल्ली सल्तनत तो उसमें लोदी भी पढ़ते होंगे। तो लोदी के बिहार सब सर, बिहार शरीफ अभिलेख से आपको पता चलता है कि चौदह सौ पंचानवे छियानवे में हुसैन शाह सरकी को पराजित कर उसने दरिया खान नुहानी, क्या नाम है, दरिया खान नुहानी, इसको क्या बनाया, इसने इसको बिहार का प्रशासक नियुक्त किया है। इसका नाम याद रखिएगा दरिया खान नुहानी का, क्योंकि ये परीक्षा के दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट नाम भी है।
तो हुसैन हुसैन शाह सरकी, जो सरकी शासक है, आपको पता है कि जौनपुर के सरकी शासक, इसको पराजित किया गया किसके द्वारा? सिकंदर लोदी के अभिलेख से पता होता है कि चौदह सौ पंचानवे छियानवे में उसने किसको पराजित किया है भाई? हुसैन शाह सरकी को, जौनपुर के सरकी शासक हुसैन शाह सरकी को। और उसके बाद बिहार का प्रशासक किसे नियुक्त किया? बिहार का प्रशासक नियुक्त किया उसने दरिया खान नुहानी को। ये नाम याद रखिएगा। और अंततः सिकंदर लोदी ने 1504 के आसपास बंगाल के साथ संधि कर मुंगेर के क्षेत्र को बंगाल और बिहार के मध्य सीमा रेखा का निर्धारण कर दिया। तो उस समय उस समय का जो अगर आप मैप देखिएगा तो क्या हुआ कि जो मुंगेर का एरिया था, ये वाला जो एरिया था, ये बंगाल और बिहार का क्या बन गया, एक सीमावर्ती इलाका बन गया, सीमा वाला क्षेत्र बन गया। यही बोल रहा है यहां पर। अब चूंकि नुहानी शासक दरिया खान नुहानी का को इन्होंने क्या बनाया था, बिहार में प्रशासक, तो ऑब्वियसली बात है कि जब बिहार में वो प्रशासक बनेंगे, धीरे धीरे क्या हुआ, कालांतर में लोदी शासकों के शासनकाल में नुहानी शासक यहां पर काफी समृद्ध होते चले गए, इनकी स्थिति काफी मजबूत होते चली गई, सुदृढ़ होते चली गई। जिसके बाद आपको दिखेगा कि इस क्षेत्र के गवर्नर, जो बिहार क्षेत्र के गवर्नर थे, दरिया खान नुहानी से इब्राहिम लोदी के संबंध अच्छे नहीं थे। नुहानी शासक की स्थिति बिहार में मजबूत थी, लेकिन उनके संबंध इब्राहिम लोदी के साथ अच्छे नहीं थे और वह एक स्वतंत्र राज्य के निर्माण के लिए विचार कर रहा था, परंतु 1523 में उसकी मृत्यु ही हो गई। तो 1523 में मृत्यु ही हो गई किसकी भाई? आपकी दरिया खान नुहानी की। 1526 में पानीपत की लड़ाई में इब्राहिम लोदी की हार के बाद आप देखेंगे दिल्ली और आगरा पर मुगलों का अधिकार हो गया। तो इब्राहिम लोदी हार गए 1526 में पानीपत की लड़ाई में। 1526 में उधर कौन है? बाबर है, 1526 से 1530 तक। तो उसमें क्या हुआ, इसमें मुगलों का अधिकार हो गया, क्योंकि इब्राहिम लोदी हार गया तो दिल्ली और आगरा के इलाके पर मुगलों का अधिकार हो गया। बिहार में सुल्तान कौन आए अब? बिहार में सुल्तान मोहम्मद शाह नुहानी, क्योंकि दरिया खान नुहानी आपको पता है एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना करना चाहता था। इब्राहिम लोदी के साथ उसके संबंध भी अच्छे नहीं थे, लेकिन वह फाइनली 1523 ईस्वी में ईस्वी में उसकी मृत्यु हो जाती है। उसके बाद इब्राहिम लोदी मैच अपना हार भी जाता है, संघर्ष हार भी जाता है पानीपत का बैटल, और दिल्ली और आगरा के क्षेत्र पर मुगलों का अधिकार भी हो जाता है।
बिहार में उस समय मजबूत कौन रहता है? सुल्तान मोहम्मद शाह नुहानी। यह कौन था सुल्तान मोहम्मद शाह नुहानी? यह जो दरिया खान नुहानी है, जिसको सिकंदर लोदी ने हुसैन शासक सरकी को पराजित करने के बाद, मतलब जौनपुर के शासक सरकी शासक को पराजित करने के बाद जिसको प्रशासक नियुक्त किया था, दरिया खान नुहानी। दरिया खान नुहानी का कौन है ये? सुल्तान मोहम्मद शाह नुहानी उसका बेटा है। और उसका निजी नाम क्या था याद रखना है, सुल्तान मोहम्मद शाह नुहानी का जो हम लोग बोलते हैं ना निकनेम, वो क्या था? बहार खान। बहार खान, बहार खान, ये याद रखिएगा। बहार खान बोलता है, फिर कभी-कभी आपको बहार खान भी दिखेगा, बहार खान, ठीक है। और यहां पर देखिएगा तो उसके साथ मतलब बहुत थे नुहानी और फरमूली कबीले के प्रमुख ने उसका जो है वो सहयोग भी किया मुगलों के साथ। हालांकि आप देखेंगे तो इनका आरंभिक वर्ष में संघर्ष भी हुआ और इन्होंने पश्चिम की दिशा में विस्तार के प्रयास किए, ठीक है। तो मुगलों के साथ भी इसका सम, जो संघर्ष होता है, मोहम्मद शाह नुहानी, इसने क्या किया था? बहार खान ने बेसिकली मोहम्मद शाह नुहानी की उपाधि, मोहम्मद शाह की उपाधि इसने धारण कर ली थी। इसका संघर्ष भी हुआ मुगलों के साथ, लेकिन फाइनली देखेंगे तो बाबर ने इसके लिए अफगानों के विरुद्ध किसको आदेश दिया? अफगानों के विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए हुमायूं, हुमायूं बाबर के बाद आता है 1530 से 40, फिर बीच में गैप है 1555 से 56। गैप कैसे है ये हम लोग पढ़ेंगे। तो हुमायूं को आदेश दिया था, क्यों भाई ऐसा तो कुछ किया होगा इसने, तो क्या किया था? जौनपुर पर अफगानों के नियंत्रण का प्रयास विफल कर दिया। तो अफगान जो है वो जौनपुर पर भी नियंत्रण का प्रयास करना चाहते थे और इन अफगानों को नियंत्रित करने के लिए आदेश दिया किसने? बाबर ने आपको हुमायूं को। और इसने क्या किया? इसने जौनपुर पर जो अफगानी शासक नियंत्रण करना चाहते थे उन अफगानी शासकों को के जो प्रयास थे उनको इसने इस आ, आ, क्या नाम है इनका, हुमायूं ने उसको विफल कर दिया। इस समय आप देखेंगे, इस समय बिहार में दो अफगान शासकों का नियंत्रण था। दक्षिण बिहार का क्षेत्र पूर्व में मुंगेर तक मोहम्मद शाह नुहानी के नियंत्रण में था। तो दक्षिण बिहार जो है, यहां पर अगर देखेंगे तो अगर ये मान लो कि अगर बीच से आपने इसको डिवाइड किया तो दक्षिण बिहार का क्षेत्र मतलब यहां मुंगेर तक, इसमें मोहम्मद शाह का प्रभाव है दक्षिण बिहार में। अरे मोहम्मद शाह का अभाव है। और उत्तरी बिहार के इलाका में आपको दिखेगा तो उत्तरी बिहार के जो इलाका है उसमें आपको कौन दिख रहा है, एक मिनट, नुसरत शाह, सुल्तान नुसरत शाह के अधीन था। उत्तरी बिहार का इलाका सुल्तान, बंगाल के सुल्तान नुसरत शाह के अधीन है। तो उत्तरी बिहार का इलाका जो है वो बंगाल के सुल्तानों के अधीन है। तो दक्षिणी बिहार का इलाका मोहम्मद शाह के अधीन और उत्तरी बिहार का जो इलाका है वह नुसरत शाह के अधीन है, नुसरत शाह जो बंगाल का शासक है। तो अफगानों के टाइम पे भी आपको बिहार में कुछ ऐसा ही देखने को मिलता है कि भाई जो उत्तरी बिहार का जो इलाका है और जो दक्षिणी बिहार का इलाका है यह अलग-अलग शासकों के अधीन है। क्लियर है? चलिए इसको इधर किया जाए, अब थोड़ा सा पढ़ा जाए इसमें ही, ठीक है। नुसरत शाह के अधीन था। बाबर का तो आपको पता है कि बाबर मुगल शासकों के साथ इनका संघर्ष चलता रहता था। तो बाबर का विरोध करने के उद्देश्य से अफगान शासक एक दूसरे से सहयोग कर रहे थे। ऑब्वियसली बात है कि दो अफगानी शासक है, इधर मुगल शासक है, अब दोनों अफगानी शासक इधर मिल जाते थे और इधर क्या करते थे भाई, बाबर का विरोध करेंगे दोनों मिलकर सामूहिक रूप से। इसी बीच मोहम्मद महमूद लोदी ने बिहार में संघर्ष ली और बिहार में शरण ली और मुगलों के विरुद्ध संघर्ष की तैयारी आरंभ की। इसी बीच महमूद लोदी का बात आ जाता है और वो बिहार में शरण लेता है महमूद लोदी। थोड़ा सा देखिए, इसमें आपको पढ़ने के लिए थोड़ा सा मध्यकालीन भारत का इतिहास समझना पड़ेगा। अगर मध्यकालीन भारत का इतिहास नहीं समझेंगे तो आपको लगेगा इब्राहिम लोदी कैसे आ गया, महमूद लोदी कैसे आ गया। तो ये सब थोड़ा सा एक बार आपको करना क्या होगा कि थोड़ा सा आपको जो भी लोदी डायनेस्टी है, अगर बिहार में अफगानों का प्रभुत्व पढ़ रहे हैं तो जो भी लोदी डायनेस्टी है, लोदी डायनेस्टी के बारे में थोड़ा सा आपको पढ़ना पड़ेगा, तब जाकर आपका काम बन जाएगा। ठीक है, चलिए चलिए तो महमूद लोदी ने, महमूद लोदी क्या कर रहा है, बिहार में शरण ले रहा है और मुगलों के विरुद्ध संघर्ष की तैयारी की। घाघरा की लड़ाई में, घाघरा की लड़ाई में बाबर ने इन अफगान शासकों को क्या किया, घाघरा की लड़ाई बड़ा फेमस लड़ाई है, पूछा भी जाता है ये घाघरा की लड़ाई, इसमें ये किसके समय पे लड़ा गया, बाबर के समय पे। और इसमें क्या किया, इन अफगानों को बाबर ने पंद्रह सौ उनतीस में क्या किया, पराजित कर दिया इन अफगान शासकों को जो उनको परेशान कर रहे थे।
तो घाघरा की लड़ाई में पंद्रह में बाबर ने इन अफगान शासकों को पराजित कर दिया। बाबर का समयकाल 1526 से लेकर 1530 है, ये आपको याद रखना है, ठीक। संभवतः उसने बक्सर और चौसा तक अधिकार कर लिया। किसने भाई? बाबर ने। बाबर बिहार के बक्सर और चौसा क्षेत्र तक, मीन्स बक्सर के आसपास के इलाका, जो समीपवर्ती इलाका है, जो नजदीक का इलाका है, उस पर इसने अधिकार कर लिया। मनेर तक आने और बड़ी दरगाह पर हाजिरी, हजीरा देने की चर्चा उसने स्वयं, हाजिरी देने की चर्चा उसने स्वयं तुजुके बाबरी में की है। तो ये सब कुछ बातें हैं जो बेसिक बात है कि भाई बताया है कि मैं मनेर तक आया हूं और हाजिरी दिया हूं यहां पर एक बड़ी दरगाह में। इसकी चर्चा बाबर किस पे करता है? स्वयं तुजुके बाबरी में करता है कि भाई मैं बिहार क्षेत्र में आया था। महमूद लोदी को विस्थापित कर बाबर ने मुहम्मद शाह के पुत्र जलाल खान को बिहार का प्रशासक नियुक्त किया। तो यहां पर ध्यान दीजिएगा, अब जो मुहम्मद शाह नुहानी था, आपको पता है दरिया खान नुहानी के बाद कौन आया? मुहम्मद शाह नुहानी, जिसको हमने बहार खान कहा। बहार खान के बाद बाबर किसको नियुक्त करता है? बहार खान या फिर मोहम्मद शाह नुहानी के पुत्र जलाल खान को बिहार का प्रशासक बनाता है। बाबर की मृत्यु और हुमायूं की आरंभिक कठिनाइयों का लाभ उठाकर क्या हुआ? पूर्वी भारत के अफगान ने फिर एक बार मुगलों के विरुद्ध संघर्ष कर दिया। बाबर का तो अफगानों के साथ युद्ध चल ही रहा था, उसमें घाघरा के युद्ध में उसने उसको पराजित भी किया। लेकिन अब जैसे ही बाबर की मृत्यु हुई, वैसे ही फिर से अफगानों ने यह संघर्ष और तेज कर दिया। और इस बार कौन था सामने? इस बार सामने था बाबर का पुत्र हुमायूं। हुमायूं ने 1532 में दौड़ा की लड़ाई में अफगानों को पराजित किया, ठीक है। और इसी के साथ क्या हुआ? बिहार में नूहानियों का सत्ता का अंत होने लगा। आपको पता है कि मोहम्मद शाह के पुत्र जलाल खान को प्रशासक नियुक्त किया था। जलाल खान भी नूहानी ही है, लेकिन अब चूंकि जैसे ही बाबर की मृत्यु हुई उसके बाद अब समस्या आने लगी फिर से कि अफगान शासक फिर से अपना जो है अफगान शासकों के द्वारा फिर से संघर्ष को गति दी गई। और इस बार सामने आपको मैंने बताया, इस बार सामने है उनके पुत्र हुमायूं। हुमायूं ने क्या किया कि 1532 में दौड़ा की लड़ाई में, हुमायूं का समयकाल 1530 से 40 है, तो हुमायूं ने क्या किया कि दौरा की लड़ाई में अफगानों को पराजित कर दिया। और इसी के साथ जो नूहानी शासक हैं उनकी सत्ता लगभग समाप्त हो गई, अंत होने लगा।
इसी के बीच एक नए नेता का उदय हुआ। वो नए नेता कौन थे? अब देखिएगा तो इन्हीं का संरक्षक था, जलाल खान का संरक्षक था। कौन था भाई? फरीद खान। इसी के बीच चूंकि लग रहा था कि नूहानियों का, नूहानियों की समाप्ति हो जाएगी, अफगान सत्ता का जो है वो अंत ही हो जाएगा, लेकिन इसी के बीच एक नए नेता के उदय का मार्ग प्रशस्त हुआ, जिन्हें क्या नाम दिया गया? फरीद खान अथवा शेर शाह सूरी। इनका नाम था फरीद खान अथवा शेर शाह सूरी। ठीक है, अब हम लोग थोड़ा सा शेर शाह के बारे में समझने का प्रयास करते हैं। होपफुली इतना तो समझ में आप लोगों को आ गया होगा। मैं तो कमेंट भी नहीं देख पा रहा। चलिए, तो देखिए मिडिवल history थोड़ा सा डिफिकल्ट आप लोगों को लगेगा, लेकिन अगर इसको आप थोड़ा सा जैसे ही आप अगर रिलेट करके पढ़ेंगे ना, आपके मध्यकालीन जो भारत का इतिहास है उसके साथ, तो शायद ये आपको उतना तंग ना करे, नहीं तो ये आपको तंग करेगा। ठीक है, अब देखिए इधर 1530 से 40 का काल बाबर का है, ए, सॉरी बाबर के पुत्र हुमायूं का है। 1530 से 40, 1526 से 30 बाबर का था, 1530 से 40। इधर कौन है? इधर है हुमायूं जो मुगल शासक है, और इधर कौन है? इधर है अफगान के एक नए नेता के रूप में उदय हो रहा है शेरशाह का। तो दो देखिए जो प्रमुख शक्तियां हैं, इसको ऐसे समझना पड़ेगा। दो प्रमुख शक्तियां हैं, एक का अधिकार क्षेत्र आपको पता है कि मुगलों, मुगल का अधिकार क्षेत्र दिल्ली और आगरा के क्षेत्र पर था। दूसरा है शेरशाह, शेरशाह बिहार का है भाई। तो देखिएगा, तो शेरशाह है एक तरफ, और एक तरफ मुगल शासक कौन है? एक तरफ मुगल शासक है आपको हुमायूं, एक तरफ मुगल शासक कौन है? हुमायूं। इसका प्रभाव क्षेत्र दिल्ली है, आपको पता है दिल्ली आगरा का इलाका, इन सब पर इन लोगों का प्रभाव क्षेत्र है, मुख्य प्रभाव क्षेत्र। और इधर जब, जब की समाप्त होने की अवस्था है किनकी, जबकि नूहानियों का समाप्ति हो गया, यहां पर अफगानों का भी अंत होना था। अब एक नए नेता के रूप में आ गए शेरशाह, या फिर जिनको फरीद का खा, का खा कहा गया है। ये संरक्षक थे नूहानी शासकों के, जलाल खान के। शेरशाह का जन्म संभवतः 1486 ईस्वी में हुआ था। शेरशाह या शेर खान ये परीक्षा के दृष्टिकोण से आपके काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको परीक्षा के लिहाज से ही आप लोगों को पढ़ना भी है। उनके पिता का नाम हसन खां सूर था, वह सासाराम के जागीरदार थे।
एक युवक के रूप में शेर शाह ने सहसाराम के जागीर का प्रशासन संभाला और लगान प्रबंध को सुसंगठित रूप दिया। तो ऐसा नहीं था कि अचानक से उसके अंदर मेधा आ गई शेर शाह के अंदर, ये भाई पहले से ही विकसित थी। आप देखेंगे तो जब वो जवान थे उस समय सासाराम का जागीरदार का प्रशासन उसने संभाला और लगान जो टैक्सेशन सिस्टम होता है उसके प्रबंधन को एक अच्छा, एक संगठित रूप देने का इसने काम भी किया। उसी संबंध में आप देखेंगे तो उसने राजस्व प्रणाली की, मतलब रेवेन्यू सिस्टम का एक नया मेथड डेवलप किया है, एक नया रूप डेवलप किया है, जिसका नाम क्या है, जो कालांतर में उत्तर भारत में क्या बन गया, जब्ती प्रणाली के नाम से क्या हुआ, लागू हुआ जब्त प्रणाली। तो आप देखेंगे तो राजस्व प्रणाली की एक नई सिस्टम, क्या नाम था उसका, जब्त प्रणाली। जब्त प्रणाली के नाम से एक विस्तृत क्षेत्र में यह बाद में लागू हुआ, जब्त प्रणाली। ठीक, जब्त प्रणाली के नाम से। इसमें क्या होता था, इसमें आप देखेंगे तो भूमि की मापन की जाती थी, भूमि को मेजरमेंट किया जाता था, भूमि का लैंड का मेजरमेंट होता था और भूमि की माप के आधार पर क्या होता था, लगान निर्धारित किया जाता था, लगान निर्धारण। तो ये एक तरह से अच्छा सिस्टम है भाई कि भूमि की माप करो, लैंड का मेजरमेंट करो और लैंड के मेजरमेंट करने के बाद यह डिसाइड करो कि इसमें कितना लगान इस भूमि से लिया जा सकता है। इस सिस्टम को कहा गया जब्त या जब्ती प्रणाली। इसको एक, इसको इस राजस्व प्रणाली को विकसित करने का श्रेय आप किसको कहेंगे भाई? इसको विकसित करने का श्रेय शेरशाह को था। शेरशाह आप देखेंगे तो राजनीतिक स्थिति को भी मजबूत करना चाहता था और इसी क्रम में देखेंगे तो जलाल खान, जब नूहानी शासक जलाल खान हैं, जलाल खान के दरबार में भी वो अपने आप को, वो अपनी सत्ता को, अपने आप को सुदृढ़ करने का प्रयास करता भी है। 1536 में सूरजगढ़ा की लड़ाई में शेरशाह ने बंगाल की सेना को पराजित कर पूर्वी भारत में अपनी स्थिति सर्वोपरि बना ली। आपको मैंने बताया था कि बंगाल के शासक भी बिहार पर अपना आधिपत्य जमाना चाहते थे, अपना प्रभुत्व जमाना चाहते थे। ये लास्ट क्लास में भी मैंने आपको बताया। तो बंगाल पर देखेंगे तो बंगाल की सेना को पराजित करके 1536 ईस्वी में सूरजगढ़ा की लड़ाई में क्या करता है, यह बंगाल पर, बंगाल को आप समझेंगे पंद्रह सूरजगढ़ा की लड़ाई में बंगाल की सेना को पराजित करता है।
1536 ईस्वी में, ठीक है। उसके बाद देखिएगा तो 1537 में उसने क्या कर लिया, 1536 के बाद अब क्या हुआ, 1537, इसमें क्या कर लिया इसने, उसमें इस बार उसने क्या किया, बंगाल पर अपना अधिकार कर लिया, बंगाल पर अधिकार। क्लियर है। इसके बाद आपको दिखेगा, अब देखिए उसके पास सामने एक शक्ति थी, मजबूत शक्ति, वो कौन थी, वो थी आपकी हुमायूं, मुगल शासक हुमायूं। अब वो हुमायूं को भी पराजित करता है, कहां पर, तो पंद्रह सौ उनचालीस में, पंद्रह सौ उनचालीस में उसने हुमायूं को पराजित किया बक्सर के समीप, किसमें, चौसा की, चौसा, बक्सर के समीप चौसा है, चौसा के युद्ध में हुमायूं को इसने पराजित किया पंद्रह सौ उनचालीस में, ठीक है। अब सोचिए भाई, मुगल शासक जब प्रमुख मुगल शासक हुमायूं अगर पराजित हो जाएगा तो अब मुगल सत्ता की जो अस्तित्व है वो काफी कमजोर हो जाएगा। तो मुगल सत्ता की जो अस्तित्व है वो काफी कमजोर हो गई, काफी, अ, जो है वो वीक पड़ गई। इसलिए अब देखेंगे तो क्या होता है, फिर से बाउंस बैक करने का प्रयास करता है फिर से दोबारा कौन, शेरशाह। पंद्रह सौ उनचालीस में हालांकि हार जाता है, फिर से पंद्रह सौ चालीस में क्या किया, पंद्रह सौ चालीस में आप देखेंगे तो फिर से दोबारा वापसी करता है और पुनः इस बार उसको फिर से हार का सामना देखना पड़ता है, ठीक है। यहां पर कौन सा युद्ध होता है, बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध, बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध। इस युद्ध में आप देखेंगे तो क्या हुआ, इस युद्ध में हुमायूं पुनः पराजित हो जाता है, कन्नौज के युद्ध में पुनः पराजित हो जाता है। तो जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि पंद्रह सौ छब्बीस से पंद्रह सौ तीस तक आपने देखा कि पंद्रह सौ छब्बीस से पंद्रह सौ तीस तक क्या हुआ था, पंद्रह सौ छब्बीस से पंद्रह सौ तीस तक बाबर था, पंद्रह सौ तीस से पंद्रह सौ चालीस तक ही हुमायूं रह पाता है। क्यों? क्योंकि पंद्रह सौ उनचालीस में वो चौसा के युद्ध में शेरशाह से हारता है और पंद्रह सौ चालीस में फिर एक साल के बाद जब वो बाउंस बैक करने का प्रयास करता है तो फिर कन्नौज के युद्ध में या बिलग्राम के युद्ध में वह दोबारा हुमायूं से पराजित होता है। तो ये एक लड़ाई का क्रम है जो आपको याद रखना है, ठीक है। और इस बार देखिएगा तो काफी इंपॉर्टेंट है। इस बार देखिए कि बिहार के क्षेत्र ने कितनी बड़ी, क्योंकि बिहार के क्षेत्र पर ही प्रभाव था शेरशाह का, कितनी बड़ी भूमिका निभाई कि इस बार मुगल शासक को ही पराजित कर दिया। तो कितनी बड़ी भूमिका बिहार के क्षेत्र में निभाई गई शेरशाह के द्वारा, ठीक है। तो ये चारों जो युद्ध है इसको याद रखिएगा, तीन जो भी चार पांच है।
हुमायूं कहां चला गया? हुमायूं चला गया ईरान में। ईरान में वह शरणार्थी बन गया, ईरान में, ठीक है, ईरान में शरणार्थी बन गया। अब देखेंगे तो अब शेरशाह के नियंत्रण में कौन कौन सा आ गया भाई? आगरा दिल्ली का जो क्षेत्र है वो शेरशाह के नियंत्रण में आ गया, क्योंकि जो मुगल शासक हुमायूं था वो तो पराजित हो गया। शेरशाह ने अपने शासनकाल में पटना का दुर्ग बनवाया, किला बनवाया। किला होती है चार दीवारी टाइप की, जो भाई मान लो हमको प्रोटेक्शन चाहिए तो हम चार दीवारी बनाएंगे, किला टाइप का, सैनिक वगैरह रखेंगे वहां पर, हमको प्रोटेक्शन मिलेगा। तो एक दुर्ग का निर्माण किया, एक फोर्ट बनवाया और उसने इस नगर को पुनः बिहार की राजधानी बनाई। तो पटना में दुर्ग बनवाया, उसके उसमें दुर्गबंदी की और उसके बाद इस नगर को उसने क्या बनाया? बिहार की राजधानी बनाई। कब? 1541 में। ये सवाल आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए इस सवाल को बिल्कुल आप देखेंगे तो बिल्कुल इसको याद रखना है। और इसी के बाद पटना का इतिहास आपको निरंतर दिखेगा। तो ये चीज आपको बिल्कुल याद रखनी है कि भाई शेरशाह जो शासक है उसने पटना में दुर्ग बनवाया और उसके बाद उसने इसे राजधानी बनाई, बिहार की राजधानी बनाई। ये कब हुआ है? यह हुआ है 1541 में। इस दुर्ग की का दुर्ग की बात और राजधानी बनाने की बात ये आपको कहां मिलती है? राजधानी बनाने की बात और दुर्ग की बात, दोनों की बात अब्दुल्लाह, एक अब्दुल्लाह अब्दुल्लाह की रचना है, क्या नाम है? तारीख दाऊदी, तारीख दाऊदी। इसमें आपको इसके बारे में जिक्र मिलता है कि शेरशाह ने बिहार में मीन्स पटना में एक दुर्ग बनवाया था और उसको बिहार की राजधानी भी बनाई थी। कब भाई ये दोनों कब हुआ था? 1541 में, 1541 में, ठीक है। फिर बिहार को संगठित करने का कार्य करता है, उत्तरी बिहार, दक्षिणी बिहार, इसको एक संगठित इकाई के रूप में बनाने का प्रयास करता है, क्योंकि संगठित बिहार ही किसी शक्ति से लड़ सकता है। आपने देखा कि जो तुर्क जो सत्ता है वो भी असंगठित था जब बिहार, तभी उसने बिहार पर आक्रमण कर पाया और उस आक्रमण को सफल बना पाया। तो शेरशाह ने वह गलती नहीं दोहराई और उत्तरी और गंगा के उत्तरी और दक्षिणी मैदानों को क्या किया, एकत्रित कर एक नई इकाई जो है वो संगठित की। आप देखेंगे फिर भी मिला जुला कर उतार चढ़ाव के बाद भी बिहार की राजनीतिक सीमाएं वस्तुतः वही है जो शेरशाह के द्वारा उस समय निर्धारित की गई थी, ठीक है।
अबुल फजल के अनुसार अकबर के समय में बिहार की सीमाएं कहाँ हैं? रोहतास से तेलियागढ़ी और तिरहुत के पर्वतीय क्षेत्र तक विस्तृत थी। जो तिरहुत का इलाका है और रोहतास से तेलियागढ़ी का जो इलाका है, इसी में अबुल फजल के अनुसार अकबर के समय में जो बिहार की सीमा थी वो यही थी। ठीक, इसके अधीन सात सरकारें और एक सौ निन्यानवे परगने थे, जिनसे पचपन लाख वार्षिक लगान प्राप्त होता था। तो देखिए ये सब चीजें बस for the for the purpose of knowledge है, ज्ञान के लिए है कि कितना प्राप्त होता था। अब इतना फैक्ट अगर पूछेगा तो आपको जो है ये थोड़ा सा मुश्किल भी हो जाएगा। औरंगजेब के समय आप देखेंगे तो लगभग सात सरकारें थी और एक सौ निन्यानवे परगने थे। ठीक, ये अकबर के समय है। ये औरंगजेब के समय कितना हो गया? नौ सरकार और आपका दो सौ पैंतालीस परगना। इसमें पचपन लाख लगान होता था, पचपन लाख वार्षिक लगान। इसमें हो गया आपको छियानवे लाख वार्षिक लगान। ये सरकार क्या है, ये परगना क्या है, जब हम लोग जब हम लोग थोड़ा सा मुगल साम्राज्य पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। वार्षिक लगान प्राप्त होता था। बहुत ही कम समय के लिए आप देखेंगे तो शेरशाह काफी वृद्ध अवस्था में ही क्या होता है, वृद्ध अवस्था में राजा बनता है और बहुत ही अल्प समय के लिए यह राजा बनता है, पंद्रह सौ चालीस से पैंतालीस, मात्र पांच साल के लिए, क्योंकि बहुत वृद्धावस्था में चूंकि राजा रहता है तो बहुत ही कम समय के लिए यह राजा बनता है। अब आ जाइए उसके बारे में, हालांकि imtiyaz Ahmed सर ने यहां पर तो चर्चा नहीं की है। अब आते हैं बिहार और मुगल साम्राज्य। बिहार और मुगल साम्राज्य, यहां तक कोई समस्या, कोई परेशानी, कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई डाउट, कोई दिक्कत? कोई सवाल, कोई सवाल है? नो डाउट, नो सर। चलिए चलिए, कोई डाउट नहीं। हमें लगा था कि सरकार और परगना में आप लोगों को डाउट होगा, ठीक है, लेकिन किन्हीं को कोई डाउट नहीं है, ठीक है। देखिए इसमें थोड़ा सा अगर सरकार परगना समझना है, हालांकि मुझे लगा था कि मुगल काल में बताऊंगा, लेकिन देखिए इसमें थोड़ा सा चीजों को समझना पड़ेगा। एक होता है सूबा, ठीक है, सूबा से आता है, उसके बाद आता है सरकार। सूबा को कई सरकारों में विभाजित किया जाता था और सरकार को विभाजित, सरकार से बनता है कौन, मतलब परगना मिलकर के सरकार, सरकार मिलकर के सूबा, मतलब एक सूबा कई सरकारों में विभाजित और सरकार कई परगनों में विभाजित। तो आप देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि जब मुगल वंश का आपको नाम हमेशा जब भी आपको सुनने को मिलेगा तो मुगल साम्राज्य को सूबा नामक प्रांतों में विभाजित किया जाता था। आप एक प्रांत के दृष्टिकोण से इसको समझ सकते थे, आप इसको एक प्रांत के दृष्टिकोण से समझ सकते हैं, क्योंकि सूबेदार होता था या फिर प्रांतपति होता था। तो सूबा मतलब होता है प्रांत, तो प्रांत सूबेदार का भी मतलब क्या हुआ, प्रांत, सूबा मतलब प्रांत और दार मतलब पति, मतलब प्रांत का प्रमुख, ठीक है। तो सूबेदार बोलिए या प्रांतपति बोलिए, सामान्य तौर पर सेम है। अब पूरा टेक्निकल डिटेल में नहीं जाना है, लेकिन सूबेदार और प्रांतपति सेम है। तो जैसे कि आप देखेंगे तो अकबर के समय, इसी पे मैं बताने वाला था लेकिन मुझे लगा कोई डाउट हो जाए सरकार परगना में। अकबर के समय क्या हुआ कि आप देखेंगे तो 1580 के अराउंड में बिहार को मुगल साम्राज्य के सूबे के रूप में, एक प्रांत के रूप में शामिल कर लिया गया। तो सूबा को आपको एक प्रांत के रूप में लेना है। अब आपने एक प्रांत ले लिया, अब प्रांत में आपको पता है अभी फिलहाल आप देखते हैं कि स्टेट ले लिया, डिस्ट्रिक्ट बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में बता होता है। तो जो बहुत सारा डिस्ट्रिक्ट अभी के हिसाब से अगर मैं मैं थोड़ा सा जनरलाइज करूं तो वो हो गया सरकार, ठीक है। तो सूबा जो है, प्रांत जो है वो कई तरह से सरकारों में बटा हुआ था, और सरकार जो है वो किसमें बटी है, परगना में, मतलब स्थानीय निकाय। अभी फिलहाल सोचेंगे तो स्थानीय निकाय को आप समझ सकते हैं, जो लोकल एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है सरकार की, वो कौन है, परगना है, स्थानीय टाइप की। तो प्रांत हो गया, प्रांत को कई सरकारों में डिवाइड और सरकार कई परगनाओं में डिवाइडेड है। फिलहाल अभी के जैसा ही थोड़ा सा सिस्टम आप अगर जोड़ेंगे तो कोरिलेट कर पाएंगे। तो सूबा, सरकार और परगना, सूबा को ही प्रांत कहा जाता था।
ठीक है, अब आते हैं बिहार में मुगल साम्राज्य। 1555-56 में आप देखेंगे मुगल साम्राज्य की पुनर्स्थापना के बावजूद बिहार का क्षेत्र किसमें रहा है? अफगानों के नियंत्रण में रहा है। देखिए 1540 से 45 आपको पता है शेरशाह ने इसमें जो है सो अपना परचम लहराया, और उसके बाद शेरशाह के बाद उसके जो उत्तराधिकारी हैं वो आते हैं और लगभग 1555-56 तक उनका प्रभाव रहता है। फिर से वापसी करता है हुमायूं 1555-56 में। लेकिन बिहार का जो इलाका है वह अभी भी कमोवेश अफगान शासकों के ही नियंत्रण में रहता है। आप देखेंगे तो कौन-कौन शासक अभी भी हैं, तो ताज खां करारानी, ताज खां करारानी, उसके बाद सुलेमान खान, सुलेमान खान, उसके बाद दाऊद खान, दाऊद खान, ये है, ये सब अभी भी बचे हुए हैं। ठीक, शेरशाह, शेरशाह के बाद उसका उत्तराधिकारी आया, उत्तराधिकारी के बाद ताज खां करारानी है, ताज खां करारानी के बाद सुलेमान खान है, और सुलेमान खान के बाद आपको दाऊद खां है। यहां पर सुलेमान खान से चीजों को स्टार्ट करते हैं। ताज खां करारानी बस ठीक है, बिहार के, बिहार उसके अधीन था, बिहार, अ, उसके नियंत्रण में था। सुलेमान खान का शासन का जो समय काल है वो 1565 से 1572 है, ये ध्यान दीजिएगा, 1565 से 1572। अब देखिए पंद्रह से लगभग लेकर 1605 तक अकबर का समय है। ठीक है, अब देखिए इधर कौन है, इधर बिहार में अफगानों का नियंत्रण है, इधर साइड, इसको हटाता हूं मैं सूबा सरकार को। अब 1565 से 1572 में यहां कौन है, सुलेमान खान, और इधर मुगल शासक कौन है भाई, अकबर है। ठीक, ये देखिए इधर अकबर है इसी समय में। अब सुलेमान खान तो भाई बढ़िया काम करता है, ये अकबर के साथ अहंकारी रवैया नहीं अपनाता है, सिग्नल ग्रीन है, बढ़िया चल रहा है मामला। लेकिन इसके बाद आता है कौन, इसके बाद सिग्नल कर देता है रेड। कौन आता है इसके बाद, दाऊद खान। दाऊद खान ये क्या होता है, ये अकबर के साथ अहंकारपूर्ण रवैया अपनाता है। अब देखिए इसके साथ हो गया सिग्नल आपका रेड, दाऊद खान। इसलिए क्या करता है कि अकबर उसको स्वयं दंडित करना चाहता है। 1572 तक तो सुलेमान खान है, मामला ठीक ठाक है, लेकिन दाऊद खान इसके साथ अहंकारी रवैया अपनाता है, तो अकबर इसको स्वयं दंडित करना चाहता है। और उसके बाद आप देखेंगे तो 1574 में वह बिहार आता है और इसके राज्य पर आक्रमण करता है। ठीक है, बहुत बहुत ज्यादा विरोध किया जाता है दाऊद खां के द्वारा, अफगान शासकों के द्वारा, लेकिन फिर भी अकबर जो है, अकबर जो है वो आपको दिखेगा कि इस क्षेत्र पर उसने आक्रमण किया, इस क्षेत्र पर उसने अपना अधिकार जमाया और पटना नगर को उसने जीत लिया। और उसके बाद वो मिथिला के राजा को भी हराता है। पटना नगर पर उसने अपना अधिकार जमा लिया। हाँ, पटना नगर पर उसने अपना अधिकार जो है वो जमा लिया। और फाइनली देखेंगे तो दाऊद खां इस नगर से पलायन कर गया। उसके बाद अकबर बंगाल पे भी अभियान करता है और बंगाल के क्षेत्र को भी जीतता है, मिथिला के राजा को भी हराता है। <clears throat> तो आप बोल सकते हैं कि बिहार का अंतिम अफगान शासक कौन है? अंतिम अफगान शासक तो वो कौन है? वो है दाऊद खान। कौन है? दाऊद खान। दाऊद खान अंतिम अफगान शासक है। और ये थोड़ा सा अहंकारी किस्म का था, इसलिए अकबर ने इसको हरा भी दिया। ठीक, अब देखेंगे तो 1580 के आसपास बिहार को मुगल साम्राज्य के सूबा, अब देखिए imtiyaz ahmad सर भी लिख रहे हैं, अथवा प्रांत का दर्जा प्राप्त हुआ। यही मैंने आपको बताया, सूबेदार बोलिए या प्रांतपति बोलिए, बाद में इसी को प्रांतपति बोले जाने लगा। उर्दी, उर्दू जब हम लोग मुगल शासक थे तो ये लोग सूबेदार बोलते थे। सूबा मतलब भी प्रांत होता है, दार मतलब प्रमुख, तो प्रांतपति, प्रांत प्रमुख। 1580 के आसपास बिहार को मुगल साम्राज्य के सूबे अथवा प्रांत का दर्जा प्राप्त हुआ। तो 1580 का डेट आपको याद रखना है। हालांकि आप देखेंगे कि तो 1576 में ही उसने जीता था, लेकिन मुगल जो साम्राज्य है उसके अंतर्गत बिहार को जो 1574-76 में जीत लिया था, लेकिन इसको बिहार को जो मुगल साम्राज्य के अंतर्गत एक प्रांत का दर्जा मिला है वह 1580 में मिला है। और उस समय भी शासनकाल किसका है? पंद्रह से 1605 तक अकबर है, तो उस समय भी शासनकाल किसका है? अकबर का। ये दोनों चीज काफी इंपॉर्टेंट है परीक्षा के दृष्टिकोण से। परीक्षा में दो तरीके से सवाल आपसे पूछेगा। पहला सवाल तो ये पूछ देगा कि भाई किसके शासनकाल में बिहार को मुगल साम्राज्य का एक प्रांत या सूबा बनाया गया, तो वो अकबर होगा। दूसरा होगा कि कब बनाया गया, तो वो हो जाएगा 1580 में। तीसरा पूछ देगा कि बिहार का अंतिम अफगान शासक कौन है, तो वो दाऊद खां है। चौथा पूछेगा, इसी में सुल-, सुलेमान खान का ऑप्शन भी दे देगा। चौथा पूछेगा कि दाऊद खां को किसने हराया, तो अकबर ने हराया। तो ये चारों चीजों को आपको ध्यान में रखना होगा।
अब देखेंगे तो छोटे छोटे स्थानीय शासक हालांकि थे, फिर भी फिर भी इनका विरोध का सामना करना पड़ता था। तो इसीलिए क्या किया कि अकबर ने किसको प्रांतपति बनाया, क्योंकि बिहार का प्रांतपति बनाना पड़ेगा, कोई प्रांत के प्रमुख, कोई सूबा का प्रमुख, जैसे चीफ मिनिस्टर बनते हैं स्टेट में, तो वैसे बनाना पड़ेगा। तो इसी में राजा मान सिंह को अकबर जो है वो बंगा बिहार का प्रांतपति बनाता है, ठीक है, और वो काफी प्रसिद्ध भी है। इसने पंद्रह सौ सतासी से लेकर पंद्रह सौ चौरानवे तक क्या किया, काफी प्रसिद्धि हासिल की, मुगल सत्ता को सुदृढ़ किया। जो खड़गपुर और भोजपुर के राजा हैं उनको इन्होंने क्या किया, इन्होंने स्थानीय जो शासक है उस समय उनको इन्होंने पराजित भी किया। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि रोहतास को इन्होंने अपनी राजधानी बना दी, रोहतास को इन्होंने अपनी राजधानी बनाई, ठीक है। इनके बनाए हुए, लिखा है कि इनके बनाए हुए दुर्ग अवशेष आज भी देखे जाते हैं। और मान सिंह के बारे में कहा जाता है, राजा मान सिंह जो प्रांतपति था, कि जो झारखंड का राजमहल का इलाका है जो फिलहाल झारखंड में है, उसको भी इसने अपनी राजधानी बनाई और उसे किसका नाम दिया था, अकबर नगर का नाम दिया था, अकबर नगर का, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत है? ये चूंकि यहीं से ज्यादा सवाल आपसे पूछेगा। क्लियर है? क्लियर है? चलिए तब बढ़िया बात है, क्लियर है तब तो कोई दिक्कतें नहीं। तो उसने ओके, ये मैंने बताया नहीं, गिद्धौर, गिद्धौर कौन सा जगह है पता है आपको? यहां पर लिखा हुआ है गिद्धौर। उसने गिद्धौर, भोजपुर इत्यादि के स्थानीय सरदारों को पराजित किया। गिद्धौर कहाँ है? गिद्धौर है जमुई डिस्ट्रिक्ट में, जमुई में, बिहार के जमुई में गिद्धौर है, ठीक है, बिहार के जमुई में गिद्धौर है, ठीक है। जहांगीर के शासनकाल में, जहांगीर के शासनकाल में खोखरा देश के क्षेत्र पर क्या है, मुगलों का, खोखरा देश के क्षेत्र पर मुगलों का अधिकार स्थापित हुआ। खोखरा देश किसको बोला जाता है पता है आपको ना? खोखरा देश किसको कहा जाता है? छोटा नागपुर का इलाका, झारखंड का छोटा नागपुर का इलाका। तो खोखरा देश के क्षेत्र पर किसका इला, किसका जो है अधिकार स्थापित हुआ? जहांगीर का अधिकार स्थापित हुआ। और इसका पता है आपको कि इस क्षेत्र में, इस क्षेत्र का जो है औद्योगिक महत्व काफी ज्यादा है। यहां से हीरे की खान भी उस समय मिली।
ठीक है, जहांगीर की आत्मकथा है तुजुके जहांगीरी, ये सब याद रखिएगा नाम, ये सब मिडेवल history में वैसे भी पूछ देगा। तुजुके जहांगीरी में इस क्षेत्र में सोने की प्राप्ति का भी उल्लेख है। तो अगर आपसे पूछ दे कि खोखरा देश या छोटा नागपुर का इलाका में सोने की प्राप्ति का उल्लेख किस किस आ, मुगल शासक के जो वृतांत है उसमें किया गया है, तो तुजुके जहांगीरी में, तुजुके जहांगीरी में इस क्षेत्र में सोने की प्राप्ति का भी उल्लेख है। सोलह में देखेंगे तो उन्नीस सोलह सौ इक्कीस में, अब देखिए पंद्रह सौ संतावन से आपको बताया सोलह सौ पांच तक कौन है, पंद्रह सौ संतावन से सोलह सौ पांच तक है अकबर। थोड़ा सा शासनकाल को नहीं समझेंगे ना तो दिक्कत है, ठीक है, तो थोड़ा दिक्कत होगा। अब देखिए तो अकबर के बाद कौन आया है, जहांगीर। अकबर के बाद आया जहांगीर। सोलह सौ पांच छह से आप मान लीजिए सोलह सौ सत्ताईस तक, ठीक है, सोलह सौ पांच छह से सोलह सौ सत्ताईस तक है जहांगीर। अब इसके बाद आता है सोलह सौ अट्ठाईस से लेकर सोलह सौ छप्पन तक अराउंड कौन आता है, शाहजहां। शाहजहां ये है प्रमुख सीढ़ी, इसी तरीके से चल रहा है। अब देखिएगा तो सोलह सौ इक्कीस में, मतलब इसके शासनकाल में, अकबर वाला मामला तो खत्म हो गया। सोलह सौ इक्कीस में क्या हुआ कि राजकुमार परवेज, जो उसका बेटा है राजकुमार परवेज, हालांकि शाहजहां भी बेटा है, राजकुमार परवेज को उसने बिहार का प्रांतपति बनाया, मतलब प्रांत प्रमुख, बिहार का समझिए अभी फिलहाल के हिसाब से चीफ मिनिस्टर, तो बिहार का प्रांतपति बनाया गया राजकुमार परवेज को। और यहां पर अगर आप देखिएगा तो आपको एक चीज पता चलेगा, इसके पहले तक कोई राजकुमार नहीं बनता था, अब इसके बाद से जो भी बनने लगा, अब इसके बाद से ही यह जो प्रांतपति का प्रमुख जो पद है यह राजकुमारों को दिया जाने लगा। सोलह सौ तेईस चौबीस में बिहार का क्षेत्र शाहजहां के विद्रोहों से भी प्रभावित रहा, ठीक है। शाहजहां ने परवेज के अधिकारियों से बिहार का क्षेत्र छीन लिया, परंतु उसका विद्रोह शीघ्र ही दबा दिया गया। तो शाहजहां के शासनकाल में वैसा कुछ विशेष आपको यहां पर पढ़ने की आवश्यकता नहीं है उस तरीके से कि शाहजहां के शासनकाल में क्या हुआ। शाहजहां अपने भाई से लड़ रहा है परवेज से, तो उसमें कुछ विशेष नहीं है। हालांकि शाहजहां का जो अपना शासनकाल है, ये तो अपने पिता के शासनकाल में परवेज से लड़ाई हो रही है और परवेज के अधिकारियों से जो है बिहार का क्षेत्र छीन रहा है। लेकिन शाहजहां के शासनकाल में बेसिकली आप देखेंगे तो बिहार में शांति बनी रही। तो उस तरीके से शाहजहां का क्षेत्र आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। शाहजहां के शासनकाल में क्या हुआ बिहार में, सोलह सौ छप्पन संतावन से सत्रह सौ सात तक अब आया औरंगजेब शाहजहां के बाद। और औरंगजेब ने राजकुमार अजीम, चूंकि राजकुमारों को ही बनाने का मतलब था, तो उसका पौत्र था, पोता राजकुमार अजीम, उसको क्या किया, सत्रह सौ दो में बिहार का सूबेदार बनाया। सूबेदार मतलब प्रांतपति, प्रांत प्रमुख, चीफ मिनिस्टर टाइप।
तो कब बनाया है? यह बनाया 1702 में। किसको बनाया? राजकुमार अजीम को। राजकुमार अजीम कौन है? उसका पौत्र है, पोता। ठीक, राजकुमार अजीम को बनाया जो उसका क्या है? पौत्र है। ठीक, अब देखिएगा तो उसने पटना को अजीमाबाद का नाम दे दिया। अब बढ़िया काम एक हुआ। अब देखेंगे तो राजकुमार अजीम ने पटना को क्या नाम दिया? अजीमाबाद। पटना में एक फोर्ट किसने बनवाया था 1541 में? नाम याद करिए, किसने बनवाया था? शाहजहां ने। शाहजहां ने, जिसकी जो जो जिसका वर्णन अब्दुल्ला साहब भी करते हैं दाऊदी में। तो यहां पर अजीमाबाद का नया नाम दिया, पुनर्निर्माण भी कराया, करोड़ों रुपए खर्च किए। वर्तमान में पटना सिटी के क्षेत्र उनके अनेक मोहल्ले अभी भी उसी नाम से जाने जाते हैं जो इस काल में निर्धारित हुए थे। तो ये सब जो चीजें हैं, ये बात आपको राजकुमार अजीम से रिलेटेड है। राजकुमार अजीम द्वारा पटना में बसने का एक कारण यह भी था, यहां पर थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आपका यूज होगा, कि उसके संबंध मुर्शीद कुली खान के साथ अच्छे नहीं थे। मुर्शीद कुली खान पढ़ेंगे थोड़ा सा आगे भी कि उसके संबंध मुर्शीद कुली खान के साथ अच्छे नहीं थे, जो औरंगजेब का क्या था? दीवान था, और अपनी योग्यता और अनुशासन प्रेम के लिए प्रसिद्ध था। ठीक है, बाद में आप देखिए मुर्शीद कुली खान कौन है, आपको पता चलेगा। 1704 में मुर्शीद कुली खान ने बंगाल का प्रशासन वस्तुतः अपने हाथों में ले लिया और इसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद बनाई। बंगाल में अभी भी मुर्शिदाबाद है, इसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद को अपनी राजधानी बनाई है। तो मुर्शीद कुली खान जो औरंगजेब का दीवान था, इसका संबंध राजकुमार अजीम के साथ अच्छा नहीं था। तो सोचा भैया वहां कहां रहे, यहीं पर पटना में ही रहते हैं। तो यहीं पर लिखा है कि पटना बसने का उसका एक प्रमुख कारण यही था कि उसका मुर्शीद कुली खान के साथ संबंध बढ़िया नहीं था, और यही मुर्शीद कुली खान बाद में बंगाल का प्रशासन भी अपने हाथ में लेता है। अब इसी के के वंशजों की कहानी आपको आगे मिलेगी जब हम लोग अंग्रेज जब भारत आते हैं उस समय जब हम लोग पढ़ेंगे। औरंगजेब के शासनकाल में हालांकि अनेक स्थानों पर विद्रोह हुए बिहार में, लेकिन मिला जुला कर शांति व्यवस्था बनी रही। इसके बाद देखेंगे औरंगजेब की मृत्यु के बाद कौन आया है? बहादुर शाह। बहादुर शाह का समय काल क्या है? 1707 से 1712, 1707 से 1712, 1702 लिखे हैं, 1707 है I think, 1707 से 1712।
और इसने भी क्या किया, इसने राजकुमार जो अजीमुस्सान था, ये अजीम, इसको फिर से बिहार का सूबेदार बना दिया। औरंगजेब तो बनाया ही था, फिर से दोबारा इसने भी बना दिया। तो कहने का मतलब है कि यह 1702 से लेकर लगभग 1712 तक रहता है, ठीक है, बिहार का सूबेदार। फर्रुखसियार को बंगाल में नायब का पद प्रदान किया गया। नायब भी बंगाल में समझिए एक तरह से प्रमुख ही है, नायब, नायब। और 1711 में फर्रुखसियार बिहार चला गया। तो फर्रुखसियार को बंगाल में नायब का पद प्रदान किया गया और 1711 में फर्रुखसियार अब आएगा, फर्रुखसियार बिहार चला गया। 1712 में बहादुर शाह की मृत्यु हुई और आप देखेंगे तो पटना में ही फर्रुखसियार ने क्या किया, अपना औपचारिक राज्याभिषेक करवाया, ठीक है, औपचारिक राज्याभिषेक करवाया। और आगरा में विजित होकर, आपको थोड़ा सा यहां पर क्योंकि कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल होगा, अगर नहीं पढ़े होंगे एक बार भी तो, युद्ध में विजयी होकर वह पहला युद्ध में विजयी होकर सम्राट बना, ठीक है। आप यहां पर देखिएगा तो यहां पर आपको दिखेगा कि 1712 से 19 में कई सूबेदार थोड़े-थोड़े समय के लिए बिहार में नियुक्त हुए, लेकिन बिहार पर अब बंगाल के नवाबों का प्रभुत्व स्थापित हो चला था। मुर्शिद कुली खान ने औरंगजेब की मृत्यु के साथ ही, मुर्शिद कुली खान का आपने नाम सुना था जिसने बंगाल का प्रशासन ले लिया था, के साथ ही बंगाल में अपना पूर्ण नियंत्रण स्थापित कर लिया। धीरे-धीरे उसने बिहार पर भी अपना प्रभाव विस्तार कर लिया। तो बिहार भी अब बंगाल के नवाबों के हाथ में आ चुका था, ठीक है। और इसका जो इस काल में बिहार की जो संपन्नता है वो निरंतर बनी रहती है। ये अंग्रेजों के काल तक भी दिखेगा कि सोरा उत्पादन इन सब के लिए फेमस है बिहार, ठीक है। अब है कि मुगल कालीन बिहार विदेश व्यापार का प्रमुख केंद्र था और इसके व्यापारिक संपर्क एशिया के साथ साथ अफ्रीका के तटवर्ती क्षेत्रों और यूरोप के प्रमुख नगरों के साथ भी बने थे। ये थोड़ा सा बिहार की आर्थिक संपन्नता के बारे में आपको बताता है, क्लियर है। उसके बाद मध्यकालीन बिहार में सांस्कृतिक प्रगति का क्रम बना रहा और एक समन्वित परंपरा विकसित हुई जिसे क्या कहा गया, जिसे जिसमें सूफी संतों की महत्वपूर्ण देन मानी गई। तो ये थोड़ा सा बिहार में आर्ट एंड कल्चर का यहाँ पर थोड़ा सा चीज आपको स्टार्ट हो गया। अब आर्ट एंड कल्चर जो मुगल कालीन आर्ट एंड कल्चर है वो स्टार्ट हो गया है यहाँ पर। तो मुगल कालीन आर्ट एंड कल्चर को हम लोग अब नेक्स्ट क्लास में ही पढ़ेंगे।
मुगलकालीन आर्ट एंड कल्चर को तो हम लोग अब नेक्स्ट क्लास में ही पढ़ेंगे। हाँ जी, कोई समस्या? जी जी, कोई समस्या नहीं। तो यहाँ तक वैसे भी कोई समस्या होगी नहीं, एक आध दो लाइन कहीं कहीं पर मैंने छोड़ा होगा, उसको देखिएगा। जैसे यहाँ पर बताया नहीं जहादर शाह, क्योंकि जहादर शाह भैया एक आध साल के लिए रहता है सत्रह सौ बारह सौ तेरह में, तो जहादर शाह के बारे में क्या बात करना। उसके बाद आ ही गया फर्रुखसियार, तो बहादुर शाह के बाद जहादर शाह हालांकि आता है सत्रह सौ बारह सौ तेरह में, सत्रह सौ बारह से लेकर तेरह में, तो उसको लेकर उतना कोई इंपॉर्टेंट है नहीं। और जब जहादर शाह के बाद कौन आ जाता है, जहादर शाह के बाद फिर से आपको दिखेगा तो फर्रुखसियार ही आ जाता है। फर्रुखसियार से रिलेटेड सवाल कि पटना में ही उसने अपनी जो है वो राज्याभिषेक करवाई थी, ये काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है। ठीक है, तो जहादर शाह से कोई रिलेटेड कोई सवाल है नहीं, तो जहादर शाह को इसलिए मैंने स्किप भी मारा था वहां पर, तो जो काम का ही नहीं है। यहाँ पर बहादुर शाह का सत्रह सौ सात से बारह है, इसको सुधार लीजिएगा, सत्रह सौ दो से बारह लिखा हुआ है, सत्रह सौ सात से सत्रह सौ बारह है। अब नया प्रिंट में नहीं पता, इस बुक में तो यही लिखा है। सत्रह सौ सात तक तो औरंगजेब ही थे, तो सत्रह सौ सात से बारह ही तो होगा, सत्रह सौ सात तक तो औरंगजेब ही रहे हैं। ठीक है, सोलह सौ अंठावन से सत्रह सौ सात तक तो वही रहे थे, क्योंकि सोलह सौ सत्तावन तक तो, सोलह सौ अट्ठाईस से सोलह सौ सत्तावन अंठावन तक तो वही रहे हैं शाहजहां। तो ये है प्रमुख जो चीजें हम लोगों को पढ़नी थी। तो इस बार का जो है वो यूसेट होगा, और उसके अलावा जो बैच कोर्सेस है इसमें बारह जनवरी दो हज़ार बाईस, बारह जनवरी दो हज़ार बाईस के लिए फाउंडेशन कोर्स जो टारगेट अड़सठ पीटी प्लस मेंस के लिए है वो बारह जनवरी से है। आठ महीने का कोर्स है और मीडियम इसकी हिंदी है, मीडियम इसकी हिंदी है। इसके अलावा जो अचीवर बैच है आपका, जो कि अंग्रेजी माध्यम के बच्चों के लिए है, अचीवर बैच, वो वो भी स्टार्ट होने वाला है। उसका भी मैं आपको डेट बता दूं, अचीवर बैच की जो स्टार्टिंग डेट है वो है उन नाइनटीन्थ जनवरी से, जो बीपीएससी के लिए है। और बीपीएससी अगर आप कर रहे हैं तो बीपीएससी की तैयारी की जैसा ही सीडीपीओ की तैयारी है, कोई अलग नहीं है सीडीपीओ की तैयारी, उसी के अनुरूप ही तैयारी करनी पड़ती है। और इन सभी के लिए आप मेरे कोड BS10LIVE का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए फिर, thank you, thank you very much. <clears throat>